Hello everyone, welcome to our YouTube channel Audio Verse. Martial Peak chapter 231 से 240। जंगल में देवेश की आकृति पेड़ों की चोटी पर बुनाई करते हुए एक फुर्तीले बंदर की तरह चमकती थी। उसका शरीर हवा में एक पंख की तरह हल्का तैर रहा था और उसके रास्ते में एक भी पत्ते को परेशान नहीं कर रहा था। उनकी अभिव्यक्ति गंभीर थी और अपने अगले कदम की योजना बनाते समय उन्होंने अपने परिवेश के प्रति उच्च स्तर की सतर्कता बनाए रखी। जबकि वू चेंग यी के समूह ने उसके प्रति जिस तरह से व्यवहार किया था उससे वह असंतुष्ट था। अंत में इसका उस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ा और वह अपने उद्देश्य को प्राप्त करने में सफल रहा। हालांकि उन्हें यह उम्मीद नहीं थी कि जो खबर उन्हें मिली वह इतनी गंभीर होगी। वर्षों से जीवन के अनुभव के लिए इस अलग दुनिया में प्रवेश करने वाले विभिन्न गुटों के शिष्यों ने अक्सर अपने स्वयं के समूह बनाए थे। यहाँ तक कि कभी-कभी अस्थायी बड़े पैमाने पर गठबंधन भी बनाए गए थे, लेकिन इस बार तियान लैंग राजवंश के कृषकों द्वारा किए गए कार्यों के कारण सभी महान हान राजवंश के कृषक पूरी तरह से एक साथ बंध गए थे। यह कुछ ऐसा था जो पहले कभी नहीं हुआ था और यह दोनों देशों की युवा पीढ़ियों के बीच जीवन और मृत्यु संघर्ष के स्तर तक बढ़ गया था। अंततः विजेता कौन होगा, देवेश अनिश्चित था, लेकिन आखिरकार वह एक महान हान राजवंश कृषक था। सीधे शब्दों में कहें तो उन्हें तियान लैंग राजवंश के लोगों का उन पर हावी होने का विचार पसंद नहीं आया। यदि यह असुर संप्रदाय के दो शिष्यों और उस वू चेंग यी के अत्यधिक अहंकार के लिए नहीं होता तो देवेश इस लड़ाई में अपनी भूमिका निभाने के लिए चेन जू शू और अन्य लोगों के साथ बने रहते। लेकिन जो हो चुका था वह हो चुका था, इसलिए देवेश ने अपने विचारों को इन विकर्षणों से मुक्त कर लिया और आगे बढ़ता रहा। जब अचानक वह रुक गया और उसकी आंखों में संदेह की झलक के साथ पीछे देखा। एक पल के लिए वहां खड़े होकर देवेश मुस्कुराया, जमीन पर गिर गया और फिर अपनी सांसों को छुपाते हुए छिपने के लिए एक बड़े पेड़ के पीछे छिप गया। कुछ ही समय बाद जिस दिशा से वह अभी आया था, एक और आकृति उसके सिर के ऊपर से उड़ गई। जैसे जैसे वह आगे बढ़ा, देवेश की नजर इस व्यक्ति के चेहरे और कपड़ों पर पड़ी। यह आदमी तलवार रखता था और नीली वर्दी पहनता था। वह थोड़ा बड़ा था, शायद बीस के आसपास, और उसका चेहरा गंभीर था। देवेश ने ठंडी सांसें खींची और उसकी आंखों में जानलेवा इरादा झलक गया। यह व्यक्ति वही था जिसे उसने युद्ध के मैदान में सफाई करते देखा था, सभी रक्त मोतियों को एकत्रित करने वाला। उसकी पीठ पर जो तलवार थी उससे उसकी पहचान करना आसान हो गया। वह नाइन स्टार स्वॉर्ड स्कूल का शिष्य था, जो वू चेंग यी के जूनियर भाइयों में से एक था। उसने उनके समूह के साथ मिलकर काम नहीं किया और इसके बजाय देवेश का पीछा किया, जिससे उसका इरादा बिल्कुल स्पष्ट हो गया। देवेश का चेहरा ठंडा पड़ गया। पहले वह वू चेंग यी के साथ लड़ाई शुरू नहीं करना चाहता था, चेन जू शू और सु जियाओ यू को शामिल करने के डर से, लेकिन अब जब उसने किसी को उसका पीछा करने के लिए भेजा था तो उसके पास पीछे हटने का कोई कारण नहीं था। शुरुआत से ही देवेश के क्षमाशील स्वभाव की कमी का तो जिक्र ही नहीं किया जा रहा है।
नाइन स्टार स्वॉर्ड स्कूल का शिष्य कुछ ही दूर रुका था और फिर वापस चला गया। उसकी आंखों ने आसपास का सावधानीपूर्वक निरीक्षण किया। यदि कोई ध्यान से सुने तो वह उसे बुदबुदाते हुए सुन सकता है, अजीब बात है, वह कहाँ चला गया। वह एक सच्चा तत्व सीमा मास्टर था और निश्चित था कि उसकी गति देवेश की तुलना में बहुत अधिक थी, लेकिन अब इतने लंबे समय तक उसका पीछा करने के बाद वह जिस रास्ते का पीछा कर रहा था वह अचानक गायब हो गया था। स्वाभाविक रूप से उसने दोबारा वापस जाने और आसपास के जंगल की अधिक सावधानी से जांच करने का फैसला किया। देवेश इस आदमी की प्रशंसा किए बिना नहीं रह सका। उसमें सचमुच ट्रैकिंग की अद्भुत क्षमता थी। रास्ते में देवेश इस बात का बहुत ध्यान रख रहा था कि वह अपनी दिशा के बारे में कोई सुराग न छोड़े, लेकिन इस आदमी ने फिर भी उसका पता लगा लिया था। एक क्षण बाद नाइन स्टार स्वॉर्ड स्कूल का शिष्य देवेश से लगभग सौ मीटर की दूरी पर रुका और उसकी भौहें सिकुड़ गईं और उसने इधर उधर देखा। देवेश ने धैर्य बनाए रखा और चुपचाप पेड़ों के बीच छिपकर छिपकर इस व्यक्ति को देखता रहा। काफी देर के बाद वह आदमी बुरी तरह मुस्कुराया, उसकी पीठ के पीछे पहुंचा और हवा के तेज शोर के साथ अपनी तलवार म्यान से खींच ली। हाथ में तलवार लेकर उसकी गति अचानक नई ऊंचाइयों पर पहुंच गई। उसकी संपूर्ण आभा ब्लेड के समान तीक्ष्ण हो गई। नाइन स्टार स्वॉर्ड स्कूल निश्चित रूप से अपनी प्रतिष्ठा का हकदार था। अकेले यह गति एक सामान्य ट्रू एलिमेंट कल्टीवेटर से काफी बेहतर थी। मुझे पता है तुम यहाँ हो, क्यूई जियान जिंग अर्थपूर्ण ढंग से मुस्कुराए, अपनी तलवार पकड़ ली और आत्मविश्वास भरे स्वर में चिल्लाए, आज्ञाकारी रूप से बाहर आओ और मैं तुम्हें शर्मिंदा नहीं करूंगा। देवेश ने भौहें सिकोड़ लीं। उसे यकीन नहीं था कि नाइन स्टार स्वॉर्ड स्कूल के इस शिष्य ने वास्तव में उसे ढूंढ लिया था या वह खुद को उजागर करने के लिए उसे धोखा देने की कोशिश कर रहा था। क्यूई जियान जिंग ने कहा, छोटे बच्चे, मैं तुम्हारी हिम्मत की प्रशंसा करता हूँ। आज तक जो लोग मेरे बड़े भाई से इस तरह बात करने की हिम्मत करते हैं, आठ महान परिवारों के युवा आकाओं के अलावा, आपके अलावा कोई और नहीं है। केवल इसी के लिए मैं वादा करता हूं कि जब तक आप अपने शरीर पर हर गोली नहीं डालेंगे, मैं आपको चोट नहीं पहुंचाऊंगा ताकि मैं उस मिशन को पूरा कर सकूं जो बड़े भाई ने मुझे दिया है। कुछ क्षणों की चुप्पी के बाद क्यूई जियान जिंग की आवाज ठंडी हो गई और उसने धमकी दी, दोस्त को अस्वीकार मत करो या तुम्हें नुकसान होगा। मेरा प्रस्ताव केवल तब तक अच्छा है जब तक मुझे तुम्हारे छिपने की जगह नहीं मिल जाती। अभी बाहर आओ और चीजों पर चर्चा करो जब तक मैं मैं अभी भी अच्छे मूड में हूँ। अभी भी कोई प्रतिक्रिया नहीं मिलने पर क्यूई जियान जिंग ने अब बोलने की जहमत नहीं उठाई। उसने अपनी तलवार आगे की ओर घुमाई और सभी दिशाओं से तीव्र तलवार की चीखें गूंजने लगीं। देवेश का चेहरा कठोर हो गया क्योंकि उसे अचानक महसूस हुआ कि उसके चारों ओर हल्की ठंडक फैल गई है, जिसके कारण वह जल्दी से अपने छिपने के स्थान से बाहर निकल गया। एक एक करके अदृश्य तलवार क्यूई के ब्लेड बाहर चले गए और सौ मीटर के दायरे में हर पेड़ को गिरा दिया। केवल जमीन पर गिरने के बाद आसानी से कटे हुए स्टंप को पीछे छोड़ दिया। देवेश का चेहरा उतर गया। अब उसे नाइन स्टार स्वॉर्ड स्कूल के इस शिष्य की निर्ममता समझ में आ गई। अभी तक उसके साथ उसकी बातचीत केवल समय रोकने की एक चाल थी, लेकिन वास्तव में वह गुप्त रूप से इस हमले की योजना बना रहा था। जब वह बोल रहा था तो वे अदृश्य तलवार क्यूई धागे चारों ओर फैल गए थे, इसलिए एक बार जब उसकी व्यवस्था समाप्त हो गई और उसने इस तलवार क्यूई को सक्रिय कर दिया, तब तक जब तक देवेश पेड़ों में छिपा रहेगा, वह सुरक्षित बच नहीं पाएगा।
सौभाग्य से देवेश सतर्क था और जल्दी से चकमा देकर बाहर निकल गया, अन्यथा इस स्वॉर्ड क्यूई हमले ने उसे निश्चित रूप से आश्चर्यचकित कर दिया होता और निस्संदेह उसे भारी चोटें आती। देवेश को अब इस व्यक्ति को कम आंकने की हिम्मत नहीं हुई। नाइन स्टार स्वॉर्ड स्कूल को आठ महान परिवारों के अंतर्गत पहला संप्रदाय कहा जाना अकारण नहीं था। इसके विशिष्ट शिष्यों में से एक कमजोर कैसे हो सकता है? आपको पाया, क्यूई जियान जिन ने मुड़कर देवेश की ओर उदासीनता से देखा, हवा में अपनी स्थिति से उसे नीचे देखते हुए आंखों में तिरस्कार भरा था। हालांकि उसने अब हमला नहीं किया और इसके बजाय चुपचाप देवेश का निरीक्षण करना चुना। पृथक्करण और पुनर्मिलन सीमा सातवें चरण के कृषक का सामना करते हुए क्यूई जियान जिंग स्वाभाविक रूप से निडर थे। उनका प्रतिद्वंद्वी केवल इसी स्तर का था और दूसरे दर्जे के संप्रदाय से आता था, इसलिए उन्हें यकीन था कि एक ही तलवार उनका सिर काटने के लिए पर्याप्त होगी। खुद को छुपाने की आपकी क्षमता काफी सरल है, क्यूई जियान जिंग ने बिना किसी हिचकिचाहट के उनकी प्रशंसा की। आपने इसे किससे सीखा? जाहिर तौर पर उसे देवेश की छुपने की कला में दिलचस्पी थी। संकट के समय अगर उसके पास ऐसी कोई तकनीक होती तो इससे जीवित रहने की उसकी क्षमता बढ़ जाती। यही वजह थी कि उसने तुरंत देवेश पर हमला नहीं किया। देवेश ने केवल व्यंग किया, आप मेरी क्षमता को पहले ही देख चुके हैं, तो यह इतनी महान कैसे है? क्यूई जियान जिन ने धीरे से अपना सिर हिलाया, उसकी आंखें लालच से भर गईं और प्रशंसा का भाव दिखाते हुए कहा, मैंने इसे नहीं देखा, लेकिन मैंने मेरे प्रति आपकी शत्रुता को महसूस किया और मेरी तलवार क्यूई ने सहज रूप से थोड़ा सा जवाब दिया। वास्तव में मैं केवल इतना जानता था कि तुम पास ही कहीं छिपे हुए थे, लेकिन मैं तुम्हारा स्थान नहीं बता सका, इसलिए मैंने एक मौका लिया और तुम्हें जबरदस्ती बाहर निकालने की कोशिश की। ऐसा लगता है कि मैं भाग्यशाली हो गया। उसके धैर्यपूर्वक समझाने के बाद क्यूई जून जिंग ने ठंडे स्वर में मुस्कुराते हुए कहा, तुम एक चतुर लड़के हो, मैं अब तक यहाँ खड़ा हूँ, तुम्हें बस इसी से मेरे इरादे समझ जाना चाहिए। तुम्हारे पास जो भी गोलियां हैं उन्हें सरेंडर कर दो, मुझे अपनी छुपाने की कला बताओ और मैं तुम्हें जीवित रखने पर विचार करूंगा। देवेश ने सरलता से व्यंग्य किया, क्या तुम्हें लगता है कि तुम मुझे पहले ही हरा चुके हो? क्यूई जुन जिंग एक पल के लिए ठिठक गए और हंसने लगे, आप क्या सोचते हैं? वह मात्र पृथक्करण और पुनर्मिलन सीमा का सातवां चरण था, यहां तक कि एक सच्चा तत्व सीमा कृषक भी नहीं था, तो फिर उसे कोई खतरा कैसे था? थोड़ी देर हंसने के बाद क्यूई जून जिंग की मुस्कान गायब हो गई, इससे पहले कि उसने थोड़ा सिर हिलाया, बहुत अच्छा, एक बार जब मैं तुम्हें अपंग कर दूंगा तो मैं इत्मीनान से तुम्हारी तकनीकों के बारे में पूछ सकता हूँ। इससे पहले कि वह अपनी बात पूरी कर पाता, उसके हाथ की तलवार झपकने लगी। झेंग ध्वनि के साथ तलवार की कुछ लहरें अचानक पंखे के आकार की व्यवस्था में उसके सामने प्रकट हुई, जो बर्फीली ठंडी रोशनी से चमक रही थीं। प्रत्येक तलवार की लहर में निश्चित रूप से एक विशाल छिपी हुई घातकता निहित थी। हाँ हाँ, क्यूई जियान जिन का नाम तलवार अक्षर के साथ लिखा गया था। इसमें कोई संदेह नहीं था कि तलवार के साथ उनकी क्षमता महान थी और केवल इस हमले ने ही उनके असाधारण कौशल को पूरी तरह से प्रदर्शित किया था। तलवार की लहरें विस्फोट की तरह उड़ गईं। इन तलवार लहरों का खतरा महसूस कर देवेश तेजी से पीछे हट गया। उसके चेहरे पर इत्मीनान का भाव तुरंत गायब हो गया। यह व्यक्ति वास्तव में प्रथम श्रेणी संप्रदाय का मूल शिष्य था। वह बहुत छोटा था, फिर भी उसमें इतनी ताकत थी। थोड़ी ही देर में तलवार की लहरें देवेश के सामने आ गईं और सीधे उसके शरीर में घुस गईं। क्यूई जियान जिन ने भौहें चढ़ा दी।
उसने नहीं सोचा था कि चीजें इतनी आसानी से चलेंगी। वह देवेश को सीधे तौर पर मारना नहीं चाहता था क्योंकि वह उसे अपनी छुपने की कला की साधना तकनीक को उजागर करने के लिए मजबूर करना चाहता था, इसलिए जब उसने अभी हमला किया तो वह अभी भी पीछे हट गया था। अगले ही पल क्यूई जियान जिंग की आंखें चमक उठीं क्योंकि उसकी तलवार बाहर निकली और उसकी तरफ कट गई। तलवार की एक और लहर प्रकट हुई और उसके बगल के शून्य को छेदती हुई प्रतीत हुई। जैसे ही देवेश की आकृति उभरी, दूसरे पक्ष का दूसरा हमला उसकी ओर उड़ गया, जिससे उसे प्रहार से बचने के लिए अपने आंदोलन कौशल का फिर से उपयोग करने के लिए मजबूर होना पड़ा। अच्छा अच्छा अच्छा, तालियां बजाते समय क्यूई जियान जिंग का चेहरा उत्साह से भर गया। केवल दो हमलों के बाद उसने हमला नहीं किया, बल्कि लालच से देवेश की ओर देखा। आपका आंदोलन कौशल भी शानदार है, एक पृथक्करण और पुनर्मिलन सीमा सातवीं चरण इतनी गति से आगे बढ़ने में सक्षम है, मैं बाद में आपसे इसे स्वीकार करना सुनिश्चित करूंगा भी। देवेश ने गहरी सांस ली, दृढ़ खड़ा रहा और मुस्कुराया, चूंकि आप मेरी छिपाव कला और आंदोलन कौशल चाहते हैं तो हम व्यापार कैसे करें? कैसा व्यापार? क्यूई जियान जिंग की दिलचस्पी बढ़ी। तुम जो चाहोगे मैं तुम्हें दूंगा और तुम मुझे अपने नाइन स्टार स्वॉर्ड स्कूल के कुछ तलवार कौशल सिखाओगे। इसके बारे में क्या ख्याल है? आप तलवार सीखना चाहते हैं? क्यूई जियान जिंग ने देवेश को उत्सुकता से देखा, उसके शरीर को ध्यान से देखा, लेकिन उसे तलवार का कोई निशान नहीं मिला। यदि उसके पास कोई हथियार नहीं था तो वह तलवार चलाना क्यों सीखना चाहता था? हाँ, हम दोनों को वही मिलता है जो हम चाहते हैं और किसी को भी कष्ट सहने की जरूरत नहीं है, देवेश ने सिर हिलाया। अभी उसके पास कोई तलवार नहीं थी, लेकिन उसके शरीर के अंदर असुर तलवार थी। उत्तम तलवार कौशल के संदर्भ में नाइन स्टार स्वॉर्ड स्कूल की कला को सर्वश्रेष्ठ कहा जा सकता है। यहां तक कि शक्तिशाली आठ महान परिवार भी इससे इनकार नहीं कर सके। आपका सपना। नाइन स्टार स्वॉर्ड स्कूल की तलवारबाजी बाहरी लोगों को कैसे सिखाई जा सकती है? क्यूई जियान जिंग ने उपहास किया। इसके अलावा आप मुझसे बहुत कमजोर हैं। मैं तुम्हारी जान आसानी से ले सकता हूं, मैं तुम्हारे साथ व्यापार क्यों करूं? देवेश बुरी तरह हंसा। जैसे ही उसने कहा, मैं तुमसे फिर पूछूंगा, उसकी हड्डियों में गर्व और द्वेष समा गया था। वह उत्तेजित हो गया। क्या तुम्हें लगता है कि तुम मुझे पहले ही हरा चुके हो? आपका आंदोलन कौशल वास्तव में शानदार है, बस तब तक प्रतीक्षा करें जब तक मैं आपको बर्बाद नहीं कर देता, तब आप मेरे लिए इसके बारे में विस्तार से बता सकते हैं। क्यूई जियान जिंग ने ठंडी सांस ली और अब तलवार की लहरें नहीं भेजी। वह जानता था कि वे देवेश को नहीं मार सकते, इसलिए उसने अपनी तलवार निकाली और खुद देवेश की ओर हमला कर दिया। तलवार क्यूई तुरंत फूट पड़ी और क्यूई जियान जिंग की आकृति से इंद्रधनुष की तरह प्रकाश की धाराएं निकलीं और वह सीधे देवेश के सामने धराशायी हो गया। उसके हाथ में मौजूद तलवार देवेश को फंसाने के लिए पर्दे की तरह उसकी ओर झुक गई, जिससे उसके चारों ओर दसियों मीटर के दायरे में मौत का अपरिहार्य कफन बन गया। चारों ओर से चीखने की आवाज आई, जैसे कोई शून्य से तार तोड़ रहा हो। अगर कोई ध्यान से देखे तो उसे हवा के बीच में छोटे छोटे स्वॉर्ड क्यूई ब्लेड दिखाई देंगे, जिन्होंने देवेश को पूरी तरह से ढक दिया था। इस टिमटिमाते तूफान के बीच देवेश की अभिव्यक्ति और भी गरिमापूर्ण हो गई क्योंकि उसने अपनी युवान क्यूई को बेरहमी से धकेल दिया। उसके पूरे शरीर से तेज गर्मी निकल रही थी और उसने युवान क्यूई का विस्फोट करने के लिए हथेलियों के दो क्रूर प्रहार छोड़े।
दोनों की युआन क्यूई टकरा गई और हर दिशा से एक जोरदार धमाका हुआ। उस पल में तलवार की सैकड़ों तरंगों में से आधे से अधिक नष्ट हो गईं। क्यूई जियान जिन का चेहरा ठंडा हो गया और उसने चिल्लाते हुए कहा, बच्चे, अति आत्मविश्वासी मत बनो। आसपास में बची हुई तलवार क्यूई को इकट्ठा करने के लिए उसने अपनी तलवार उठाई, उसने उन्हें एक चमकदार ब्लेड में संघनित किया और देवेश की ओर नीचे गिरा दिया। देवेश की आंखें सिकुड़ गईं और उसने अपनी हथेलियों को आगे बढ़ाया और अपने डेंटियन से यांग लिक्विड की एक बूंद निकाली। फिर उसने अपने सामने तलवार के प्रहार को रोकने के लिए इसे रक्तलाल ढाल में बदल दिया। पेंग जैसे ही तलवार क्यूई ने ढाल के मृत केंद्र पर प्रहार किया, एक धातु की अंगूठी फट गई। रक्तलाल ढाल हिल गई और टूट गई, हालांकि वह टूटी नहीं। हालांकि इसने क्यूई जियान जिंग की हड़ताल को खत्म कर दिया और इसके अवशेष गायब हो गए। एक झटके में देवेश ने अपने सामने की रक्तलाल ढाल उठाई और क्यूई जियान जिंग की ओर हमला कर दिया। उत्तरार्ध स्पष्ट रूप से चौंक गया था, लेकिन फिर भी जल्दी से पीछे हट गया और देवेश ने तुरंत उसका पीछा किया। दोनों करीबी मुकाबले में व्यस्त हो गए। प्रत्येक ने अपने स्वयं के उत्कृष्ट आंदोलन कौशल का प्रदर्शन किया और जबकि उनकी खेती का स्तर काफी अलग था, वे वास्तव में गति के मामले में समान रूप से मेल खाते थे। दोनों आकृतियां आपस में उलझ गईं और प्रत्येक एक दूसरे की ओर तेजी से चिपक गईं। क्यूई जियान जिंग स्तब्ध था। उन्होंने कभी कल्पना भी नहीं की थी कि एक द्वितीय श्रेणी का संप्रदाय पृथक्करण और पुनर्मिलन सीमा सातवें चरण का शिष्य इतनी अपार युद्ध शक्ति प्रकट कर सकता है, जिससे देवेश को उनसे लड़ने की अनुमति मिल गई। तेजी से क्रोधित होते हुए क्यूई जियान जिंग ने और अधिक क्रूरता से हमला किया। उसकी तलवार अपने बिल से टकराने वाले सांप की गति से हवा में कटकर कटती और चुभती रही, जिससे उसकी असाधारण तलवार कौशल का पूरी तरह से प्रदर्शन हुआ। उसकी चालें तरल, सदैव बदलती, जंगली और अप्रत्याशित थीं। जैसे ही दोनों तेजी से उनके बीच घुसे, आसपास के सभी पेड़ टुकड़े टुकड़े हो गए, जिससे हर जगह गंदगी और रेत उड़ गई। हर झड़प के साथ उनकी लड़ाई और भी तीव्र होती गई। केवल दस सांसों के बाद दोनों के बीच पहले ही तीस से अधिक वार हो चुके थे और कोई भी निर्णायक वार करने में कामयाब नहीं हुआ। लेकिन जो कोई भी देख रहा था वह देख सकता था कि क्यूई जियान जिंग ने पूर्ण लाभ उठाया। प्रत्येक दस चालों के लिए आठ पर वह आक्रमण करेगा। एक उपहास के साथ क्यूई जियान जिंग ने अपनी तलवार क्यूई पर ध्यान केंद्रित किया और इसे सीधे देवेश की ढाल में घोंप दिया। रक्तलाल ढाल, जो यांग तरल की एक बूंद से बनी थी, अंततः इस उच्च तीव्रता के हमले का सामना करने में असमर्थ थी। देवेश का चेहरा कठोर हो गया और वह उत्सुकता से क्यूई जियान जिंग की आक्रमण सीमा को छोड़ने के लिए वापस कूद गया, लेकिन उसका प्रतिद्वंद्वी उसे इतनी आसानी से कैसे दूर जाने दे सकता था। मानो तलवार की अपनी आध्यात्मिकता हो, ढाल को चकनाचूर करने के बाद वह तुरंत देवेश की बाह की ओर चमक उठी। शुआ शुआ शौ देवेश की आस्तीन फट गई और कपड़े के टुकड़े हर जगह उड़ गए। देवेश उग्र रूप से दहाड़ा और उसका युवान क्यूई इस हमले का विरोध करने के लिए भड़क उठा। वह तेजी से पीछे हट गया और साथ ही एक जोरदार मुक्का मारा। उसकी मुट्ठी जलती हुई लपटों में घिरी हुई लग रही थी जिसने उसके चारों ओर की हवा को विकृत कर दिया था। इस मुट्ठी की भयानक शक्ति से वाकिफ क्यूई जियान जिंग की आंखों में डर की झलक दिखी।
उसने तेजी से अपनी तलवार देवेश के कंधे में मारी, जिससे उसके शरीर में तीन इंच छेद हो गया और अपने वार से आने वाले पलटवार का इस्तेमाल करते हुए पीछे हट गया। हालांकि अभी भी बहुत देर हो चुकी थी और देवेश की बर्निंग सन का थ्री लेयर ब्लास्ट उसकी छाती पर असर करने में कामयाब रहा। पैडल पैडल क्यूई जियान जिंग को इस हड़ताल की गति को दूर करने के लिए दस कदम पीछे जाने के लिए मजबूर किया गया, जबकि उसी समय उन्होंने गर्म युआन क्यूई को हल करने के लिए अपनी ट्रू क्यूई को प्रसारित किया, जिसने उनके शरीर पर आक्रमण किया था। एक पल के लिए क्यूई जियान जिंग का चेहरा पीला पड़ गया, जिसने उसे गहरी सांस लेने के लिए मजबूर कर दिया। वह बर्निंग सन के थ्री लेयर ब्लास्ट को पूरी तरह से सुलझाने में कामयाब रहा और अंततः सुरक्षित बाहर आ गया। इसके विपरीत क्यूई जियान जिंग की तलवार से देवेश की दाहिनी आस्तीन टुकड़े टुकड़े हो गई थी। उसकी उजागर नंगी बाह पर अब अनगिनत छोटी छोटी खूनी रेखाएं थीं, जिसने तुरंत उसकी बाह को लाल कर दिया और उसे एक भयानक रूप दे दिया। जब क्यूई जियान जिंग बर्निंग सन के थ्री लेयर ब्लास्ट की क्यूई को निष्क्रिय कर रहा था, देवेश भी हल्के से हाँफ रहा था और अपनी बाह हिला रहा था क्योंकि वह दूसरे पक्ष के हमलावर तलवार क्यूई को साफ करने की कोशिश कर रहा था। हाँ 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 क्यूई जियान जिंग की आंखों में भयंकर रोशनी चमकी और उसने बुरी तरह से देवेश की ओर देखा। केवल अलगाव और पुनर्मिलन सीमा के सातवें चरण के लड़के में इतनी ताकत है। आप सचमुच प्रभावशाली हैं। लापरवाही से बोलते हुए उन्होंने देवेश की ओर अपनी तलवार तान दी। बिना किसी संदेह के आप सबसे शक्तिशाली पृथक्करण और पुनर्मिलन सीमा कृषक हैं जो मैंने कभी देखा है। आपकी युआन क्यूई की शुद्धता पहले से ही किसी आम ट्रू एलिमेंट कल्टीवेटर से कम नहीं है। आपकी मार्शल प्रतिभा तो मुझसे भी अधिक है। हालांकि हम बस अलग अलग पैदा हुए थे। मेरे नाइन स्टार स्वॉर्ड स्कूल का तलवार कौशल सर्वोच्च है। आप जैसा कोई भी व्यक्ति उनका मुकाबला कैसे कर सकता है? उनका चेहरा अहंकार से भरा हुआ था और उनकी आवाज उदासीनता से भरी हुई थी। क्यूई जियान जिंग ने शांति से कहा, अभी मैंने केवल अपनी सत्तर प्रतिशत ताकत का उपयोग किया था। अगर मैं अपनी पूरी ताकत लगा दूं तो क्या आप फिर भी विरोध कर सकेंगे? अपनी तलवार को अपने सीने के सामने रखते हुए क्यूई जियान जिंग का चेहरा गंभीर हो गया और अपनी सच्ची क्यूई के फूटने के साथ वह चिल्लाया, तलवार बॉडी। झेंग जैसे ही उसके हाथों में तलवार कांपने लगी, एक तेज और भेदी तलवार की चीख सुनाई दी। क्यूई जियान जिंग के शरीर से एक तेज तलवार की आभा फूट पड़ी। फिर आभा उसकी सच्ची क्यूई के माध्यम से प्रसारित हुई, जहां यह उसकी पूरी उपस्थिति के साथ विलीन हो गई और तुरंत उसकी गति को अपने चरम पर पहुंचा दिया, जिससे एक भयंकर हवा पैदा हुई क्योंकि अनगिनत छोटे तलवार के ब्लेड ने उसे घेर लिया। उसे देखकर ऐसा लग रहा था मानो दस हजार तलवारें उसके शरीर की रक्षा कर रही हों। नाइन स्टार स्वॉर्ड स्कूल का तलवार कौशल वास्तव में गहन था। देवेश ने अपनी आंखें सिकोड़ लीं क्योंकि उसका चेहरा और भी गरिमापूर्ण हो गया। क्यूई जियान जिंग स्पष्ट रूप से क्रोधित थे कि उन्हें अभी अभी एक मुक्का मारा गया था, इसलिए उन्होंने इस तलवार बॉडी मार्शल कौशल को दिखाने में संकोच नहीं किया। अपनी सच्ची क्यूई को आकार देकर क्यूई जियान जिंग एक हाथी की तरह बन गया था। यदि देवेश अब उस पर हमला करना चाहता तो उसे एक निश्चित मात्रा में खुद को लगी चोट सहनी पड़ती। मुझे स्वॉर्ड बॉडी का उपयोग करने के लिए मजबूर करना, आपको खुद पर गर्व होना चाहिए। क्यूई जियान जिंग ने देवेश को उदासीनता से देखा। उसका चेहरा अहंकार और तिरस्कार से भरा था, जैसे कि वह सारी सृष्टि को नीची दृष्टि से देख रहा हो, जबकि वह लापरवाही से बात कर रहा था, जैसे वह धीरे धीरे कदम दर कदम आगे बढ़ रहा था।
देवेश ने पीछे हटने की हिम्मत नहीं की और अडिग इच्छा शक्ति को सक्रिय कर दिया। उनकी पृथक्करण और पुनर्मिलन सातवें चरण की साधना तुरंत चरम पृथक्करण और पुनर्मिलन सीमा तक पहुँच गई। जब वह पृथक्करण और पुनर्मिलन सीमा प्रथम चरण में था, तब देवेश अस्थायी रूप से चरम पृथक्करण और पुनर्मिलन तक पहुँचने के लिए अडिग इच्छा शक्ति का उपयोग करने में सक्षम था। दुर्भाग्य से अब जब वह सातवें चरण में पहुँच गया था, तब भी स्थिति वैसी ही थी। इससे पता चला कि पृथक्करण और पुनर्मिलन और ट्रू एलिमेंट सीमा के बीच कितना बड़ा जल विभाजक था। एक बार जब एक कृषक ने अपनी युवान क्यूई को पूरी तरह से सच्ची क्यूई में बदल दिया तो उनकी ताकत में अंतर स्वर्ग और पृथ्वी के बीच के अंतर जैसा था। में उछाल के बारे में जानते हुए क्यूई जियान जिंग का चेहरा ठंडा हो गया और उसने तिरस्कारपूर्वक कहा अच्छा तो आप भी पीछे हट रहे हैं, लेकिन फिर भी आप अब केवल पीक सेपरेशन और रियूनियन सीमा हैं, आप अभी भी हैं, मेरा प्रतिद्वंद्वी नहीं। मैं आपका प्रतिद्वंद्वी हूँ या नहीं, एक बार जब हम लड़ेंगे तो आपको पता चल जाएगा। देवेश कुटिलता से मुस्कुराया और अपना हाथ आगे बढ़ाया जैसे एक नई रक्त लाल ढाल दिखाई दी। क्यूई जियान जिन की अभिव्यक्ति धुंधली हो गई। अभी अभी उसे एक छोटी सी हानि हुई थी जब उसने इस ढाल का आमने सामने सामना किया था और काफी देर तक अपने हमलों से इसे तोड़ने में असमर्थ रहा था। अब उसने देखा कि देवेश आसानी से दूसरा रूप ले रहा है, इसलिए स्वाभाविक रूप से वह नाराज हो गया और गुस्से में चिल्लाया, देखो मैं तुम्हारी कूड़े वाली ढाल को चकनाचूर कर देता हूँ और तुम्हें नीचे गिरा देता हूँ। क्यूई जियान जिंग अचानक तेज हो गया, अपनी तलवार से तेजी से आगे की ओर वार करने लगा। सच्ची क्यूई, जिसे उसने अपनी बाह के बाहर संघनित किया था, देवेश की ओर तेजी से उड़ने से पहले सभी दिशाओं में फूट पड़ी। देवेश ने तुरंत चकमा देने की कोशिश की, लेकिन ये ट्रू क्यूई तलवारें उन तलवारों से अलग थीं जिनका उसने पहले सामना किया था। वे क्यूई जियान जिन की इच्छा का जवाब देने में सक्षम लग रहे थे। जैसे ही देवेश ने तीन या चार बार भागने की कोशिश की, क्यूई जियान जिन की आँखें क्रूरता से भर गईं और वह मुस्कुराया, एक बेहद शक्तिशाली तलवार कौशल शुरू किया, जिसने देवेश की ओर उसकी तलवार क्यूई को बेरहमी से मार दिया। देवेश ने खुद को बचाने के लिए तेजी से अपनी ढाल उठाई, बूम। उसकी ढाल बुरी तरह कांपने लगी और अपना आकार बनाए रखने में लगभग असमर्थ हो गई, जिसके कारण क्यूई जियान जिन बुरी तरह हंसने लगा। एक के बाद एक हमले के बाद देवेश को दबाया जा रहा था और उसे लगातार क्यूई जियान जिन की तलवार से तलवार क्यूई के हमलों को रोकने की जरूरत थी, जबकि अप्रत्याशित ट्रू क्यूई तलवारें उसे परेशान कर रही थीं, जो उसके चारों ओर घूम रही थीं और उसे पीछे हटने के लिए मजबूर किया, क्योंकि उसने अंदर ही अंदर कड़वी शिकायत की थी। लड़ाई के दौरान वे दोनों तेजी से अपनी युवान क्यूई का उपभोग कर रहे थे। इतनी तीव्र जीवन और मृत्यु की लड़ाई में शामिल होना किसी भी कृषक के लिए बहुत बड़ा बोझ था। इस मामले में शारीरिक शक्ति गौण थी, जबकि युवान क्यूई की खपत सबसे महत्वपूर्ण मुद्दा थी। एक शक्तिशाली कृषक जो अपने युवान क्यूई का कुशलतापूर्वक उपयोग कर सकता है, वह अपने प्रतिद्वंद्वी को सबसे बड़ी क्षति पहुँचाने के लिए सबसे छोटी कीमत चुकाने में सक्षम होगा। देवेश और क्यूई जियान जिन के लिए ऐसा नियंत्रण फिलहाल असंभव था। उनकी ताकत और अनुभव अभी तक उस तरह के दायरे तक नहीं पहुँचे थे। वे दोनों केवल अपने हमलों और गति को बनाए रखने के लिए अपनी युवान क्यूई को अधिकतम सीमा तक धकेलने की कोशिश कर रहे थे। सिर्फ आधी अगरबत्ती के बाद देवेश कोई आक्रामक हमला करने में असमर्थ था।
वह अब पूरी तरह से रक्षात्मक हो गया था, जिससे क्यूई जियान जिंग की हत्या का इरादा चरम पर पहुँच गया। हंसते हुए उसने उसका उपहास किया और उसे पीड़ा दी। उसकी आँखों ने अब देवेश को केवल काटने वाले ब्लॉक पर मांस के रूप में देखा। देवेश को ऐसा लग रहा था कि वह ताकत खोकर किसी भी क्षण गिर जाएगा। अचानक वह थोड़ा लड़खड़ाया और इस गलत कदम के कारण वह ज़मीन पर गिरने ही वाला था। ऐसा उद्घाटन देखकर क्यूई जियान जिंग इसे कैसे जाने दे सकता था? आखिरकार उसने अपनी असली तलवार से वार करते हुए सीधे देवेश की गर्दन पर वार कर दिया। देवेश ने इस हमले को रोकने के लिए घबराहट में अपनी ढाल उठा ली, लेकिन क्यूई जियान जिंग पहले से ही तैयार था और उसकी तलवार मध्य हमले में टिमटिमा गई। अचानक अपना रास्ता बदल लिया और देवेश की ढाल की ओर बढ़ गई और जोरदार तरीके से उससे टकरा गई, जिससे उसे बहुत बड़ा झटका लगा। छानना। जैसे ही क्यूई जियान जिंग ने और अधिक व्यंग्य किया, देवेश की आँखों में अचानक शांति की झलक दिखी। उस समय उसकी ढाल, जो क्यूई जियान जिंग की तलवार से कटने वाली थी, अचानक प्रकाश का विस्फोट हुआ और तेज़ी से रक्तलाल खंजर में बदल गया। क्यूई जियान जिंग का चेहरा स्तब्ध रह गया, जब उसने इस रक्तलाल खंजर को अपनी तलवार में काटते हुए देखा। शिंग, उसकी तलवार तुरंत दो टुकड़ों में कट गई। जब वह केवल प्रारंभिक तत्व चरण का कृषक था, देवेश पहले से ही अपने यान तरल से निकले हथियार के साथ एक सामान्य ग्रेड रक्षात्मक कलाकृति को नष्ट कर सकता था, और अब जब उसकी खेती पृथक्करण और पुनर्मिलन सीमा तक पहुँच गई थी तो उसकी यांग युआन क्यूई काफ़ी अधिक थी, शुद्ध और समृद्ध, इसलिए क्यूई जियान जिंग की तलवार एक सादा स्टील का जाली हथियार है, और यहाँ तक कि एक वास्तविक कलाकृति भी नहीं है। इसे संभवतः कैसे काटा नहीं जा सकता है। देवेश काफ़ी देर से इस मौके का इंतज़ार कर रहा था और उसने तेज़ी से अपनी खंजर आगे की ओर खिसका दी। जैसे ही धीमी आवाज़ सुनाई दी, क्यूई जियान जिंग की तलवार कई टुकड़ों में कट गई और अगर वह जल्दी से पीछे नहीं हटता तो वह हाथ भी कट सकता था जिसका इस्तेमाल वह अपनी तलवार पकड़ने के लिए कर रहा था। आप क्यूई जियान जिंग की आँखें अविश्वास से भर गईं और उसने देवेश को आश्चर्य से देखा। इससे पहले उसने हमला करने के लिए केवल अपनी तलवार क्यूई और ट्रू क्यूई का इस्तेमाल किया था और देवेश को आमने सामने की टक्कर में उलझाने की कभी ज़रूरत नहीं पड़ी। इसलिए अब तक उसकी तलवार के क्षतिग्रस्त होने की कोई चिंता नहीं थी, लेकिन उसे क्या पता था कि यह कठिन रक्षात्मक ढाल वास्तव में बदल सकती है। अचानक उसका हथियार नष्ट हो गया था। बिना तलवार के नाइन स्टार स्वॉर्ड स्कूल के एक शिष्य की युद्ध शक्ति में गिरावट निश्चित थी। अब मेरी बारी है, देवेश ने एक गहरी सांस ली और उसकी कमज़ोरी और शर्मिंदगी की पूर्व झलक गायब हो गई क्योंकि उसकी आँखें आत्मविश्वास से भर गईं और एक मोटी जानलेवा आभा का उत्सर्जन कर रही थी, जबकि वह क्यूई जियान जिन को अहंकार से घूर रहा था। वह भी अचानक जाग गया। पूरे समय उनका प्रतिद्वंद्वी केवल अभिनय करता रहा था, जिसमें वह समय भी शामिल था जब उसने अपनी पहले से सघन ढाल को टूटने दिया था। सब कुछ जानबूझकर किया गया था। देवेश ने अपनी सतर्कता को कम करने और यह सुनिश्चित करने के लिए अच्छा प्रदर्शन किया कि उसकी तलवार को नष्ट करने का यह एक ही मौका था। इतनी साहसिक रणनीति, इतना अटूट संकल्प। उनकी लड़ाई शुरू होने के बाद यह पहली बार था कि क्यूई जियान जिंग ने वास्तव में देवेश की प्रशंसा की, न कि केवल उसके मार्शल कौशल के लिए। लेकिन इस सब के बावजूद क्यूई जियान जिंग निडर रहे और अपनी टूटी हुई तलवार की मूठ को दूर फेंकते हुए उन्होंने गर्व से कहा तो क्या हुआ अगर तुमने मेरे हथियार को नष्ट कर दिया है? आप अभी भी मेरे प्रतिद्वंद्वी नहीं हैं।
अपनी तलवार खोने के बाद क्यूई जियान जिंग अभी भी अपनी उंगली की तलवार से तलवार कौशल प्रदर्शित कर सकता था। ट्रू एलिमेंट सीमा पर कोई भी कृषक स्वाभाविक रूप से ऐसा कर सकता है, लेकिन वे जो शक्ति निकाल सकते हैं, वह अभी भी गिर जाएगी और शायद उनकी अधिकतम क्षमता के 90 प्रतिशत तक भी नहीं पहुँच पाएगी। यहाँ तक कि 10 प्रतिशत कम शक्ति के साथ भी मैं अब भी आपकी तरह कचरे को आसानी से कुचल सकता हूँ, क्यूई जियान जिंग ने खुद पर व्यंग्य किया। हालाँकि जब वह हमला करने की तैयारी कर रहा था, उसने देखा कि देवेश अपनी दोनों हथेलियाँ बाहर निकालकर गर्व से हंस रहा था। बीस्ट सोल स्किल इतने लंबे समय तक खुद को रोकने के बाद देवेश इस बात से खुश था कि आखिरकार वह अपनी पूरी ताकत दिखा सका। White tiger seal, divine ox seal, दोनों सीलें एक साथ फूटी। अचानक एक बाघ की दहाड़ ने स्वर्ग को हिला दिया और एक बैल की चिंघाड़ ने पृथ्वी को विभाजित कर दिया। क्यूई जियान जिंग की अभिव्यक्ति अंधकारमय हो गई जब उसने देखा कि दो शातिर राक्षस जानवर प्रेत हवा से बाहर आ रहे हैं और उसकी ओर दौड़ रहे हैं। ये दो राक्षस जानवर प्रेत मांस और रक्त के जीवित प्राणियों की तरह बेहद सजीव थे। उनके लाल शरीर से अतुलनीय शक्ति और ऐश्वर्य झलक रहा था, जबकि उनकी लाल आँखों से विस्मयकारी जानलेवा आभा झलक रही थी। इन दो जानवरों के प्रेत ने क्यूई जियान जिन को जीवन के लिए खतरा जैसा एहसास दिया। वह संभवतः कैसे लापरवाह हो सकता है? दो अंगुलियों को एक साथ पकड़कर उसने एक अस्थायी तलवार बनाई, अपनी ट्रू क्यूई को अपनी उंगलियों पर तलवार की आभा बनाने के लिए धकेला और बाहर निकाला चमकती थंडर तलवार। एक चमकदार तलवार की लहर उसकी उंगलियों से उड़ी और सीधे राक्षस जानवर के शरीर के बीच में लगी, जिससे उसकी चमक थोड़ी फीकी पड़ गई, लेकिन उसके आक्रमण को रोकने में पूरी तरह से विफल रही। बढ़ती पवन तलवार क्यूई जियान जिंग जल्दी से पीछे हट गया क्योंकि उसने अपनी उंगली की तलवार का इस्तेमाल कई नाइन स्टार स्वॉर्ड स्कूल तलवार कौशल को प्रदर्शित करने के लिए किया था, लेकिन उसने जो भी प्रयास किया, वह दो राक्षस जानवर प्रेत को हरा नहीं सका। दो जानवरों को अपनी ओर झपटते देख क्यूई जियान जिंग ने अपने पैर मोड़े और बचने के लिए छलांग लगा दी। लेकिन ज़मीन से महज दस फीट की ऊंचाई पर उसके सिर पर जानलेवा हमला हुआ। अपनी निगाहें ऊपर घुमाते हुए उसने देखा कि देवेश उसकी ओर मुक्का मारने की प्रक्रिया में दुर्भावनापूर्ण ढंग से मुस्कुरा रहा था। उसके भागने का एकमात्र मार्ग अवरुद्ध हो गया। घबराहट में क्यूई जियान जिंग ने अपने दांत पीस लिए और तेज़ी से तीन तलवारें लहराईं। देवेश ने तुरंत तीन मुक्कों से जवाबी कार्रवाई की और तलवार की तीन लहरों को चकनाचूर कर दिया, लेकिन देरी के इस क्षण के दौरान क्यूई जियान जिंग अपने महत्वपूर्ण अंगों पर प्रहार से बचने के लिए अपने शरीर को मोड़ने में कामयाब रहे। फिर भी उसके कंधे पर हथेली का जोरदार प्रहार हुआ। दर्द की चीख निकल गई। क्यूई जियान जिंग वापस ज़मीन की ओर गिर गया। इस जीवन और मृत्यु संकट का सामना करते हुए नाइन स्टार स्वॉर्ड स्कूल के शिष्य ने अपनी युद्ध क्षमताओं को अधिकतम तक पहुँचाया। उसकी उंगली की तलवार तेज़ी से दो राक्षस जानवर प्रेत की ओर कटी और कटी और लगभग उन्हें पूरी तरह से ढहाने में कामयाब रही। व्हाइट टाइगर और डिवाइन ऑक्स ने एक साथ हमला किया, लेकिन न तो क्यूई जियान जिन को चोट पहुँचा सके, न ही उसकी तलवार को गिरा सके। उसके शरीर के चारों ओर तलवार की अनगिनत छोटी छोटी लहरें थीं, जो दृढ़ता से सुरक्षा का काम करती थीं। हर बार जब व्हाइट टाइगर और डिवाइन ऑक्स हमला करते थे तो ये तलवार की लहरें स्वचालित रूप से उन्हें दूर कर देती थीं।
एक संक्षिप्त लेकिन हिंसक आदान प्रदान के बाद व्हाइट टाइगर और डिवाइन ऑक्स पूरी तरह से गायब हो गए। आखिरकार ये दो प्रेत देवेश की युवान क्यूई से संघनित हुए थे। वे केवल राक्षस जानवरों की तरह दिखते थे और एक बार जिस युवान क्यूई से वे बने थे वह समाप्त हो गया, स्वाभाविक रूप से उनका अस्तित्व समाप्त हो गया। अरे अरे! क्यूई जियान जिंग ने देवेश की ओर देखते हुए अहंकारपूर्वक हंसा। उसने इन दो राक्षसी जानवरों के प्रेत को बुलाने के लिए बड़ी मात्रा में युवान क्यूई का सेवन किया होगा और अंततः वे उसे चोट पहुंचाने में भी असफल रहे थे। देवेश के लिए जो केवल पृथक्करण और पुनर्मिलन का सातवां चरण था, वह निश्चित था कि उसके लिए इस कौशल को दूसरी बार निष्पादित करना असंभव था। यह जोखिम सब रणनीति स्पष्ट रूप से लड़ाई जारी रखने के लिए अपने युवान क्यूई को संरक्षित करने में अच्छी नहीं थी। लेकिन जैसे ही वह हंसने लगा, एक चौंकाने वाला दृश्य घटित हुआ। देवेश ने तिरस्कार भरी निगाहों से उसकी ओर देखा, सहजता से एक और व्हाइट टाइगर और डिवाइन ऑक्स फैंटम को बुलाया और उन्हें अपनी ओर दौड़ाया, बिल्कुल पहले की तरह। असंभव, क्यूई जियान जिन ने कहा। मुझे अब अभिनय करने की जरूरत भी नहीं है, बस यह कदम तुम्हें कुचलने के लिए काफी है। देवेश ने क्यूई जियान जिंग की ओर उदासीनता से देखा। क्यूई जियान जिंग को रक्षात्मक गतिरोध में मजबूर होना पड़ा और उसका चेहरा तेजी से उदास हो गया। वह जानता था कि देवेश ने अभी जो कहा था वह कोई अतिशयोक्ति नहीं थी। इन दो युवान क्यूई मॉन्स्टर बीस्ट प्रेतों से निपटना बेहद मुश्किल था। उसकी उंगली की तलवार बनाने वाला क्यूई पहले से ही टूट रहा था और निश्चित रूप से जल्द ही ढह जाएगा, जबकि उसकी सच्ची क्यूई खपत स्वयं बड़े पैमाने पर थी। उनका पूर्व तिरस्कार और अहंकार बहुत पहले ही गायब हो गया था। हालांकि मैं आपसे अलग हूं, मैं कभी भी किसी भी प्रतिद्वंद्वी को कम नहीं आंकूंगा, इसलिए मैं भी हमला करूंगा। बोलना समाप्त करते हुए देवेश ने डिवाइन ऑक्स और व्हाइट टाइगर के साथ क्यूई जियान जिंग पर एक समन्वित हमला किया। यह देखकर क्यूई जियान जिंग शांत नहीं बैठे। वह दहाड़ने लगा और उसकी उंगली की तलवार फिर से हवा में चमकने लगी। दोनों युवा अब किसी बात से पीछे नहीं हटते थे। दोनों ने अपनी ताकत सीमा तक बढ़ा दी। कोई भी लापरवाही या आरक्षण मृत्यु नहीं तो केवल घातक खतरे का कारण बनेगा। युद्ध अत्यंत भयंकर एवं खतरनाक था। जैसे ही दो राक्षस जानवर प्रेत फिर से ढह गए, क्यूई जियान जिंग ने अपनी उंगली की तलवार से देवेश पर हमला किया, जिससे देवेश लगभग पूरी तरह से तिरछा हो गया क्योंकि घाव से खून बहने लगा और उसके कपड़े तुरंत लाल रंग में रंग गए। दूसरी ओर क्यूई जियान जिंग काफी अधिक दुखी थी। अकेले तीन दुश्मनों का सामना करते हुए उसकी तलवारबाजी कौशल पूरी तरह से समाप्त हो गई थी। उसकी ट्रू क्यूई लगभग पूरी तरह से खत्म हो गई थी। उसकी शक्ल और सांस दोनों अस्तव्यस्त थीं और उसकी एक भुजा उसके बगल में झुकी हुई थी। अग्रबाहु भाग खून से लथपथ था क्योंकि बड़े दांतों के निशान से पता चल रहा था कि कहाँ सफेद बाघ ने उसका मांस फाड़ दिया था। उनकी छाती की चोटें और भी भद्दी थीं। उनकी कई पसलियां टूटकर नष्ट हो गई थीं। यह चोट तब लगी थी जब दिव्य बैल ने उसे टक्कर मार दी थी और उसके सींग लगभग उसकी पीठ में घुस गए थे। सौ फीट दस झांग से अधिक दूरी पर खड़े देवेश की आंखें निर्दयता से भरी थीं, जबकि क्यूई जियान जिंग की अभिव्यक्ति क्रोध और अवसाद के बीच आगे पीछे होती रही। उसने कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि एक दिन वह छोटे सेपरेशन और रीयूनियन लड़के से हार जाएगा, लेकिन अब यह हकीकत उसके सामने खड़ी थी।
शर्म और हताशा ने उसे लगभग पागल कर दिया था। देवेश तुरंत हत्या के लिए नहीं गया क्योंकि वह जानता था कि मौत से पहले एक ट्रू एलिमेंट बाउंड्री कल्टीवेटर का आखिरी हताश संघर्ष अविश्वसनीय रूप से भयंकर होगा, इसलिए उसने क्यूई जियान जिन की गति कम होने का इंतजार करने का फैसला किया। हाँ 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 हाँ। क्यूई जियान जिन को भी कोई जल्दी नहीं थी और उसने अपने मूड को शांत करने के लिए कुछ गहरी सांसें लेते हुए अचानक उपहास किया और धीरे धीरे शांत हो गया। मैं मानता हूं कि आप वास्तव में मजबूत हैं, एक औसत ट्रू एलिमेंट से भी अधिक मजबूत हैं खेतीहर। लेकिन यदि तुम मुझे हरा सको तो क्या होगा? मैं एक वास्तविक ट्रू एलिमेंट कल्टीवेटर हूं, इसलिए आपके लिए मुझे मारना असंभव है। अगर मैं जाना चाहता हूं तो आप मुझे रोक नहीं सकते। एक अपमानजनक हंसी छोड़ते हुए क्यूई जियान जिंग ने जमीन पर लात मारी और सीधे 300 फीट हवा में उछल गया और उसका पूरा शरीर थोड़ा कांप गया। उसका एक हाथ उसकी बगल में ढीला लटका हुआ था, जबकि दूसरे ने उसकी छाती के घाव को पकड़ रखा था, लेकिन वह फिर भी कृपालु भाव से बोला, यह ट्रू एलिमेंट बाउंड्री और सेपरेशन और रीयूनियन बाउंड्री के बीच सबसे बड़ा अंतर है। मैं उड़ सकता हूं और तुम नहीं, इसलिए मैं जब चाहूं उड़ सकता हूं। जैसे ही वह बोल रहा था, क्यूई जियान जिंग ने कुछ खून की उल्टी की और अपनी मुद्रा बनाए रखने के लिए संघर्ष किया, नफरत से भरे देवेश की ओर देखा और जोर से घोषणा की, मुझे यह शर्मिंदगी याद रहेगी जो तुमने आज मुझे दी है। अगली बार जब मैं तुम्हारा चेहरा देखूंगा, मैं कसम खाता हूं कि मैं तुम्हारे कुत्ते का जीवन समाप्त कर दूंगा। बेहतर होगा कि आप प्रार्थना करें कि आप उस दिन को जी सकें। बोलना समाप्त करते हुए क्यूई जियान जिंग रुके और कुछ देर तक घूरते रहे, मानो देवेश के चेहरे को अपनी आंखों में गहराई तक जलाने की कोशिश कर रहे हों। उसके नीचे खड़ा देवेश उदासीन बना रहा। उनके चेहरे पर स्थिति के प्रति चिंता का पूर्ण अभाव दिख रहा था। थोड़े समय के बाद क्यूई जियान जिंग मुड़ा और उसकी आकृति आकाश में लड़खड़ाती हुई दूर जाने लगी, जबकि उसका पूरा अस्तित्व क्रोध और अपमान से भर गया था। यह नफरत मैं निश्चित रूप से चुकाऊंगा, क्यूई जियान जिंग ने खुद से कसम खाई। हालांकि 300 फीट से भी कम उड़ान भरने के बाद उसके पीछे से गर्मी का एक झोंका आया और साथ ही बर्फ जैसी ठंडी आवाज आई, तुम कहाँ भागने की कोशिश कर रहे हो? क्यूई जियान जिन का चेहरा सफेद हो गया क्योंकि अचानक आतंक ने उसकी आत्मा को जकड़ लिया। उसने तेजी से अपना चेहरा घुमाया और देखा कि वही हाई हेवन पवेलियन शिष्य वास्तव में उसके ठीक पीछे उड़ रहा था और उसकी पीठ से विस्तार। वहां दीप्तिमान जलते पंखों का एक विशाल जोड़ा था। ये पंख हवा में फड़फड़ा रहे थे, एक महान पेन की तरह गर्वित और शक्तिशाली। आप? क्यूई जियान जिन का चेहरा अवर्णनीय भय से भर गया। उसने कभी ऐसे कृषक के बारे में नहीं सुना था जो अपने शरीर से ऐसे ज्वलंत पंख उगा सके। इससे पहले कि वह दूसरा शब्द बोलता, देवेश पहले ही उसके पास आ चुका था और हथेली का एक वार उसके पेट पर लगा। अगले ही पल एक बड़े हाथ ने उसकी गर्दन पकड़ ली और जोड़ा बिजली की तरह आसमान से गिर गया। अब एक दूसरे से बस कुछ ही इंच की दूरी पर क्यूई जियान जिन को देवेश की आंखों में जानलेवा इरादे ही नजर आ रहे थे, ठंडी और किसी भी भावना से रहित। शुआ। आकाश में चमकते उल्कापिंड की तरह पलक झपकते ही वे जमीन के करीब आ गए थे। जैसे ही वे धरती से दस फीट ऊपर पहुंचे, देवेश ने दहाड़ते हुए क्यूई जियान जिन को बेरहमी से नीचे फेंक दिया और वह अचानक ऊपर आ गया। पेंग। जैसे ही क्यूई जियान जिन का शरीर जमीन पर गिरा, धूल उड़ गई। प्रभाव से एक छोटा सा गड्ढा बन गया और उसकी कई हड्डियां टूट गईं।
एक टूटे हुए बोरे की तरह क्यूई जियान जिंग उछला और कुछ दूर तक लुढ़का, इससे पहले कि वह धीरे धीरे रुक जाए। अपनी आँखें खोलने के लिए संघर्ष करते हुए वह देवेश के जलते हुए पंखों की जोड़ी को कुछ हद तक पहचान सका क्योंकि वे धीरे धीरे उसकी ओर आ रहे थे। उसके सामने पहुंचकर और उसके ज्वलंत यांग विंग्स को खारिज करते हुए देवेश हल्के से ज़मीन पर गिर गया, क्यूई जियान जिंग के पास गया और उसे उदासीनता से देखा, जैसा कि क्यूई जियान जिंग ने पहले किया था। अपमान। देवेश के सामने क्यूई जियान जिंग के शर्मनाक अंतिम उपाय ने वास्तव में कोई भूमिका नहीं निभाई थी। ऐसी मृत्यु यह एक सच्चे तत्व गुरु के योग्य है, देवेश ने उपहास किया, अपना पैर उठाया और क्यूई जियान जिंग की गर्दन पर पैर रख दिया। मुझे मत मारो। क्यूई जियान जिंग खांसते और संघर्ष करते हुए मुश्किल से कह पाया। उसके मुँह के किनारे से लगातार खून बह रहा था। क्या आप नाइन स्टार स्वॉर्ड स्कूल की तलवार कौशल नहीं सीखना चाहते हैं? मैं तुम्हें वह सिखा सकता हूँ जो तुम सीखना चाहते हो। मैं तुम्हें सब कुछ सिखा सकता हूँ। नाइन स्टार स्वॉर्ड स्कूल के अंदर मैं भी एक उभरता हुआ सितारा हूँ। मैंने स्कूल के सभी उन्नत तलवार कौशल सीखे हैं। के के कोई ज़रूरत नहीं, मुझे आप पर विश्वास नहीं है। देवेश उदासीन रहा। नाइन स्टार स्वॉर्ड स्कूल का तलवार कौशल देवेश के लिए बहुत आकर्षक था, लेकिन उसे विश्वास नहीं हो रहा था कि क्यूई जियान जिंग वास्तव में उसे ये सिखाएगा। इस व्यक्ति के व्यक्तित्व और साधनों को ध्यान में रखते हुए एक बार जब उसने अपनी सच्ची क्यूई को बहाल कर लिया तो वह निश्चित रूप से बदला लेगा, इसलिए उसका जीवन समाप्त करना ही एकमात्र विकल्प था। यह सुनकर क्यूई जियान जिंग का पहले से ही उदास चेहरा और भी उदास हो गया। तुम मेरे नाइन स्टार स्वॉर्ड स्कूल को अपना दुश्मन बनाने की कोशिश क्यों कर रहे हो? यदि तुम मुझे मारोगे, के के मेरे पहले वरिष्ठ भाई को पता चल जाएगा और वह तुम्हें माफ़ नहीं करेगा। उसकी ताकत से तुम विरोध नहीं कर पाओगे। देवेश ने उसे घूर कर देखा और उसकी आँखें ठंडी हो गईं। वो चेंग यी, अपने महान प्रथम वरिष्ठ भाई के बारे में चिंता न करें। भले ही वह मुझे ढूँढने न आए, मैं उसे ढूँढने अवश्य जाऊँगा। तुम सच में इतना निर्दयी बनना चाहते हो? यह आप ही थे जो निर्दयी बनना चाहते थे, देवेश ने और कुछ भी बकवास कहने से इनकार करते हुए व्यंग्य किया। उसने अपने पैर से ज़ोर से दबाया और उसने अपनी युवान क्यूई को धक्का दे दिया। तेज तड़क भड़क की आवाज़ के साथ क्यूई जियान जिन की गर्दन टूट गई। उसका सिर धीरे से एक ओर झुक गया, उसका शरीर अब बेजान हो गया। जिस समय क्यूई जियान जिन की मृत्यु हुई, वो चेंग यी, जो कम से कम कुछ दस मील दूर खड़ा था, अचानक रुक गया और दूर की ओर देखने लगा। जैसे गोस्ट किंग वैली के तीन शिष्यों के पास एक दूसरे की स्थिति निर्धारित करने के लिए एक विशेष विधि थी और चाहे वे जीवित हों या मृत, नाइन स्टार स्वॉर्ड स्कूल के शिष्यों के पास भी एक समान तकनीक थी। वू चेंग यी को यह समझना मुश्किल था कि क्यूई जियान जिन की मृत्यु कैसे हुई। क्या वह तियान लैंग राजवंश के कृषकों से मिल सकते थे? यदि नहीं तो उसकी true element boundary third stage साधना के साथ कोई अन्य स्पष्टीकरण नहीं था। वू चेंग यी के चेहरे पर उदासी का भाव झलक रहा था। उन्हें इस बात की परवाह नहीं थी कि क्यूई जियान जिन जीवित रहे या मर गए, लेकिन क्यूई जियान जिन के पास अभी भी एक अमूल्य खजाना था। यह कुछ ऐसा था जिसे उन्होंने और उनके कनिष्ठ भाइयों ने इस अलग थलग दुनिया में पाया था और आपस में विभाजित हो गए थे।
वू चेंग यी की स्मृति के अनुसार क्यूई जियान जिंग ने अपने हिस्से को परिष्कृत नहीं किया था। भाई वू, क्या गलत है? रैगिंग फायर टेंपल के एक शिष्य ने वू चेंग यी की अस्थिर अभिव्यक्ति को देखकर पूछा। उसने चारों ओर देखा, अपनी आवाज में घबराहट को छिपाने में असमर्थ, क्या तियान लैंग के किसान पास में हैं? संभवतः वू चेंग यी ने फुसफुसाते हुए सिर हिलाया, हमें अपनी गति बढ़ानी चाहिए और छिपने के लिए एक सुरक्षित जगह ढूंढने की कोशिश करनी चाहिए। उसे ऐसा कहते हुए सुनकर सभी की अभिव्यक्ति थोड़ी अधिक गंभीर हो गई क्योंकि वे अचानक अधिक तेजी से और सावधानी से आगे बढ़ने लगे। इन महीनों में उन सभी को इन कुछ तियान लैंग राजवंश कृषकों के हाथों बहुत नुकसान उठाना पड़ा। जब क्यूई जियान जिन की मृत्यु हुई, जैसा कि अपेक्षित था, एक नया रक्त मन का संघनित हो गया। इसका अंतिम आकार लगभग वही था जो गोस्ट किंग वैली के शिष्य की मृत्यु के समय बना था। वे दोनों युवा ट्रू एलिमेंट कृषक थे और उनकी ताकत में अंतर स्पष्ट रूप से बहुत बड़ा नहीं था। जैसे ही देवेश ने अपनी सांसें स्थिर करनी शुरू की, वह आगे बढ़ा और क्यूई जियान जिन के अवशेषों को खंगालने से पहले इस रक्त मनके को जब्त कर लिया। कुछ ही पलों में देवेश को कई अलग अलग आकार के रक्त मोती मिल गए। ये क्यूई जियान जिन की लड़ाई की लूट थी, जिसे परिष्कृत करने के लिए उसे अभी तक समय नहीं मिला था। इसके अलावा कुछ चांदी के सिक्के और एक गहरे हरे रंग की बोतल भी थी। यह उसकी पूरी फसल थी। इन चीजों को अपने यूनिवर्स बैग में रखकर देवेश तुरंत वहां से निकल गया। आधे दिन बाद एक सुदूर पहाड़ के अंदर देवेश पालथी मारकर बैठ गया, कुछ उपचार की गोलियां निगल ली और अपने खून से सने कपड़े बदल दिए और खून की किसी भी गंध को दूर करने की पूरी कोशिश की। पहाड़ के किनारे की गुफा कुछ ऐसी थी जिसे उसने स्वयं खोदा था और अब जब वह जानता था कि तियान लैंग राजवंश के कृषक युद्ध क्षमता के रूप में राक्षस जानवरों को गुलाम बना रहे थे, तो देवेश को अपने भविष्य के कार्यों पर अधिक सावधानी से विचार करना पड़ा। इसलिए जब उसने आराम करने और स्वस्थ होने के लिए इस गुफा को खोदा, तो उसने खुद को छिपाने और संभावित समस्याओं से बचने के लिए प्रवेश द्वार को भी सील कर दिया। क्यूई जियान जिंग के साथ तीव्र लड़ाई ने उन्हें कई चोटें दी, कोई भी जीवन के लिए खतरा नहीं था, लेकिन वे निश्चित रूप से हल्के भी नहीं थे। अपनी वर्तमान खेती और अपनी अत्यधिक बढ़ी हुई शारीरिक पुनर्स्थापना क्षमता के साथ देवेश को पूरी तरह से ठीक होने में केवल कुछ दिनों की आवश्यकता होगी, विशेष रूप से अपनी उपचार गोलियों की सहायता से। तीन दिन बाद ही उनके शरीर पर लगे तीन खूनी घाव काफी हद तक ठीक हो गए। हालांकि वे पूरी तरह से ठीक नहीं हुए थे, फिर भी वे उसके कार्यों में कोई बाधा उत्पन्न नहीं करेंगे। पिछले कुछ दिनों से देवेश क्यूई जियान जिंग के साथ अपनी लड़ाई पर चर्चा कर रहा था, उनके खिलाफ अपने अति आत्मविश्वास का उपयोग करना, अपने विरोधियों की कमियों को खोजने के लिए अपनी सतर्क और सावधानीपूर्वक टिप्पणियों का उपयोग करना और लगातार उनके कार्यों और निर्णयों पर विचार करना। उसने बहुत कुछ हासिल कर लिया था। अपनी आंखें खोलने पर उसका शरीर ऊर्जा से भर गया, लड़ने की भावना से भरा हुआ था जिसने उसे एक आरामदायक और आत्मविश्वास का एहसास कराया। उनके डेंटियन में यांग लिक्विड को थोड़ी सी पुनःपूर्ति की आवश्यकता थी, लेकिन यांग विशेषता गोलियों की कुछ बोतलें उनके ग्रैंड मास्टर लिंग ताइजू ने अपने यूनिवर्स बैग में छोड़ दी थीं। देवेश को इस बारे में ज्यादा चिंता नहीं थी। यांग गोलियों की एक पूरी बोतल निगलने के बाद वह अपने भंडार में यांग लिक्विड की एक दर्जन से अधिक बूंदें जोड़ने में कामयाब रहा।
जैसे जैसे उसकी युआन क्यूई अधिक शुद्ध होती गई, यांग तरल की एक बूंद बनाने के लिए आवश्यक यांग क्यूई की मात्रा आनुपातिक रूप से बढ़ गई। ये अच्छी बात थी। एक पल के लिए विचार करने के बाद देवेश ने दूसरी बोतल यांग विशेषता गोलियों को बंद कर दिया और उसके डेंटियन में यांग लिक्विड की मात्रा बढ़ गई। देवेश ने अपने यूनिवर्स बैग से खोजते हुए एक हरे रंग की बोतल निकाली। यह कुछ ऐसा था जो उसने क्यूई जियान जिंग से जब्त किया था, लेकिन अब तक उसे नहीं पता था कि इसके भीतर क्या संग्रहित था। बोतल खोलते ही देवेश तुरंत गर्मी की चपेट में आ गया। इस गर्मी ने उसे एक आरामदायक एहसास दिया, जिसका असर उसके शरीर और आत्मा दोनों पर पड़ा। वह जानता था कि इस बोतल के भीतर मौजूद ऊर्जा बेहद समृद्ध थी, और यद्यपि यह उसके अपने यांग युआन क्यूई के समान ही अनुभव कराती थी, फिर भी कुछ अंतर थे। अंदर देखने पर देवेश को कांच की बोतल के भीतर केवल लाल रंग की लपटों के रंग का एक तरल पदार्थ दिखाई दे रहा था। वो भी ज्यादा नहीं, ज्यादा से ज्यादा चार या पांच बूंदें ही थीं। तरल की इस बोतल के अलावा क्यूई जियान जिंग ने अपने पास लगभग कुछ भी नहीं रखा, जैसे कि यह एक अत्यंत मूल्यवान खजाना था, तो जाहिर तौर पर इसका मूल्य कम नहीं था। लेकिन वास्तव में यह क्या था? देवेश ने ध्यान से देखा, सूंघा और गुप्त रूप से संदेह किया, जबकि उसकी जिज्ञासा ने उसे मौत तक परेशान कर दिया। बूढ़ा दानव देवेश को बुलाया। हाँ, पुराना नौकर सेवा के लिए तैयार है, बूढ़ा दानव जल्दी से चापलूसी करने लगा। इस तरल को देखो, क्या तुम्हें पता है कि यह क्या है? देवेश ने पूछा। ओल्ड डेमन को कई बार हल्की खांसी हुई, जाहिर तौर पर वह थोड़ा शर्मिंदा हुआ। भूल जाओ। देवेश तुरंत समझ गया कि ओल्ड डेमन को कोई सुराग नहीं था। इस बूढ़े शैतान की याददाश्त खंडित थी और कभी कभी वह महत्वपूर्ण जानकारी प्रदान कर सकता था, लेकिन कभी कभी वह बेकार था। देवेश तो कब का इसका आदी हो चुका था। यदि ओल्ड डेमन वास्तव में जानता था कि यह तरल क्या है, तो वह निश्चित रूप से अपने योग्य साबित करने के लिए अपने ज्ञान को दिखाने की कोशिश करेगा, इसलिए वह देवेश के पूछने तक इंतजार कैसे कर सकता था। लंबे समय तक इसकी जांच करने के बाद देवेश ने निष्कर्ष निकाला कि यह तरल संभवतः गैर विषैला था, जिससे अपने स्वयं के अवलोकन के बाद ओल्ड डेमन भी सहमत हो गया। लेकिन अंत में देवेश को अभी भी कुछ चिंताएं थीं, इसलिए वह अपनी छिपी हुई गुफा से बाहर निकला और एक लंबी खोज के बाद उसे चौथे क्रम का एक राक्षस जानवर मिला। उसने तुरंत उसके सिर पर प्रहार किया, उसे बेहोश कर दिया और उसे वापस गुफा में ले गया। वापस जाते समय देवेश ने घास का एक लंबा टुकड़ा तोड़ लिया और वापस लौटने पर उसने राक्षस जानवर को खिलाने से पहले उसे सावधानी से तरल की बोतल में डुबोया। चुपचाप उसकी प्रतिक्रिया पर नजर रखी। कुछ ही समय की सांस के बाद राक्षस जानवर ने दयनीय और दुखद चीखें निकालनी शुरू कर दी, जैसे कि कोई भयानक जहर उसे अत्यधिक दर्द दे रहा हो, जैसे वह हिंसक रूप से हिल रहा था, जबकि उसके मुंह से सफेद झाग निकल रहा था और उसके पूरे शरीर से प्रकाश की चमक निकल रही थी। देवेश का चेहरा सख्त हो गया और उसने अपनी प्रचुर सावधानी के लिए भगवान को धन्यवाद दिया, वरना उसे पता भी नहीं चलता कि उसकी मौत कैसे हो गई। हालांकि जब देवेश यह सोच रहा था, चौथे क्रम के राक्षस जानवर से आने वाली ऊर्जा का उतार चढ़ाव अचानक बढ़ गया और वह तुरंत अपने संयम से मुक्त हो गया और देवेश पर हमला कर दिया। इसकी ताकत ड्रैगन जितनी मजबूत और बाघ जैसी भयंकर थी, जिसने इस शांत गुफा को देवेश के साथ एक उग्र युद्ध क्षेत्र में बदल दिया। इसकी वर्तमान स्थिति को देखते हुए विषाक्तता के मामूली लक्षण कहाँ थे?
एक लंबी गहन लड़ाई के बाद जानवर अंतः देवेश के क्रोध का शिकार हो गया। एक बार फिर उसके शरीर की जांच की तो देवेश पूरी तरह से भ्रमित हो गया। जब वह इसे वापस लाया तो यह स्पष्ट रूप से एक चौथे क्रम का राक्षस जानवर था, जो इतना कमजोर था कि वह इसे आसानी से अचेत कर सकता था, लेकिन ऐसा कैसे हुआ कि इसने जो ताकत अभी प्रदर्शित की थी वह इतनी अधिक शक्तिशाली थी। यह पांचवें क्रम के राक्षस जानवर से अधिक तुलनीय था। जब वह इस पर विचार कर रहा था, एक रक्तकण चुपचाप संघनित हो गया। जैसे ही देवेश की नजर इस रक्त मोती पर पड़ी तो वह काफी देर तक स्तब्ध रह गया। उसका चेहरा जोर से हिल गया और उसने तुरंत शाप की बौछार कर दी। युवा मास्टर, कृपया अपने आप को शांत करें। बूढ़े दानव ने तुरंत सांत्वना देने की कोशिश की। देवेश के इतना क्रोधित होने का कारण स्पष्टतः यह था कि हरी बोतल में तरल की पहचान के बारे में उसकी पिछली अटकलें सही थीं। उसे इस बात का यकीन तब हुआ जब उसने उस रक्तकण को देखा जो इस राक्षस जानवर की मृत्यु के बाद उसमें से संघनित हो गया था। यह रक्त मन का एक छोटे थंबनेल के आकार का था। हालांकि यह पांचवें क्रम के राक्षस जानवर से संघनित रक्तमन के जितना बड़ा नहीं था, फिर भी यह चौथे क्रम के राक्षस जानवर से प्राप्त एक से बहुत बड़ा था। कुछ ऐसा जो चौथे क्रम के राक्षस जानवर को इतने कम समय में पांचवें क्रम के स्तर तक अपनी ताकत बढ़ाने की इजाजत दे सकता है, वह स्पष्ट रूप से एक अति दुर्लभ खजाना था। आधे साल से अधिक पहले सुनी गई जानकारी और बोतल में तरल के रूप और रंग को देखकर देवेश का चेहरा अफसोस से भर गया। शानदार लौ तरल, एक बहुमूल्य खजाना जिसका उपयोग विशेष रूप से किसी की युवान क्यूई को परिष्कृत करने के लिए किया जाता है, जिससे इसकी समृद्धि और शुद्धता में वृद्धि होती है, जिससे बाद में किसी की समग्र शक्ति और क्षमता में वृद्धि होती है। इस दुनिया में बहुमूल्य खजाने जो किसी की युवान क्यूई को परिष्कृत कर सकते थे, अत्यंत दुर्लभ थे, इसलिए प्रत्येक अनमोल था। Nine yin yuan condensing dew जैसी चीजें इन खजानों में सबसे उच्च श्रेणी की थीं और यह ब्रिलियंट फ्लेम लिक्विड निश्चित रूप से उसी लीग में था। जब देवेश ने रिफ्लेक्टिंग मून संप्रदाय के बुजुर्ग झो वेन को नेदर माउंटेन लेक में ब्रिलियंट फ्लेम लिक्विड के बारे में बात करते हुए सुना था, तो देवेश को ज्यादा लालच नहीं हुआ था क्योंकि उसके पास पहले से ही nine yin yuan condensing dew था, लेकिन अब जब उसने सौभाग्य से इस ब्रिलियंट को हासिल कर लिया है, फ्लेम लिक्विड स्थिति अलग थी। जब देवेश ट्रू एलिमेंट सीमा को तोड़ने की कोशिश करेगा तो nine yin yuan condensing dew का उपयोग किया जाएगा। इस बीच ब्रिलियंट फ्लेम लिक्विड का उपयोग अभी किया जा सकता है और दोनों का उपयोग करने से स्पष्ट रूप से और भी बेहतर परिणाम प्राप्त होंगे। दुर्भाग्य से इतने अमूल्य खजाने की आधी बूंद एक राक्षसी जानवर को खिला दी गई थी, जिससे देवेश बहुत परेशान हो गया, जिससे उसका पेट पलट गया और उसके फेफड़े जल गए। उसका सारा शरीर दुहक से भर गया। फिर भी अंततः जो किया गया वह किया गया। पछतावे से उसे कुछ हासिल नहीं होगा। इसके बजाय उसे नाइन स्टार स्वॉर्ड स्कूल के सौभाग्य के लिए आभारी होना चाहिए, इसलिए उसने खुद को शांत किया और पालथी मारकर बैठ गया। ध्यान से बोतल से ब्रिलियंट फ्लेम लिक्विड की एक बूंद निकालकर अपने मुंह में डालते हुए देवेश ने तुरंत अपनी आंखें बंद कर लीं, अपनी इंद्रियों को बंद कर दिया और ध्यान लगाया। अपनी ट्रू यांग सीक्रेट आर्ट को तेजी से प्रसारित करते हुए देवेश को ऐसा लगा जैसे उसके डेंटियन में आग लगा दी गई हो और आग की लपटें धीरे धीरे फैल रही थीं। किसी ऐसे व्यक्ति के लिए जिसने यांग या लौ विशेषता गुप्त कला की खेती की, ऐसी भावना का सामना करना बेहद दुर्लभ था। बस इसी से पता चला कि ब्रिलियंट फ्लेम लिक्विड के भीतर छिपी ऊर्जा कितनी तीव्र और झुलसा देने वाली थी।
पहले तो जलन बहुत तेज नहीं थी, लेकिन जैसे जैसे समय बीतता गया, देवेश को ऐसा महसूस हुआ जैसे उसे धधकती भट्टी के अंदर जिंदा भूना जा रहा हो। उसकी त्वचा से भाप निकलने लगी और उसके नए कपड़ों का सेट तुरंत पसीने से भीग गया। यह तीव्र जलन उनके पेट के निचले हिस्से में शुरू हुई और एक पल के लिए वहीं रही, लेकिन जल्द ही उनकी प्रसारित ट्रू यांग सीक्रेट आर्ट द्वारा बाहर खींच ली गई और सभी दिशाओं में फैल गई जब तक कि यह धीरे धीरे उनके शरीर के हर हिस्से को कवर नहीं कर लेती। दर्द उसकी शिरोबिंदु को झुलसा रहा था। देवेश ने कसकर अपने दांत पीस लिए, जरा भी आराम करने की हिम्मत नहीं की और अपनी गुप्त कला को तेजी से संचालित करने के लिए बेताब हो गया। यह गर्मी ऐसी लपटों के समान महसूस हुई जो स्वर्ग को जला सकती है, मानो पिघला हुआ मैग्मा जो पृथ्वी को भस्म कर सकता है, उसके मेरिडियन में डाला गया था, जो लगातार युआन क्यूई को पिघला रहा था। कई बार भेजने के बाद देवेश यह देखकर हैरान रह गए कि उनकी युआन क्यूई, जिसे उन्होंने पहले महसूस किया था कि वह शुद्ध हो गई है और सीमा तक संकुचित हो गई है, वास्तव में वह और भी अधिक बनने लगी थी। एक क्षण के लिए स्तब्ध, उसने तुरंत अपना ध्यान पुनः प्राप्त किया और अपनी गुप्त कला को सीमा तक संचालित करना शुरू कर दिया। एक क्षण बाद उसके मेरिडियन में युआन क्यूई अपनी सीमा तक पहुंच गया था और इसे और अधिक परिष्कृत नहीं किया जा सकता था, इसलिए देवेश ने ब्रिलियंट फ्लेम लिक्विड की शेष ऊर्जा को अपने डेंटियन में डाल दिया। उसके डेंटियन के भीतर परिष्कृत करने के लिए यांग लिक्विड की लगभग सौ बूंदें थीं। धीरे धीरे समय बीतता गया और कुछ दिन बाद देवेश की आंखें खुलीं। ऐसा प्रतीत होता है कि उनके भीतर से एक दीप्तिमान प्रकाश उमड़ रहा था और उन्होंने अनायास ही एक लंबी सांस छोड़ दी। अद्भुत! ब्रिलियंट फ्लेम लिक्विड की एक बूंद से उसके पूरे शरीर की युआन क्यूई को बार बार परिष्कृत किया गया था और यांग लिक्विड की एक सौ बूंदों को एक दर्जन बूंदों में संघनित किया गया था। प्रत्येक में पहले की तुलना में काफी समृद्ध और अधिक शक्तिशाली ऊर्जा समाहित थी। न केवल उनके युआन क्यूई में इतना सुधार हुआ था, बल्कि उनके शिरोबिंदु और शरीर में भी कुछ सुधार हुआ था। उसकी शिरोबिंदु चौड़ी हो गई और सख्त हो गई, जबकि उसका शरीर अधिक ठोस हो गया और उसकी त्वचा का हर इंच और उसके शरीर की हर कोशिका अंदर से बाहर तक पुनर्जीवित हो गई। ऐसा लगा मानो उसका पुनर्जन्म हो गया हो। पृथक्करण और पुनर्मिलन सीमा के सातवें चरण में उनकी साधना काफी हद तक समेकित हो चुकी थी और पृथक्करण और पुनर्मिलन के आठवें चरण को पार करने से बहुत दूर नहीं थी। यह युआन क्यूई को परिष्कृत करने का प्रभाव है और यह कभी-कभी सफलता को बढ़ावा देता है, इसलिए यह न केवल शरीर की ऊर्जा को बढ़ाने का एक तरीका था। ओल्ड डेमन, क्या आपको लगता है कि अगर मैं ब्रिलियंट फ्लेम लिक्विड की एक और बूंद को परिष्कृत कर दूं तो मैं सीधे इसमें सेंध लगा सकता हूं? देवेश ने कुछ उत्सुकता से पूछा। हालांकि ओल्ड डेमन कभी-कभी बहुत विश्वसनीय नहीं होता था, फिर भी उसके पास प्रचुर अनुभव था। यह शायद बेकार है। युवा मास्टर का अपनी युवान क्यूई को इस स्तर तक बुझाने में सक्षम होना इस तरह के बहुमूल्य खजाने का सबसे बड़ा प्रभाव है। यह कोई ऐसी चीज नहीं है जिसे अधिक लेने से बेहतर परिणाम मिलते हैं। यदि यंग मास्टर अपने युआन क्यूई को और अधिक परिष्कृत करना चाहता है तो एकमात्र विकल्प एक मजबूत और अधिक कीमती खजाना ढूंढना है।
मुझे ऐसा लगा, देवेश ने हल्की सी आह भरी और सावधानी से हरी शीशी वापस अपने यूनिवर्स बैग में रख दी। मुझे आश्चर्य है कि नाइन स्टार स्वॉर्ड स्कूल के शिष्यों को यह ब्रिलियंट फ्लेम लिक्विड कहाँ से मिला। क्यूई जियान जिन पर कुछ बूंदें पड़ी थीं, तो उनके नेता के रूप में वो चेन यी को भी कुछ बूंदें नहीं मिलनी चाहिए। क्या उसके पास भी बड़ी रकम नहीं होगी? यहीं तक सोचते हुए देवेश दुर्भावना से मुस्कुराया। वू चेन यी ने क्यूई जियान जिन को उसे मारने के लिए भेजा था, तो देवेश इसे कैसे जाने दे सकता था? उनके बीच पहले से ही एक न सुलझने वाली दुश्मनी थी, और अब यह जानते हुए कि दूसरे के पास इतना अमूल्य खजाना है, देवेश के लिए उसकी मृत्यु की इच्छा न करना अजीब होगा। लेकिन वो चेंग यी वर्तमान में उनसे कहीं अधिक मजबूत थे, और वह युवा कृषकों के उस समूह के अस्थायी नेता भी थे। यदि देवेश सचमुच उससे सीधे भिड़ना चाहता तो उसे कष्ट होना ही था। इस मामले की योजना सावधानीपूर्वक बनाई जानी थी। अपने विचारों को सुलझाते हुए देवेश ने फैसला किया कि अब जाने का समय हो गया है। अगले महीने के लिए देवेश ने अपना समय विभिन्न स्थानों पर राक्षस जानवरों को मारने में बिताया। इस दौरान उसका सामना एक भी अन्य व्यक्ति से नहीं हुआ, लेकिन फिर भी आसपास राक्षसी जानवरों की संख्या बहुत कम थी। ऐसा लग रहा था कि चीजें वास्तव में वैसी ही थीं जैसी चेन जू ने उस दिन बताई थीं। तियान लैंग राजवंश के कृषकों ने अधिकांश विभिन्न राक्षस जानवरों को गुलाम बना लिया था। पूरे एक महीने के बाद देवेश की फसल बहुत कम थी। यदि वह किसी भी राक्षस जानवर को नहीं मार सका तो स्वाभाविक रूप से उसे कोई रक्तमोती नहीं मिल सका, लेकिन यह केवल एक माध्यमिक समस्या थी। मुख्य बात यह थी कि जिन मॉन्स्टर बीस्ट्स का उसने सामना किया वे बहुत कमजोर थे। चौथे क्रम के मॉन्स्टर बीस्ट्स वर्तमान देवेश का एक भी झटका नहीं झेल सके। यहाँ तक कि अधिकांश पांचवें क्रम के राक्षस जानवरों की ताकत भी उसके लिए कोई महत्वपूर्ण खतरा नहीं थी, इसलिए एक कठिन लड़ाई का अनुभव किए बिना वह अगले छोटे दायरे में प्रवेश करने के लिए अपनी क्षमता को उत्तेजित करने में असमर्थ था। इस प्रकार इस पूरे समय में देवेश मजबूत दुश्मनों के खून में खुद को बपतिस्मा देने के लिए उत्सुक था। चूंकि पिछले महीने उसे कोई अवसर नहीं मिला, इसलिए अनजाने में देवेश ने अपने बीस्ट सोल कौशल के अन्य उपयोगों की खोज में अधिक समय बिताया। दो राक्षस जानवरों से उसे प्राप्त बीस्ट सोल कौशल केवल हमले का एक सरल साधन नहीं थे। हालांकि देवेश अभी भी इस दूसरे एप्लीकेशन के परीक्षण चरण में था और अभी तक इसका उपयोग पूरा नहीं कर पाया था। इस दिन जब देवेश ने जंगल के बीच 30 किलोमीटर दूर एक निश्चित स्थान पर चौथे क्रम के तीन राक्षस जानवरों को मार डाला, तो एक युवा महिला ने अचानक अपनी आंखें खोलीं और उसकी अभिव्यक्ति में दुष्टता और आश्चर्य का संकेत दिखाई दिया। इस महिला के कपड़े और चेहरे की विशेषताएं ग्रेट हान राजवंश की महिलाओं से थोड़ी अलग थीं। वह स्पष्ट रूप से तियान लैंग राजवंश के कृषकों में से एक थी। वह किसी भी तरह से बदसूरत नहीं थी और उसे आसानी से एक महान सुंदरता के रूप में वर्णित किया जा सकता था, लेकिन किसी तरह वह एक बहुत ही अजीब एहसास दे रही थी। ऐसा लगता था जैसे उसकी सुंदरता एक सांप का मुखौटा मात्र थी जो किसी भी क्षण हमला कर सकता था, अपने विषैले नुकीले दांतों से उसे छेद कर किसी को मौत की सजा दे सकता था। जिस किसी की भी उस पर नजर पड़ती, उसे सहज ही पता चल जाता कि उसे कम नहीं आंका जाना चाहिए। उसने काफी आकर्षक कपड़े पहने थे। उसकी जेड भुजाएं पूरी तरह से खुली हुई थीं और उसका ऊपरी शरीर एक टाइट फिटिंग बंदगी में लिपटा हुआ था, जिसमें मुश्किल से उसकी गर्वित छाती समा रही थी।
जब उसने अपने हाथ ऊपर उठाए तो उसका सपाट पेट और नाजुक नाभि कल्पना के लिए बहुत कम रह गई, जबकि उसके निचले शरीर का आवरण और भी सरल था। एक छोटी स्कर्ट जो उसके आकर्षक निचले हिस्से को उजागर करती प्रतीत होती थी, जिसमें से उसके दो पतले आकर्षक पैर फैले हुए थे। देवेश की दिशा की ओर देखते हुए वह धीरे धीरे खड़ी हुई तो उसके चेहरे पर एक हल्की सी व्यंग्य सी उभर आई। उसका उत्तम, खूबसूरत शरीर अतुलनीय विस्फोटक शक्ति से भरा हुआ प्रतीत होता है। जब वह उठी तो उसके पीछे खड़े दो लोग चुपचाप कुछ कदम पीछे हट गए और तियान लैंग राजवंश की इस युवा महिला की पीठ को घूरने लगे। उनकी आँखें भय और आक्रोश से भरी थीं। ये दोनों एक युवक और युवती थे। यदि देवेश यहाँ होता तो निश्चित रूप से आश्चर्यचकित हो जाता क्योंकि ये दोनों वास्तव में गोस्ट किंग वैली के शिष्य जिन्हाओ और लिंगशान थे। जैसे ही गोस्ट किंग वैली के दो संभ्रांत शिष्य इस युवा महिला की पीठ को घूर रहे थे, उनकी ट्रू क्यूई अनायास ही थोड़ी बढ़ गई और उनकी आँखों में कुछ जानलेवा इरादे झलकने लगे। दहाड़। उस पल में आसपास के कई दसियों राक्षस जानवरों ने अचानक जिन्हाओ और लिंग शान की ओर अपने नुकीले दांत निकाल दिए और गुर्राकर स्पष्ट रूप से उन्हें कार्रवाई न करने की चेतावनी दी। तियान लैंग राजवंश की युवा महिला धीरे धीरे घूमी, उसने जिन्हाओ और लिंग शान को बड़े अर्थों से देखा, जिससे वे दोनों कांपने लगे और जल्दी से अपने हत्या के इरादे और ट्रू क्यूई को दबा दिया। तुम मुझे मारने में सक्षम नहीं हो, इस महिला का नाम जीमो था। एक या दो महीने तक उसके साथ रहने के बाद भी जिनहाओ और लिंग शान को उसके बारे में पूरी व्यक्तिगत जानकारी पता थी। जीमो ने बेरहमी से उपहास किया, ऐसा अपराध केवल एक बार होगा। यदि तुम दोबारा ऐसे विचार मन में लाने का साहस करो तो मुझे निर्दयी होने का दोष मत देना। जिन हाओ और लिंग शान की आँखें अनिच्छा से भरी थीं, लेकिन उन्होंने अभिमानपूर्वक कार्य करने की हिम्मत नहीं की। जिन हाओ जल्दी से झुके, इस नौकर और कनिष्ठ बहन की हिम्मत नहीं हुई। कृपया निश्चिंत रहें युवा महिला जी। जीमो ने मुस्कुराने से पहले उसकी ओर देखा, तुम्हें आभारी होना चाहिए कि तुम मेरे हाथों में पड़ गए। यदि आप मेरे दो वरिष्ठ भाइयों या वरिष्ठ बहन से मिले होते तो शायद अब तक आप मर चुके होते। बोलना समाप्त करते हुए जीमो लापरवाही से आगे बढ़ गई और उसकी मनमोहक कमर हल्के से अनुग्रह से हिल गई, मानो वह हवा में तैर रही हो, और उसके गुलाबी होठों पर एक मोहक मुस्कान खिल गई। जैसे ही जिन्हाओ ने चुपचाप उसे देखा, उसने अनजाने में अपनी लार निगल ली। जीमो का शरीर शानदार था और उनका स्टाइल बेहद बोल्ड था, जो ग्रेट हान राजवंश की महिलाओं से बिल्कुल अलग था। हालाँकि वह काफी समय से उसका पीछा कर रहा था, लेकिन जब भी वह उसकी ओर देखता था तो उसे पहले कभी न महसूस होने वाली उत्तेजना मिलती थी, विशेषकर उसका सपाट पेट और अति सुंदर नाभि। किसी कारण से यह संयोजन उसके प्रति एक अकथनीय आकर्षण रखता था। वह उसकी कल्पनाओं का केंद्र बन गई थी। यदि वह इस खूबसूरत महिला को निर्वस्त्र कर सकता है और बेरहमी से तोड़फोड़ कर सकता है और उसके उत्तम शरीर का स्वाद चख सकता है, जिससे वह चिल्लाने लगे और दया की भीख मांगे, तो यह कितना अद्भुत होगा। लेकिन जिन हाओ ऐसी चीजों के बारे में केवल सपना देख सकते थे। जीमो के सामने उनमें इनमें से कोई भी विचार दिखाने का साहस नहीं था। तियान लैंग राजवंश की यह युवती बस एक जानलेवा सांप थी। वह किसी भी गोस्ट किंग वैली शिष्य की तुलना में अधिक क्रूर और अधिक रक्तपिपासु थी जिसे वह कभी जानता था।
जैसे ही जीमो लिंगशान के पास गया, जबकि अभी भी वही शरारती मुस्कान थी, लिंगशान की अभिव्यक्ति ठंडी हो गई और उसके चेहरे पर एक घृणित भाव फैल गया। उसका शरीर भी कांपने लगा, लेकिन उसने किसी तरह अपनी आवाज रोक ली। जीमो ने अपना हाथ बढ़ाया और धीरे से लेंगशान की नाजुक ठुड्डी को उठाया और अपना सारा ध्यान उसके चमकीले लाल होठों पर केंद्रित कर दिया। अगले ही पल वह अचानक उसकी ओर झुक गई और धीरे से अपने होंठ लेंगशान के मुंह पर दबा दिए। जिनहाओ ने तुरंत एक गहरी सांस ली और उसने अजीब तरह से अपने बट को बाहर की ओर झुकाया, अपने निचले शरीर को छिपाने की कोशिश कर रहा था क्योंकि उसका दिल तेजी से धड़क रहा था और उसका खून उबल रहा था। आवेशपूर्ण चुंबन की आवाजें और अधिक तीव्र हो गईं, जबकि लेंगशान ने सख्त तौर पर विरोध करने की कोशिश की। हालांकि इससे जीमो की परपीड़क रुचि और भी तीव्र हो गई। एक मोहक हंसी के साथ जीमो ने अपना दूसरा हाथ लेंगशान के कपड़ों में डाल दिया और उसके शरीर को बेरहमी से टटोला। इस समय जिनहाओ की आंखें ईर्ष्या से लाल हो गई थीं। संप्रदाय के अंदर लेंगशान की स्थिति इतनी ऊंची थी कि वह उसके सामने अभिमान करने की हिम्मत नहीं करता था, लेकिन इन दिनों उसने उसे अपने सामने पूरी तरह से अपमानित और अपवित्र होते देखा था, और ऐसा करने वाला वास्तव में था एक और खूबसूरत और विदेशी महिला रही। जिनहाओ ने सांप जैसी जीभ को अपनी कनिष्ठ बहन के मुंह के अंदर घुसते हुए देखा और उसकी गर्वित छाती को बेशर्मी से कुचला हुआ था। उसके सुडौल कूल्हों और निचले हिस्से को उन जेड जैसे हाथों ने टटोला और निचोड़ा। पूरे दृश्य से एक कच्ची और भ्रामक कामुकता झलक रही थी। ये नजारा सिर्फ एक या दो बार नहीं हुआ था। जिन हाओ को पहले ही सात या आठ बार इस अभिनय को देखने के लिए मजबूर किया गया था और हर बार उसके निचले क्षेत्र को वासना से भर दिया और जला दिया। लिंग शान के निरर्थक प्रतिरोध ने धीरे धीरे आज्ञाकारिता का मार्ग प्रशस्त किया और दोनों महिलाएं अंतः कामुक आनंद में खो गईं। हामफती सांसों और तेज दिल की धड़कनों की आवाज उनके चारों ओर फैल गई और उत्साह और उल्लास का माहौल पैदा हो गया। जिन हाओ ने खुद को अपना सिर घुमाने के लिए मजबूर किया। उसे डर था कि अगर वह देखता रहा तो वह खुद को रोक नहीं पाएगा। अनंत काल की तरह लगने के बाद जीमो ने आखिरकार लिंग शान को रिहा कर दिया। जैसे ही वे धीरे धीरे अलग हुए, जोड़े के होठों के बीच एक महीन क्रिस्टल रेखा खिंच गई। लिंग शान की सांसें उखड़ गई थीं क्योंकि वह हल्के से कांप रही थी। उसकी रंगी हुई लाल आंखों से धीरे धीरे आंसू गिरे और जीमो ने धीरे से उन्हें पोंछ दिया जब वह हल्के से हंसी, जैसे कोई सज्जन अपने प्रेमी को सांत्वना दे रहा हो। क्या तुम भी उसे ऐसे ही नहीं पाना चाहते? जीमो अचानक मुड़ा और जिन हाओ की ओर देखा। आ, जिन हाओ उसके सवाल से स्तब्ध रह गए, उनके चेहरे पर भ्रम की स्थिति छा गई। जीमो ने चंचलता से मुस्कुराते हुए कहा, तुम्हें अपनी जूनियर बहन पसंद है, है ना? जिन हाओ ने अपनी निगाहें लिंग शान की ओर घुमाई और अंततः अपना सिर हिलाया। तब मैं तुम्हें ऐसा मौका दे सकता हूं, जीमो ने जिन हाओ को बड़े अर्थ से देखा। लेकिन यह आप पर निर्भर है कि आप इसे जब्त कर सकते हैं या नहीं। जिन हाओ का चेहरा विकृत होने के कारण ऐसा लग रहा था कि वह संघर्ष कर रहा है, लेकिन जीमो चिंतित नहीं थी क्योंकि वह चुपचाप उसे देख रही थी और उसके उत्तर का इंतजार कर रही थी। वह जानती थी कि जिनहाओ उसके प्रस्ताव को अस्वीकार नहीं करेगा क्योंकि वह निश्चित रूप से एक सज्जन व्यक्ति नहीं था। निश्चित रूप से झिझक के एक पल के बाद जिनहाओ ने अचानक जमीन पर घुटने टेक दिए और गंभीरता से उत्तर दिया, यह नौकर ईमानदारी से खुद को समर्पित करने को तैयार है, अब से केवल यंग मिस के आदेशों का पालन करेगा, चाहे नरक हो या उच्च पानी, उसके अंत तक दिन।
हाँ हाँ हाँ, जीमो ने हल्के से अपने बाल उछालते हुए गर्व से हंसते हुए सहमति व्यक्त की, बहुत अच्छा। एक बुद्धिमान व्यक्ति अपनी परिस्थितियों के प्रति समर्पण करेगा। मुझे बुद्धिमान लोग पसंद हैं। वरिष्ठ भाई। जब लिंग शान ने घबराकर जिन हाओ की ओर देखा तो उसका चेहरा डूब गया। जिन हाओ ने बस कुछ हद तक शर्मिंदा होकर अपना चेहरा खुजलाया, जूनियर सिस्टर, आप और मैं अब केवल तभी तक जीवित हैं जब तक यंग लेडी हमें चाहती है, व्यर्थ में संघर्ष करने की चिंता क्यों करें? यंग लेडी ने पहले ही हम पर बहुत उदारता दिखाई है और अब वह हमें एक साथ रहने का ऐसा अवसर देने को तैयार है, इसलिए अब उसके प्रति समर्पण स्वाभाविक रूप से हमारे जीवन का अवसर है। लिंग शान केवल जिन्हाओ को घृणा से देख सकती थी और अब उसे उसकी कोई परवाह नहीं थी क्योंकि उसने धीरे से अपनी आँखें बंद कर लीं। इस दृश्य को देखकर जीमो बस मुस्कुराई, एक बड़े पेड़ के खिलाफ अपनी पीठ झुका ली और अपने लचीले शरीर को आराम दिया। उसका व्यवहार अभी भी एक कामुक शैली को दर्शाता है, जैसे उसने धीरे से कहा, मैं चाहती हूं कि आप एक व्यक्ति को पकड़ने और उन्हें यहाँ लाने में मेरी मदद करें। इस कार्य को पूरा करने के बाद आप अपनी कनिष्ठ बहन के साथ अपनी बात कर सकते हैं, आप उसके साथ या उसके साथ जो भी करना चाहें कर सकते हैं। यह सुनकर लिंग शान का चेहरा पीला पड़ गया, जबकि जिन हाओ का चेहरा उत्साह से भर गया। यदि आप काफी तेज हैं और आप इस कार्य को कुशलतापूर्वक पूरा करते हैं, मुझे पूरी तरह से संतुष्ट करते हैं। जीमो रुकी जब उसकी लाल जीभ उसके होठों को आकर्षक ढंग से चाट रही थी, मुझे अपनी जूनियर बहन के साथ एक बार अपने साथ ले जाना संभव है। आखिरकार वे हों युवा महिलाएँ हों या युवा पुरुष, मैं उन सभी का भरपूर आनंद लेता हूं। जिन हाओ मदद नहीं कर सका लेकिन जोर से निगल लिया। न केवल अपनी कनिष्ठ बहन का बेतहाशा उल्लंघन करने में सक्षम होना, बल्कि इस तियान लैंग राजवंश की विदेशी महिला को भी प्राप्त करना। एक अजगर दो फीनिक्स को नष्ट कर रहा है, ऐसी घटना केवल एक चमत्कारिक सपने में ही हो सकती है। जिन हाओ अपने उत्साह पर काबू नहीं रख सके और जोर से बोले, यंग लेडी कृपया इस नौकर को निर्देशित करें। जीमो की नजर ठंडी हो गई और वह आगे बढ़ी और दूरी की ओर इशारा किया, उस दिशा में तीस किलोमीटर आपको अपना लक्ष्य मिल जाएगा। तेजी से आगे बढ़े, यदि आप बहुत धीमे हैं तो आप पकड़ में नहीं आ सकेंगे। जिन हाओ की भौह सिकुड़ गई, अगर यह नौकर पूछ सकता है कितने लोग हैं? केवल एक ही होना चाहिए, जीमो ने आत्मविश्वास से उत्तर दिया। केवल एक। जिनहाओ का रंग थोड़ा खराब हो गया और उन्होंने तुरंत टिप्पणी की, जो कोई अपने दम पर इतने लंबे समय तक जीवित रह सकता है, उसकी ताकत स्पष्ट रूप से कमजोर नहीं है। युवा मिस, मैं अपनी कनिष्ठ बहन को भी साथ लाना चाहूंगा, कृपया इसकी अनुमति दें। हम जीमो कुटिलता से मुस्कुराया, मैं चाहता हूं कि आपकी जूनियर बहन मेरे साथ रहे, इसलिए वह आपके साथ नहीं जा सकती, लेकिन मैं आपकी मदद के लिए कुछ राक्षस जानवर भेज सकता हूं। तीन पांचवें क्रम के राक्षस जानवर पर्याप्त होने चाहिए, ठीक है। जिनहाओ का चेहरा अचानक कड़वा हो गया, क्योंकि वह पूरी तरह से समझ गया था कि इस युवती को उस पर भरोसा नहीं है। पांचवें क्रम के तीन मॉन्स्टर बीस्ट उसे दबाने के लिए पर्याप्त थे। उन्हें उसकी मदद करने के लिए भेजे जाने के बजाय वे स्पष्ट रूप से उसके कार्यों पर नजर रखने के लिए वहां थे। निश्चित रूप से पर्याप्त। जिन हाओ ने कोई असंतोष दिखाने की हिम्मत नहीं की और जल्दी से सहमत हो गए। फिर आगे बढ़े, याद रखें कि आपकी जूनियर बहन यहां आपका इंतजार कर रही होगी और यदि आप इसके बारे में पर्याप्त तेज हैं।
तो मैं भी ऐसा ही करूंगा, जीमो ने उसे आंख मारी। हाँ, जिनहाओ की कड़वाहट तुरंत दूर हो गई और वह उछल पड़ा और जीमो द्वारा बताई गई दिशा में दौड़ पड़ा। पांचवें क्रम के तीन मॉन्स्टर बीस्ट भी तेजी से आगे बढ़े। पांचवें क्रम के विभिन्न राक्षस जानवरों की ताकत के विभिन्न स्तर थे। जैसे ही जिनहाओ ने उड़ान भरी, उसने पीछे मुड़कर देखा कि कौन से तीन जानवरों को उसके साथ भेजा गया था। उनकी शक्ल सूरत जांचने पर उसका दिल इस छोटी फुहड़ को कोसने के अलावा कुछ नहीं कर सका। यदि यह केवल तीन सामान्य पांचवें क्रम के राक्षस जानवर होते तो जिनहाओ उन्हें संभाल सकते थे, लेकिन जो तीन भेजे गए थे वे सभी मध्य स्तर के पांचवें क्रम के राक्षस जानवर थे और प्रत्येक एक सच्चे तत्व पांचवें या छठे चरण के बराबर था। खेतीहर। ऐसी निगरानी में उसके मन में कोई बेईमान विचार कैसे आ सकता है? फिलहाल वह केवल अपने काम पर ध्यान केंद्रित कर सकता है और जी मो को खुश करने के लिए खुद को पूरी तरह समर्पित कर सकता है। जिनहाओ तेजी से आगे बढ़े। लिंग शान और जी मो के कोमल शरीर के साथ खुद को शामिल करने के विचार ने उसे आगे बढ़ाया और वह एक धूप की छड़ी से भी कम समय में अपने गंतव्य पर पहुंच गया। अपनी सांसें छिपाते हुए उसने इधर उधर देखा, लेकिन लोगों का कोई निशान नहीं मिला। यहाँ केवल कुछ धूल ही बची थी। हालांकि यह धूल स्पष्ट रूप से हाल ही में मारे गए राक्षस जानवरों के अवशेष थे। तीन राक्षस जानवर तेजी से ऊपर आए और नई दिशा में जाने से पहले अवशेषों को सूंघा। जिन हाओ बिल्कुल पीछे चल रहे हैं। लगभग आधे घंटे तक इस व्यक्ति पर नजर रखने के बाद पांचवें क्रम के तीन राक्षस जानवर अचानक रुक गए और अपने नुकीले दांत दिखाते हुए जंगल में एक जगह की ओर बढ़ने लगे। जिन हाओ तेजी से उतरे, जंगल को देखा और हल्के से पुकारा, साथी भाई, कृपया बाहर आओ और खुद को दिखाओ। जिन हाओ के पुकारने के तुरंत बाद अंधेरे जंगल के भीतर से एक छिपी हुई आकृति उभरी। दूसरे पक्ष ने इतनी बेशर्मी से खुद को प्रकट किया जिससे जिन हाओ तनाव में आ गया, क्योंकि उसने गुप्त रूप से अपनी सच्ची क्यूई प्रसारित कर दी थी। उन्होंने महसूस किया कि दूसरे पक्ष की निडर कार्रवाई ने साबित कर दिया कि उनका पिछला अनुमान सही था, यह व्यक्ति संभवतः एक छिपा हुआ स्वामी था। लेकिन जब आकृति की उपस्थिति स्पष्ट हो गई तो जिन हाओ की पुतलियां अचानक सिकुड़ गईं और वह स्तब्ध होकर वहां खड़ा हो गया, जैसे उसने अभी अभी कोई भूत देखा हो। उसके चेहरे पर पूर्ण अविश्वास की अभिव्यक्ति दिखाई दे रही थी। दरअसल उनके सामने खड़ा देवेश भी खुद को काफी असहाय महसूस कर रहा था। दूसरे पक्ष ने उसके छिपने की जगह की पुष्टि कर दी थी, तो खुद को छुपाते रहने का क्या मतलब था? रुके रहने का मतलब पहल खोना होगा, इसलिए उसने फैसला किया कि ईमानदारी से सामने आना ही बेहतर होगा। चारों ओर नजरें घुमाते हुए देवेश की भौहें सिकुड़ गईं, जिससे उसे तुरंत अपनी वर्तमान स्थिति के बारे में बहुत कुछ पता चल गया। यह आप है, जिनहाओ चिल्लाया, तुमने यह कैसे किया? नहीं, तुम कैसे कर सकते हो? जीवित बचना, देवेश मुस्कुराया। बिल्कुल, आप अब भी जीवित कैसे रह सकते हैं? जिनहाओ की आवाज भ्रम से भरी थी। आधे साल से अधिक समय पहले गोस्ट किंग वैली के तीन शिष्यों ने देवेश को मारने की कोशिश की थी। यू चेंग कुन, जो सबसे तेज था, ने उसका बहुत करीब से पीछा किया था, जबकि जिनहाओ और लिंगशान थोड़ा आगे पीछे थे। लेकिन इससे पहले कि वे दोनों एक ऊंची चट्टान के शीर्ष पर पहुंचते, उन्हें लगा कि यू चेंग कुन मर गया है।
उस समय जिनहाओ ने सोचा था कि देवेश यू चेंग कुन को चट्टान से खींचने में कामयाब रहा, जिससे उन दोनों की मौत हो गई, लेकिन आधे साल से अधिक समय के बाद वे वास्तव में फिर से मिले थे, और इस बार यह हाई हेवन पवेलियन शिष्य ही नहीं था। पूर्ण स्वास्थ्य में उन्होंने आधे साल पहले की तुलना में अपनी ताकत में भी काफी वृद्धि की है। फिर मुझे क्यों मरना चाहिए? देवेश ने व्यंग्य किया। क्या तुम उस चट्टान से नहीं गिरे? जिनहाओ ने स्पष्टीकरण के बारे में सोचने की कोशिश की। नहीं, मैं गिर गया था, लेकिन फिर मैं फिर से ऊपर चढ़ गया। वैसे आपके कनिष्ठ भाई की किस्मत इतनी अच्छी नहीं थी। जब वह चट्टान के नीचे गिरा तो वह मांस और खून के छींटे बन गया और बिना दफनाने की जगह के मर गया। यह सब बहुत दुखद था, देवेश ने उपेक्षा भाव से कहा। उसकी योजना इन शब्दों का उपयोग जिन हाओ के ध्यान को बिगाड़ने, उसके गुस्से को उत्तेजित करने और उसे गलती करने के लिए मजबूर करने की थी, लेकिन देवेश ने यह उम्मीद नहीं की थी कि जिन हाओ पूरी तरह से उदासीन रहेगा, बस वहीं खड़ा उस पर व्यंग्य कर रहा था। यदि यह आधे साल पहले हुआ होता तो जिन हाओ शायद क्रोधित होते, लेकिन अब जब उनका अपना जीवन दूसरे के हाथ की हथेली में है और अपने स्वयं के अस्तित्व की गारंटी देने में असमर्थ हैं, तो उनके पास दूसरों के बारे में चिंता करने का समय कैसे होगा? जिन हाओ की उदासीनता से अवगत देवेश ने अपने पीछे तीन क्रूर पांचवें क्रम के राक्षस जानवरों की जांच करते हुए भौहें चढ़ा दी। अचानक पूरी तरह से तिरस्कार के साथ बोला, तो आपने अपना संप्रदाय छोड़ दिया है और तियान लैंग राजवंश के उन कृषकों के साथ शामिल हो गए हैं। पांचवें क्रम के तीन राक्षस जानवर एक ही प्रजाति के नहीं थे, फिर भी वे वहां बस एक साथ बैठे थे, आपस में लड़ नहीं रहे थे। इसके बजाय उन्होंने अपनी सारी शत्रुता उसके प्रति निर्देशित की, इसलिए एकमात्र स्पष्टीकरण यह था कि उन्हें किसी ने गुलाम बना लिया था। जिन हाओ के पास यह क्षमता नहीं थी, केवल तियान लैंग राजवंश के शिष्य ही इन राक्षस जानवरों को गुलाम बना सकते थे। आप क्या जानते हैं? जिन हाओ अचानक क्रोधित हो गए और देवेश पर गरजते हुए बोले, तुम्हें कुछ नहीं पता। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझ पर लांछन लगाने की? तुम स्वयं निर्णय कर रहे हो कि क्या सही है और क्या गलत। यदि आपके पास अतिरिक्त ऊर्जा है तो आप पहले अपना ख्याल क्यों नहीं रखते? जिन हाओ ने अपने पीछे के जानवरों को इशारा करते हुए आदेश दिया, उसे मार डालो। देवेश की अभिव्यक्ति तनावपूर्ण थी। वह पांचवें क्रम के इन तीन राक्षस जानवरों को सतर्कता से देख रहा था, लेकिन तीनों जानवरों ने जिन हाओ पर हमला करने के आदेश को पूरी तरह से नजरअंदाज करते हुए देवेश पर हमला करना जारी रखा। धिक्कार है, वह छोटी सी फूहड़ जिन हाओ शाप देने के अलावा कुछ नहीं कर सके। जीमो ने इन तीन राक्षस जानवरों को उसका पीछा करने दिया था, लेकिन चूंकि उन्होंने उसकी आज्ञाओं का पालन करने से इनकार कर दिया तो उनका क्या उपयोग था? पफ। हाँ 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 हाँ। अपने सामने यह स्वांग चलता देख देवेश जोर से हंस पड़ा। जिन हाओ का रंग लाल से नीला हो गया था, जैसे उसे आग पर भूना गया हो और फिर बर्फ में जमा दिया गया हो। वह प्रतिक्रिया करने में भी शर्मिंदा था। इस शर्मनाक स्थिति के साथ देवेश के उपहास ने उसे पूरी तरह से क्रोधित कर दिया था। अपनी मुट्ठियों को इतनी जोर से पकड़ते हुए कि उनसे खून बहने लगे, उसने अपने अभी भी हंसते हुए प्रतिद्वंद्वी को शाप दिया, आगे बढ़ो, जितना चाहो हंसो, जब मैं तुम्हारे साथ काम कर लूंगा तो तुम फिर कभी नहीं हंस पाओगे। बात खत्म होने पर दो भयानक सफेद पंजे अचानक फूट पड़े, जिससे कंपकंपा देने वाली ठंड महसूस हुई और हवा की तरह तेजी से देवेश की ओर बढ़े।
ये भूत के पंजे आगे बढ़े, जिससे एक उदास रोशनी और एक ठंडी आभा पैदा हुई जो देवेश को घेर लेती है, जिससे उसकी जीवन शक्ति नष्ट हो जाती है। देवेश का चेहरा गंभीर हो गया। उसने जिनहाओ के हमलों से खुद को बचाते हुए इस क्षरण का विरोध करने के लिए अपने युवान क्यूई को तेजी से आगे बढ़ाया। उनके बीच खेती का अंतर काफी बड़ा था। Jin Hao true element boundary fifth stage पर पहुंच गए थे, जो कि क्यूई जियान जिंग से दो छोटे दायरे ऊंचे थे। हालांकि यदि कोई उनकी तुलना करता है तो उनकी व्यक्तिगत युद्ध शक्तियां लगभग समान थीं। यह अलग अलग उत्पत्ति होने का परिणाम था। Cui Jian Jing nine star sword school के एक उभरते सितारे शिष्य थे, जो एक प्रसिद्ध प्रथम श्रेणी संप्रदाय था, जबकि जिन हाओ केवल गोस्ट किंग वैली, एक द्वितीय श्रेणी संप्रदाय से थे। इस प्रकार भले ही देवेश एक प्रतिकूल स्थिति में पड़ गया, उसे कोई चिंता नहीं थी कि वह अपनी जान बचा सकता है। पिछले एक महीने में उनकी ताकत भी काफी बढ़ गई थी। के लिए एकमात्र अनिश्चित कारक पांचवें क्रम के तीन मॉन्स्टर बीस्ट थे जो टीम का इंतजार कर रहे थे। इन तीनों के पास असाधारण ताकत थी। अगर वे वास्तव में एक साथ हमला करते तो उनकी एकमात्र आशा बच निकलना होती। लेकिन इतने लंबे समय तक लड़ने के बाद देवेश को यह देखकर आश्चर्य हुआ कि तीन राक्षस जानवर केवल तमाशा देखने से संतुष्ट थे, हस्तक्षेप करने का कोई इरादा नहीं दिखा रहे थे। इस विकास ने उनके साहस को काफी हद तक बढ़ा दिया। अगले ही पल उन्होंने अनहेल्डिंग विल को सक्रिय कर दिया, जिससे उनकी खेती सीधे अलगाव और पुनर्मिलन के शिखर पर पहुंच गई। जिन हाओ निर्दयी था, हर हमला पिछले की तुलना में अधिक क्रूर था। ऐसा प्रतीत होता है कि उसने अपना सारा गुस्सा और हताशा यहाँ व्यक्त की थी, जबकि देवेश को पकड़ने के लिए जीमो के आदेशों को पूरी तरह से भूल गया था। उसने अपनी सारी शक्ति केवल इस छोटे से बच्चे के टुकड़े टुकड़े करने पर केंद्रित की। आधे कप चाय के समय के बाद बढ़त हासिल करते हुए जिन हाओ ने देवेश पर एक दर्जन से अधिक निशान छोड़ दिए थे, और हालांकि ये घातक घाव नहीं थे, उन्होंने बहुत सारा खून निकाला था। हाँ हाँ, छोटे बच्चे, आज तुम मौत से नहीं बचोगे। इस भयंकर युद्ध के बीच में जिन हाओ अपना प्रभुत्व दिखाना नहीं भूले। उन्होंने देवेश पर ताना मारते हुए उस पर ताना मारा। देवेश ने अपने दांत पीसते हुए एक जोरदार मुक्का मारा, जिससे जिन हाओ को रक्षात्मक रुख अपनाना पड़ा और वह पीछे हट गया। एक खुलापन देखकर देवेश ने अपनी दोनों हथेलियां उठाईं और उन्हें जिन हाओ की छाती की ओर धकेल दिया। दो ऊर्जा उतार चढ़ाव जिनमें जीवन की सांस समाहित प्रतीत होती थी, अचानक प्रकट हुए। इस हमले की असामान्य शक्ति और जानलेवा आभा से अवगत होकर जिन हाओ तुरंत सतर्क हो गए। जैसे ही देवेश ने अपनी बीस्ट सोल स्केल को सक्रिय किया, बाघ की दहाड़ और बैल की चिंघाड़ की आवाज आने लगी। उसकी हथेलियों से बहते हुए दो लाल सजीव आकृतियां गरज उठीं। जिन हाओ का चेहरा तुरंत पीला पड़ गया क्योंकि वह तेजी से पीछे गिर गया। इन दो राक्षस जानवरों के प्रेत का सामना करते हुए उसने अब अपने प्रतिद्वंद्वी को कम आंकने की हिम्मत नहीं की, अपनी ट्रू क्यूई को उसकी सीमा तक धकेल दिया और एक के बाद एक घातक हमले जारी किए। देवेश ने दोनों प्रेतों के साथ मिलकर हमला करते हुए मन ही मन शाप दिया। हालांकि उन्होंने बीस्ट सोल कौशल का सफलतापूर्वक प्रदर्शन किया, लेकिन यह वह नहीं था जो देवेश चाहते थे। पिछले महीने के दौरान वह इस बीस्ट सोल स्किल के अन्य उपयोग पर शोध कर रहा था और उसे उम्मीद थी कि वह यहाँ जिनहाओ को हराने के लिए इसे सफलतापूर्वक लागू कर सकता है, लेकिन हेवेंस उसे सफल होने देने के लिए तैयार नहीं था, जिससे उसे कुछ समय के लिए हार मानने के लिए मजबूर होना पड़ा।
जिन हाओ वास्तव में ट्रू एलिमेंट फिफ्थ स्टेज में माहिर थे, यहाँ तक कि दो राक्षसों के साथ एक साथ लड़ते हुए भी देवेश निर्णायक बढ़त हासिल नहीं कर सका, केवल गतिरोध पैदा करने में कामयाब रहा। थोड़े समय के बाद युआन क्यूई जिसने दो जानवर प्रेत बनाए थे, समाप्त हो गए और वे लुप्त हो गए। इस अवसर का लाभ उठाते हुए जिन हाओ तेजी से आगे बढ़ा और मुस्कुराते हुए चिल्लाया, छोटे बच्चे, तुम्हारे मरने का समय आ गया है। देवेश ने अपनी हथेलियां फिर से उठाते हुए गंभीर मुद्रा धारण की। इस परिचित कार्रवाई को देखकर जिन हाओ निराश हो गए। वह दोबारा उन दो घातक लेकिन काल्पनिक राक्षस जानवरों का सामना करने के लिए बेहद अनिच्छुक था। एक कोने में दबाव महसूस करते हुए उन्होंने अपना तुरुप का पत्ता खेलने का फैसला किया। जिन हाओ की हथेली से काली गैस फूटते ही चीखने चिल्लाने की आवाजें आने लगीं। उसके भीतर से एक चेहरे की विकृत छवि भयंकर रूप से दहाड़ रही थी, जो राक्षसी क्यूई और जानलेवा शत्रुता के मिश्रण से भरी हुई थी। द्वेष और नाराजगी से बनी यह प्रेत देवेश की ओर उड़ गई। ये दृश्य देजा वू जैसा था। जिस दिन यू चेंग कुन और देवेश दोनों उस चट्टान की चोटी से गिरे थे, उसने उसे ऐसी हरकत करते देखा था। इस हमले को सामने आते देख देवेश बिल्कुल भी नहीं डरे। वह वास्तव में जिन हाओ द्वारा इस तकनीक का सहारा लेने की प्रतीक्षा कर रहा था, यह अब तक प्रकट ही नहीं हुआ था। उसके चेहरे पर एक व्यंग्य झलक रहा था। देवेश ने अचानक हिलना बंद कर दिया। उसका पूरा मूड शांत हो गया, जैसे कि वह पूरी तरह से अनभिज्ञ था कि कोई संकट आ रहा था। अपनी हथेलियों को बाहर धकेलते हुए ऊर्जा की दो धाराएं एक में मिलती हुई दिखाई दी। कोई सफेद बाघ नहीं, कोई दिव्य बैल नहीं, कोई जानवर दहाड़ नहीं रहा, केवल एक धीमी चमकती रोशनी उभरी। एक कदम के साथ जिन हाओ ने इस प्रकाश को चकमा दे दिया और इसे अत्यधिक आसानी से टाल दिया। हालांकि अगले ही पल यह नरम रोशनी उसके पीछे पांचवें क्रम के राक्षस जानवरों में से एक के शरीर में घुस गई। हालांकि मॉन्स्टर बीस्ट ने ऐसा करते समय कोई हलचल नहीं की। सफलता। देवेश बेहद खुश था। जिन हाओ गुस्से में थे, जल्दी से बोले, तुम छोटे बच्चे चालें खेल रहे हो और मुझे, तुम्हारे पिता, जिनको डराने की कोशिश कर रहे हो। उन दो भूत प्रेत के विरुद्ध अपनी लड़ाई में बहुत कष्ट सहने के बाद जिन हाओ के दिल में अभी भी कुछ डर बना हुआ था, इसलिए जब उसने देवेश को उसी मुद्रा में देखा जो उसने पहली बार उन्हें बुलाने के लिए इस्तेमाल किया था, तो उसने अपना तुरुप का तुरही बजाने में संकोच नहीं किया। कार्ड लेकिन दूसरे पक्ष ने केवल कुछ दिखावा किया था और उन दो क्रूर जानवरों का कोई निशान नहीं दिख रहा था। वह क्रोधित कैसे नहीं हो सकता था। हालांकि जैसे ही उसकी आवाज फीकी पड़ गई, जिन हाओ का गुस्सा सदमे में बदल गया क्योंकि उसके सिर के अंदर से अचानक एक असहनीय दर्द फूट पड़ा, जिससे उसकी अभिव्यक्ति पीली पड़ गई और वह पीड़ा से छटपटाने लगा। उसकी ट्रू क्यूई का संचार अशांत हो गया क्योंकि उसके चेहरे पर भय का भाव फैल गया। वह तुरंत सदमे में देवेश की ओर देखने लगा। तुम तुम पर मेरी गोस्ट किंग सील से प्रहार किया गया था, फिर कुछ कैसे नहीं हुआ? उस पल जिन हाओ को स्पष्ट रूप से महसूस हुआ कि उनका गोस्ट किंग सील गायब हो गया है। जैसे उस दिन यू चेंग कुन को अपने गोस्ट किंग सील के खा जाने से बहुत दर्द हुआ था, वैसे ही जिन हाओ भी वर्तमान में इस प्रतिक्रिया का अनुभव कर रहा था। हाँ हाँ हाँ, ऐसा लगता है कि यह आप ही हैं जो मरने वाले हैं, देवेश कुटिलता से मुस्कुराया।
आप मेरी गोस्ट किंग सील को कैसे नष्ट कर सकते हैं? जिन हाओ का चेहरा भ्रम और भय से भर गया था। वह कैसे अनुमान लगा सकता था कि इस समय देवेश के शरीर के अंदर ओल्ड डेमन उसकी तकनीक का आनंद लेते हुए जश्न मना रहा था। एक गोस्ट किंग सील एक अवशेष शैतान आत्मा के टुकड़े से बनाई गई थी। इसे गोस्ट किंग वैली के एक शिष्य ने अपने स्वयं के ट्रू क्यूई और रक्तसार को खिलाकर विकसित किया था, जिससे दोनों के बीच एक सहजीवी बंधन बन गया। लेकिन ओल्ड डेमन के लिए यह सिर्फ एक स्वादिष्ट नाश्ता था। जब तुम अपने जूनियर भाई को पीली नदी में देखो तो जाकर उससे पूछो। मरने से पहले उन्होंने भी इसका अनुभव किया था। बात खत्म करते हुए देवेश ने यांग लिक्विड की एक बूंद अपने हाथ में ली और उसे एक खूनी लाल तलवार का आकार दे दिया। जिन हाओ के हाथों को गोस्ट किंग वैली की अनूठी गुप्त कला से तैयार किया गया था, जिसके परिणामस्वरूप उनके सफेद भूतिया पंजे लोहे की तरह कठोर हो गए थे, ताकत या तीव्रता में सामान्य ग्रेड निम्न रैंक कलाकृतियों से कम नहीं थे। इस प्रकार उससे निपटने के लिए उसके यांग लिक्विड से बना एक हथियार सबसे अच्छा विकल्प था। हालांकि जिन हाओ के पास अभी भी वापस लड़ने की ताकत थी, अपने गोस्ट किंग सील के बेवजह गायब होने के साथ उनकी मानसिक स्थिति अस्थिर हो गई थी और अब उनमें देवेश का दोबारा सामना करने का आत्मविश्वास नहीं था। उन्होंने तुरंत अस्थायी रूप से पीछे हटने का फैसला किया। उसकी रीढ़ में सिहरन दौड़ गई। समय पर प्रतिक्रिया देने में असमर्थ होने के कारण वह अचानक खून की गंध की चपेट में आ गया क्योंकि उसकी गर्दन से दर्द की लहर फूट पड़ी। जमीन पर गिरते हुए जिन हाओ ने विरोध करने के लिए सख्त संघर्ष किया क्योंकि उसकी नजर उसके सहयोगी राक्षस जानवरों में से एक पर पड़ी जो उसके साथ आया था और उसे काट रहा था। उसका दिल तुरंत ठंडा हो गया। जिन हाओ ने स्वर्ग की ओर दहाड़ते हुए कहा, जीमो, तुम विश्वासघाती कुतिया। उस पल में उसे यकीन हो गया कि जीमो ने उसे मारने का फैसला किया है। इस जीवन और मृत्यु संकट का सामना करते हुए जिन हाओ ने अचानक अपनी ताकत को सीमा तक बढ़ा दिया। अंततः पांचवें क्रम के राक्षस जानवर के दांतों से खुद को मुक्त करने में कामयाब रहे और अजीब तरह से लड़खड़ाकर अपने पैरों पर गिर पड़े। उनके घाव से खून बह रहा था जो उनके ऊपर छोड़ दिया गया था। गर्दन बमुश्किल अपने पैरों को फिर से खड़ा करने में कामयाब होने पर देवेश की तलवार से उस पर तुरंत हमला कर दिया गया। जैसे ही खूनी लाल तलवार कटी, जिन हाओ ने तुरंत उसे रोकने के लिए अपना हाथ उठाया। उसके भूत के पंजे ने अपनी अविश्वसनीय लचीलापन प्रदर्शित किया। सीधा प्रहार करने के बाद भी उसकी बाह से अलग होने के बजाय केवल गहरा घाव हुआ था। उसी समय पांचवें क्रम का मॉन्स्टर बीस्ट भी देवेश के साथ मिलकर पस्त जिन हाओ के खिलाफ हमला करने के लिए दौड़ पड़ा था। अपनी आत्मा के क्षतिग्रस्त होने और अभी अभी एक भारी आघात झेलने के कारण जिन हाओ अपनी ताकत का अधिकतम तीस प्रतिशत उपयोग कर सकता था, तो वह संभवतः देवेश के प्रतिद्वंद्वी के रूप में कैसे खड़ा हो सकता था। केवल तीस सांसों के बाद देवेश जिन हाओ के भूत के पंजे को काटने में कामयाब रहा। अपने सभी महत्वपूर्ण हाथ खोने के बाद जिन हाओ के पास अब विरोध करने की क्षमता नहीं थी। घबराहट में भाग रहा था, लेकिन उड़ने की भी ताकत नहीं होने के कारण उसे जल्द ही देवेश और पांचवें क्रम के मॉन्स्टर बीस्ट ने मार गिराया। जब जिन हाओ की मृत्यु हो गई तो अन्य दो राक्षस जानवर जो अब तक देख रहे थे उन्हें कुछ निर्देश प्राप्त हुए। वे तुरंत एक साथ भाग निकले।
देवेश लड़ाई शुरू होने से पहले से ही उनकी हरकतों से सावधान था, यह जानते हुए कि उन्हें तियान लैंग राजवंश के कृषकों ने गुलाम बना लिया था। उसने पूरी तरह से उनका सिर काटने का इरादा किया था, लेकिन वे बहुत तेजी से भाग गए थे और वह उन्हें बनाए रखने में असमर्थ थे, इसलिए उन्होंने अनिच्छा से उन्हें जाने दिया। धीरे से राहत की सांस लेते हुए देवेश ने अपने बगल में पांचवें क्रम के राक्षस जानवर की ओर देखा। उसकी झुर्रीदार भौं धीरे धीरे शांत हो रही थी, उसकी आंखों में धीरे धीरे संतुष्टि का स्पर्श दिखाई दे रहा था। यह लड़ाई उस नाइन स्टार स्वॉर्ड स्कूल के शिष्य के खिलाफ हुई लड़ाई की तुलना में काफी आसान थी। ओल्ड डेमन का अस्तित्व और इस पांचवें क्रम के मॉन्स्टर बीस्ट का दलबदल जिन हाओ के साथ इतनी आसानी से निपटने की कुंजी थी। मरने तक जिन हाओ को अभी भी समझ नहीं आया कि राक्षस जानवर जो उसके साथ आया था अचानक उस पर क्यों भड़क गया। हर चीज का मूल बीस्ट सोल कौशल था। यह विशेष उपयोग कुछ ऐसा था जिसे देवेश ने अनजाने में खोजा था। कुछ दिन पहले जब उसका सामना पांचवें क्रम के राक्षस जानवर से हुआ था, तो देवेश ने अपनी सहायता के लिए दो जानवर प्रेतों को बुलाने के लिए अपने बीस्ट सोल कौशल का प्रदर्शन करने की कोशिश की थी, लेकिन किसी अज्ञात कारण से दोनों जानवर आत्माएं एक साथ विलीन हो गईं और बदल गईं। एक चमकती रोशनी जो पांचवें क्रम के राक्षस जानवर के शरीर में प्रवेश कर गई। इसके तुरंत बाद पांचवें क्रम के इस राक्षस जानवर ने वास्तव में देवेश के आदेशों का पालन करना शुरू कर दिया। इस अनजाने खोज ने देवेश को खुश कर दिया, जिससे उन्हें यह पता लगाने में कुछ समय लगा कि यह रहस्यमय प्रभाव कैसे और क्यों आया, लेकिन उनके प्रयास ज्यादातर बेकार साबित हुए थे। उसी घटना को दोबारा न दोहरा पाने के कारण वह काफी निराश हो गया। मुख्य समस्या यह थी कि उसका सामना करने वाले राक्षस जानवरों की संख्या लगातार कम होती जा रही थी, जिससे उसके पास वस्तुतः कोई परीक्षण विषय नहीं रह गया था। एक चीज जो उन्होंने हासिल की थी वह थी इस कौशल का नामकरण। उन्होंने इस नए मार्शल कौशल को, जिसे व्हाइट टाइगर सील और डिवाइन ऑक्स सील को एक साथ मिलाकर बनाया गया था, बीस्ट स्लेव सील कहा। अब वह या तो अपनी सहायता के लिए दो भूत प्रेतों को बुला सकता था या दोनों को एक साथ जोड़कर इस नए मार्शल कौशल का निर्माण कर सकता था। जिनहाओ से लड़ते समय बीस्ट स्लेव सील ने बहुत बड़ी भूमिका निभाई। यदि लड़ाई के अंत में जिनहाओ के साधनों और ताकत के साथ पांचवें क्रम के मॉन्स्टर बीस्ट का आश्चर्यजनक हमला नहीं होता तो वह संभवतः बच जाता। यह कौशल अद्भुत था, व्हाइट टाइगर सील और डिवाइन ऑक्स सील की शक्ति की तुलना में बिल्कुल अधिक शक्तिशाली। जब उन्होंने दो पशु प्रेतों को बुलाया, हालांकि उनकी आक्रमण शक्ति असाधारण थी, उनकी समग्र युद्ध प्रभावशीलता में कुछ कमी थी। दोनों फैंटमों में से प्रत्येक की युद्ध क्षमताएं उसके सामने पांचवें क्रम के इस एकल राक्षस जानवर से थोड़ी कम थीं, बेहतर संख्या के कारण ही वे इसके खिलाफ जीत हासिल कर सके। तीस किलोमीटर दूर ध्यानमग्न जीमो ने अचानक अपनी आंखें खोलीं, उसके चेहरे पर आश्चर्य की झलक दिखाई दी, जबकि उसकी अभिव्यक्ति कुछ भ्रमित हो गई। लिंग शान जो उसके पीछे खड़ी थी, उसके चेहरे पर एक चौंका देने वाला भाव था। वह मधोशी से देवेश की दिशा की ओर देख रही थी। उसकी आंखों में दुहक और खुशी की झलक दिखाई दी, सहानुभूति और ग्लानि का एक जटिल मिश्रण।
यद्यपि जिनहाओ उनके संप्रदाय में उनके वरिष्ठ भाई थे, जब उन्होंने जी मो के अनुरोध को स्वीकार कर लिया तो इससे लेंग शान को उससे घृणा होने लगी और उसने प्रार्थना की कि वह विफल हो जाए और वहीं मर जाए, बजाय इसके कि वापस लौटकर उसके शरीर को अशुद्ध कर दे, जिससे वह उस दुःस्वप्न से बच जाए। लेकिन अब जब उसकी इच्छा पूरी हो गई थी तो उसे इस मूडी तियान लैंग राजवंश की महिला की दया पर अकेला छोड़ दिया गया था, उसका भविष्य अनिश्चितता से भर गया था। जब जिन हाओ की मृत्यु हुई तो इन दोनों महिलाओं ने अलग अलग तरीकों से इसका एहसास किया था। आपका वरिष्ठ भाई मर गया है, जीमो धीरे से खड़ा हुआ, हल्के से लेंगशान पर नजर डाली। हम अच्छा हुआ कि वह मर गया, लेंगशान ने व्यंग्य किया। हे हे, सच, इतना बेकार आदमी, मैं इससे अधिक निराश नहीं हो सकता, जीमो उपेक्षापूर्वक मुस्कुराई। कुछ ही देर बाद उसकी भौहें तन गईं और उसने सोचा, लेकिन इस व्यक्ति के पास निश्चित रूप से कुछ साधन हैं जो इतने कम समय में उसे मारने में कामयाब रहा, वह निश्चित रूप से कोई छोटा लड़का नहीं है। जैसे ही जीमो ने बात की, उसकी आंखें चमक उठीं, जैसे उसे अभी अभी कोई नया खिलौना मिला हो। उसके सुंदर चेहरे पर उत्तेजना के भाव झलक रहे थे, यहां तक कि उसकी सांसें भी थोड़ी तेज हो गई थीं। हल्के कदमों से जीमो देवेश की दिशा में आगे बढ़ने लगी। दर्जनों राक्षस जानवर उसके चारों ओर जमीन पर लेटे हुए खड़े हो गए और तेजी से उसका पीछा कर रहे थे। लिंग शान ने एक पल के लिए इधर उधर देखा और फिर चुपचाप उसके पीछे पीछे चला गया। वह जानती थी कि उसका बचना नामुमकिन है। भले ही वह किसी तरह अपने आसपास राक्षस जानवरों की भीड़ को नजरअंदाज कर सकती थी, लेकिन जीमो ने उसके शरीर में जो चीज डाली थी वह यह तय करने के लिए पर्याप्त थी कि वह जीवित थी या मर गई थी। देवेश ने खून के कण को हटा दिया जो जिन हाओ के मरने के बाद संघनित हो गया था और फिर अपने बगल में पांचवें क्रम के मॉन्स्टर बीस्ट को देखने लगा। यह चीज एक मेलवोलेंट गोल्डन शैडो तेंदुआ थी जो पतले कद और चिकनी शरीर रेखाओं वाला एक राजसी जानवर था। इसकी प्रत्येक मांसपेशी में एक विस्फोटक शक्ति छिपी हुई थी, प्रत्येक अंग तीन इंच स्टील को चीरने के लिए पर्याप्त नुकीले पंजों से सुशोभित था। देवेश को महसूस हो रहा था कि यह पांचवें क्रम का राक्षस जानवर अब तक मारे गए कुछ राक्षसों की तुलना में कहीं अधिक शक्तिशाली था। यह संभवतः मध्य चरण का पांचवां क्रम का जानवर था, पांचवें या छठे चरण के ट्रू एलिमेंट बाउंड्री कल्टीवेटर के बराबर। ऐसा कहने के बाद एक वास्तविक लड़ाई में यह ट्रू एलिमेंट बाउंड्री के पांचवें या छठे चरण के कल्टीवेटर के लिए मुकाबला नहीं होगा। ट्रू एलिमेंट बाउंड्री के दूसरे या तीसरे चरण में कोई व्यक्ति इसे मारने के लिए पर्याप्त होगा। हालांकि देवेश के लिए जो बात थोड़ी हैरान करने वाली थी वह इसकी ताकत नहीं थी, बल्कि इसकी वर्तमान स्थिति थी। उन्हें हमेशा यह एहसास होता था कि यह पूरी तरह से उनके नियंत्रण में नहीं है। यह भावना बहुत ही निराशाजनक थी और बीस्ट स्लेव सील के प्रभाव के तहत यह असंभव होना चाहिए। हालांकि इस समय यह द्वेषपूर्ण गोल्डन शैडो तेंदुआ बेचैन था, लगातार अपना सिर और पूंछ हिला रहा था, बार बार गुर्रा रहा था। कुछ गलत था। एक पल के लिए विचार करते हुए देवेश ने अनुमान लगाना शुरू कर दिया कि तियान लैंग राजवंश के कृषकों द्वारा इन राक्षस जानवरों को गुलाम बनाने के लिए जिस पद्धति का इस्तेमाल किया गया था वह किसी तरह उनके अपने जानवर स्लेव सील के साथ संघर्ष में थी। उसके पास चलते हुए गोल्डन शैडो तेंदुए को शांत करने की कोशिश करते हुए देवेश ने उसके माथे पर अपना हाथ रखा, अपनी युवान क्यूई को उसके शरीर में इंजेक्ट किया और किसी भी असामान्यता के लिए उसकी जांच की।
अपने युवान क्यूई को पांच या छह बार प्रसारित करने के बाद देवेश को अंततः कुछ अजीब मिला। मेलवोलेंट गोल्डन शैडो तेंदुए की खोपड़ी के अंदर कुछ ऐसा था जिससे एक अलग जीवन सार झलक रहा था। देवेश का चेहरा गंभीर हो गया जब उसने मेलवोलेंट गोल्डन शैडो तेंदुए को घूर कर देखा। उसे लगा कि यह और अधिक असहज हो गया है। अब वह पूरी तरह से जानता है कि यह दूसरा जीवन रूप और उसका बीस्ट स्लेव सील नियंत्रण के लिए लड़ रहे थे। जब दो बाघ लड़ते थे तो दोनों को चोटें आती थीं और इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि उनमें से कौन जीतता था। अंततः जिसे चोट लगती थी वह मेलवोलेंट गोल्डन शैडो तेंदुआ था। परेशान होकर देवेश ने अपने युवान क्यूई के आउटपुट को बढ़ा दिया, जबकि इसके द्वारा तय किए गए पथ को सावधानीपूर्वक नियंत्रित किया, क्योंकि विदेशी जीवन रूप मेलवोलेंट गोल्डन शैडो लेपर्ड के बीस्ट कोर के निकट था। एक बार जब इसका बीस्ट कोर क्षतिग्रस्त हो गया तो यह निश्चित रूप से मर जाएगा। मेलवोलेंट गोल्डन शैडो लेपर्ड के युवान क्यूई के अनुकूल होने के बाद ही देवेश ने इंजेक्शन की मात्रा को और बढ़ाने का साहस किया। इस प्रक्रिया को तीन या चार बार दोहराने के बाद तेंदुए के सिर के अंदर की चीज आखिरकार इसे सहन करने में असमर्थ हो गई और भागने के लिए बेताब होकर तेजी से बाहर निकल गई। इस बात से अवगत होकर देवेश ने अपना ध्यान इस पर कब्जा करने पर केंद्रित किया ताकि वह यह पता लगा सके कि तियान लैंग राजवंश के कृषक इन राक्षस जानवरों को गुलाम बनाने के लिए किस पद्धति का उपयोग कर रहे थे। लगभग दस सांसों के बाद मेलवोलेंट गोल्डन शैडो तेंदुए के माथे से लगभग तीन सेंटीमीटर का कीट निकला। देवेश ने तुरंत प्रतिक्रिया की, आगे बढ़कर उसे अपने हाथ में पकड़ लिया। जल्दी से इसकी जांच करने पर उसने देखा कि यह कीट कुछ कुछ सेंटीपीड और जोंक के बीच के मिश्रण जैसा था, लेकिन इससे पहले कि वह कुछ और समझ पाता, कीट उसकी उंगली के साथ उसके शरीर में घुस गया। देवेश का चेहरा उतर गया और वह तेजी से अपनी युवान क्यूई चलाने लगा। तुरंत कीट को उसके असली यांग युवान क्यूई में लपेट दिया गया और उसके शिरोबिंदु में कैद कर दिया गया। अपनी भौहें सिकोड़ते हुए देवेश उसे बेरहमी से मारने के बजाय रुक गया। वह महसूस कर सकता था कि यह कीट उसके सच्चे यांग युवान क्यूई से बहुत डरता था। आखिरकार यदि ऐसा नहीं होता तो यह मेलवोलेंट गोल्डन शैडो लेपर्ड से पहले ही भाग नहीं गया होता जब उसने अपनी युवान क्यूई को इसमें इंजेक्ट किया था। चूंकि उसका सच्चा यांग युवान क्यूई इस पर लगाम लगा सकता था, स्वाभाविक रूप से उसे चिंता करने की कोई बात नहीं थी। हिडन आइलैंड पर अपने समय को याद करते हुए स्वर्ग भक्षण करने वाला कीट भी उसके शरीर में घुस गया था, लेकिन यह उस कीट की तुलना में अत्यधिक मजबूत था जिसका वह अब सामना कर रहा था। ध्यान से जांच करने पर देवेश को अपने शिरोबिंदु में कीट कांपते हुए महसूस हुआ। वह तुच्छ व्यवहार करने की हिम्मत नहीं कर रहा था, यहाँ तक कि उस चूहे से भी ज्यादा भयभीत था जिसने एक बिल्ली को देखा था। इस कीड़े से एक प्रकार की अकथनीय ऊर्जा भी निकल रही थी। यह बहुत हल्का था और यदि उसने इसकी सावधानीपूर्वक जांच नहीं की होती तो उसे यह आसानी से नहीं मिल पाता। बूढ़े दानव, इस बग को देखो, इसमें कुछ अजीब है। देवेश ने भौहें सिकोड़ लीं। बूढ़ा दानव तुरंत सोल ब्रेकर अवल में कूद गया और उस स्थान पर चला गया जहां देवेश ने इस कीट को कैद किया था और निष्कर्ष निकालने से पहले इसकी जांच करने में काफी समय बिताया। युवा मास्टर, इस कीट में दिव्य भावना का एक धागा है जो इसे तियान लैंग राजवंश में से एक से जोड़ता है। खेती करने वाले ईश्वरीय अनुभूति का एक धागा। देवेश ने भौहें सिकोड़ी, क्या वे सभी केवल ट्रू एलिमेंट सीमा पर नहीं हैं?
उनमें से किसी को भी अभी तक अपनी दिव्य भावना विकसित नहीं करनी चाहिए थी, तो उन्होंने इसे कैसे पूरा किया? बूढ़े दानव ने हंसते हुए कहा, युवा मास्टर, क्या आप भूल गए हैं? आपके इस बूढ़े नौकर पर दैवीय भावना की किरण अंकित है, लेकिन आप भी उनके जैसे ही हैं, अभी तक अपनी दिव्य भावना विकसित करने में असमर्थ हैं। देवेश को अचानक ज्ञान हुआ, तुम्हारा क्या मतलब है, किसी ने उनकी मदद की? बूढ़े दानव ने कहा, हाँ, पुराने नौकर को संदेह है कि उनके संप्रदाय में उनके गुरु ने उन्हें इन कीड़ों की आत्माओं में दिव्य भावना का एक धागा डालने में मदद की ताकि वे उन्हें इच्छानुसार नियंत्रित कर सकें। वे इन कीड़ों को नियंत्रित करते हैं, जबकि ये कीड़े राक्षस जानवरों में घुस जाते हैं, जिससे वे उन्हें गुलाम बना लेते हैं। देवेश की आंखें चमक उठीं, उसके मन पर छाया सारा बोझ एकाएक उठ गया। कुछ दिन पहले चेन जू शू ने देवेश को बताया था कि तियान लैंग राजवंश के प्रत्येक किसान ने सैकड़ों राक्षस जानवरों को गुलाम बना लिया था। तब से उसे हमेशा आश्चर्य होता था कि ये कुछ लोग इतने सारे राक्षस जानवरों को कैसे नियंत्रित कर सकते हैं। लेकिन अब सब कुछ स्पष्ट था, वे राक्षस जानवरों को नियंत्रित नहीं कर रहे थे, इसके बजाय उन्होंने इन अजीब कीड़ों को नियंत्रित किया और ये कीड़े राक्षस जानवरों के कार्यों को निर्देशित कर सकते थे। यहाँ तक सोचते हुए देवेश जल्दी से उस स्थान पर पहुंचे जहां जिन हाओ की मृत्यु हो गई थी, धूल छानी और निश्चित रूप से, जैसा कि उन्हें संदेह था, अवशेषों के अंदर एक और लगभग समान कीट दबा हुआ था। उसे अपने हाथ से पकड़कर अपने शरीर में घुसाने की अनुमति देते हुए देवेश ने ओल्ड डेमन को इसकी जांच करने का आदेश दिया और कुछ ही समय बाद पुष्टि की कि इस कीड़े में भी दिव्य भावना का एक धागा अंतर्निहित था। पता चला कि जिनहाओ तियान लैंग राजवंश के कृषकों के साथ काम नहीं कर रहे थे। देवेश ने बुदबुदाया। संभवतः उसके शरीर के अंदर इस कीड़े के कारण उसे तियान लैंग राजवंश के कृषकों के साथ सांठगांठ करने के लिए मजबूर होना पड़ा। इससे यह भी पता चला कि उनके साथ आए तीन राक्षस जानवरों ने उनके आदेशों का पालन क्यों नहीं किया। उन्हें शायद लगा कि जिन हाओ की स्थिति उनके बराबर थी। यह थोड़ा दुखद था, लेकिन संभावना यही थी। जीमो, वही नाम था जिन हाओ ने चिल्लाया। क्या तियान लैंग राजवंश का किसान उसे नियंत्रित कर रहा था जिसे जीमो कहा जाता था? जैसे ही देवेश ने विचार किया, उसके मन में एक कुटिल विचार आया और उसके चेहरे पर एक कुटिल मुस्कान उभर आई। उसने तुरंत पूछा, बूढ़े दानव, अगर मैं अपने सच्चे यांग युआन क्यूई के साथ इन कीड़ों को भस्म कर दूं तो क्या इससे उस तियान लैंग राजवंश के कृषक को नुकसान होगा? निश्चित रूप से। हालांकि आप इन कीड़ों से जुड़े दैवीय ज्ञान के केवल दो धागों को नष्ट कर रहे होंगे, अगर वह अचानक पकड़ी गई तो उसे निश्चित रूप से नुकसान होगा। हे हे, देवेश हंसने से खुद को नहीं रोक सका क्योंकि उसने तुरंत कई अलग अलग साजिशों के बारे में सोचा जिनका उपयोग वह इसका फायदा उठाने के लिए कर सकता था। हालांकि ओल्ड डेमन ने अचानक टोकते हुए कहा, यंग मास्टर, ओल्ड सर्वेंट के पास एक दिलचस्प प्रस्ताव है। हे हे हे। ओह, तो चलिए इसे सुनते हैं। ओल्ड डेमन की बकझक से देवेश को पता चल गया कि उसका यह विचार निश्चय ही उससे भी अधिक कुटिल है।
जीमो अपनी मॉन्स्टर बीस्ट आर्मी को उस स्थान पर ले गई जहां जिन हाओ की मृत्यु हुई थी और जल्दी से धूल के ढेर को छानना शुरू कर दिया। हालांकि काफी समय खोजने के बाद भी वह अपनी आत्मा को नियंत्रित करने वाले कीट को खोजने में असमर्थ रही और उसकी अभिव्यक्ति दूसरे क्षण ठंडी हो गई। तियान लैंग राजवंश के कृषकों के पास प्रत्येक आत्मा को नियंत्रित करने वाला कीट अत्यंत मूल्यवान था, इसलिए नहीं कि वह कीट स्वयं मूल्यवान था, बल्कि इसलिए कि प्रत्येक के साथ दिव्य भावना का एक धागा जुड़ा हुआ था। यह एक गंभीर मामला था। एक बार जब कोई कीट किसी शत्रु के हाथ में पड़ गया जिसने उन्हें नष्ट कर दिया, तो इससे दिव्य भावना से जुड़ी आत्मा को नुकसान होना तय था। यदि ऐसा भीषण युद्ध के बीच में हुआ तो इसमें कोई संदेह नहीं कि करारी हार होगी और यहाँ तक कि उनका जीवन बचाना भी संदिग्ध था। इसलिए जब भी उसके नियंत्रित राक्षस जानवरों में से एक की मृत्यु हो जाती है, जीमो उस स्थान पर भाग जाता है जहां वह गिरा हुआ था और अपनी आत्मा को नियंत्रित करने वाले कीट को ठीक कर लेता था। लेकिन इस बार वह इसे ढूंढ नहीं पाई। जीमो की अभिव्यक्ति में बदलावों से वाकिफ उसके पीछे लिंगशान बार बार उपहास करने से खुद को रोक नहीं सका। उसके चेहरे पर खुशी की झलक फैल गई। जीमो ने अपनी आंखें बंद करने और आसपास के वातावरण को ध्यान से देखने से पहले एक क्षण के लिए मुंह बनाया। हालांकि उसने अभी तक अपनी आत्मा की खेती नहीं की थी और एक बड़े क्षेत्र की खोज नहीं कर सकी थी, दिव्य संवेदना का धागा आखिरकार उसका अपना था, इसलिए एक निश्चित सीमा के भीतर वह अभी भी इसे महसूस कर सकती थी। थोड़ी खोजबीन के बाद जीमो के ग्लैमरस चेहरे पर एक आश्चर्यचकित भाव सामने आया। तेजी से मुड़कर जंगल में एक खास जगह को घूरते हुए उसकी सुंदर स्पष्ट आंखों से एक अजीब सी रोशनी निकल रही थी। कई दसियों राक्षस जानवर तेजी से फैल गए और उस स्थान को घेरना शुरू कर दिया जिसकी ओर जीमो देख रहा था। लिंग शान स्तब्ध रह गई। उसे जीमो की हरकतों और आचरण से तुरंत समझ आ गया कि वह जिस स्थिति की उम्मीद कर रही थी वह टलने वाली नहीं थी। वह जीमो से नफरत करती थी, नफरत करती थी कि उसने जिनहाओ को अपनी पवित्रता का वादा किया था और उससे भी ज्यादा नफरत थी कि उसने पहले भी अपने शरीर को अपवित्र किया था। तो अब जब लिंग शान ने सोचा कि जीमो को इस बार एक बड़ा नुकसान उठाना पड़ेगा, तो वह कुछ खुशी महसूस करने से खुद को रोक नहीं सकी। गुप्त रूप से इस अच्छे शो को देखने का इंतजार कर रही थी, लेकिन उसने स्थिति की वर्तमान दिशा में विकास की उम्मीद नहीं की थी। क्या जिन हाओ को मारने वाला गुरु इधर उधर फंसा हुआ था? क्या यह स्वयं को जाल में फेंकने जैसा नहीं था? सरसराहट पत्तों के हिलते ही जंगल से तेज आवाज आई और फिर लिंग शान की नजर एक आकृति पर पड़ी जो तेजी से बाहर आ रही थी। जीमो ने हल्के से अपने हाथ से इशारा किया और कई राक्षस जानवर तुरंत भागने वाली आकृति की ओर दौड़ पड़े। वह बुरी तरह मुस्कुराती हुई खिलखिलाती हुई चिल्लाई, भागने की कोशिश मत करो, तुम बच नहीं सकते। आपके शरीर के अंदर मेरे आत्मा को नियंत्रित करने वाले कीट के साथ भले ही आप पृथ्वी के छोर तक भाग जाएं, फिर भी आपको मेरे पास वापस आना होगा और मेरा गुलाम बनना होगा जब तक कि आप पीड़ा का अर्थ नहीं सीखना चाहते। मल, मैं जानता था कि वह कीट अजीब था।
जंगल से शाप देने की तीव्र ध्वनि गूंज उठी। गाली जितनी अधिक सुनाई देती थी, जीमो के चेहरे पर गर्व का भाव उतना ही अधिक हो जाता था, वह हंसते हुए लगभग ज़मीन पर गिर जाता था। उसके पीछे लिंग शान ने चुपचाप आह भरी, क्योंकि उसके दिल में जो छोटी सी आशा थी वह तुरंत फूट गई। अंत में जिस व्यक्ति ने जिनहाओ को मार डाला वह भी अब आत्मा को नियंत्रित करने वाले कीट के नियंत्रण में था। क्या वह किसी प्रकार का मूर्ख या मूर्ख था? जंगल में छिपे व्यक्ति ने वास्तव में भागने की कोशिश करना बंद कर दिया और तेज़ी से राक्षसी जानवरों के झुंड से घिर गया और तुरंत कैदी बन गया। केवल एक क्षण बाद उन्होंने उसे बाहर जाने और खुद को जीमो के सामने पेश करने के लिए मजबूर किया। जब उसने इस व्यक्ति का चेहरा देखा तो लिंग शान खुद को कांपने से नहीं रोक सकी और उसकी आँखों में सदमे के भाव झलक रहे थे। जिन हाओ ने देवेश को पहचान लिया था तो लिंग शान कैसे नहीं पहचान सकते थे? लेकिन ऐसा इसलिए था क्योंकि उसने उसे पहचान लिया था, जिससे लिंग शान को बहुत झटका लगा। जैसे ही उसने देवेश की ओर देखा, उसके विचार तेज़ी से घूमने लगे और अपने विकल्पों पर विचार करने लगे। आगे बढ़ते हुए देवेश के चेहरे पर अनिच्छा और बेबसी के भाव झलक रहे थे। आखिरकार जीमो और लिंग शान से लगभग सौ मीटर की दूरी पर खड़े होकर उसने एक अजीब सी मुस्कान बिखेरी और पूछा, लड़की, यह शापित कीट क्या है? यह मेरे तियान लैंग राजवंश का विशिष्ट रूप से उत्पन्न आत्मा को नियंत्रित करने वाला कीट है। जब तक यह तुम्हारे अंदर रहेगा, तुम मेरे गुलाम हो। जीमो ने धैर्यपूर्वक समझाया और देवेश की ओर देखा। जब उसे पता चला कि वह सिर्फ़ एक किशोर था तो उसका सुंदर चेहरा आश्चर्य से भर गया और उसे आश्चर्य हुआ कि जिस व्यक्ति ने इतनी आसानी से जिनहाओ को मार डाला था वह इतना छोटा कैसे हो सकता है। हाँ हाँ लानत है, मुझे कभी भी जिनहाओ के अवशेषों को खोजने की जहमत नहीं उठानी चाहिए थी। देवेश ने गहरी आह भरी और उसके चेहरे पर दर्द और दुख के भाव आ गए और तुरंत मुस्कुराया, लड़की, अब जब मैं तुम्हारा नौकर हूँ तो तुम कैसे चाहती हो कि मैं तुम्हारी सेवा करूँ? क्या मुझे रात में तुम्हारा बिस्तर गर्म करने में मदद करनी चाहिए? जीमो आकर्षक ढंग से मुस्कुराया, उसका चेहरा असीम आकर्षण से भर गया। आप कोशिश कर सकते हैं, लेकिन मुझे संदेह है कि आप मुझे संतुष्ट कर पाएँगे। दूसरे पक्ष के इतना बेलगाम होने के कारण देवेश की आँखें टेढ़ी हो गईं। जैसे ही उसने यह देखा, जीमो को स्पष्ट रूप से उसकी परेशानी में कुछ आनंद आया, उसकी मुस्कान अचानक और भी उज्जवल हो गई। अगर मैं आपको कुछ उपयोगी जानकारी बताऊँ तो क्या आप मुझे जाने दे सकते हैं? लिंग शान ने अचानक हस्तक्षेप किया, उसकी चमकदार आँखें देवेश को घूरते हुए बोल रही थीं। उपयोगी जानकारी जीमो की दिलचस्पी बढ़ी। यह उसके बारे में है, देवेश की ओर इशारा करते हुए लिंग शान का चेहरा भावहीन रहा। देवेश जो अब तक आराम से दिख रहा था, अचानक कठोर हो गया और उसने चुपचाप अपनी युवान क्यूई को धक्का दे दिया। हालाँकि उन्हें नहीं पता था कि यह गोस्ट किंग वैली महिला शिष्या क्या कहेगी, लेकिन उन्हें यकीन था कि इससे उनके लिए कोई फ़ायदा नहीं होगा। राक्षसी जानवरों से घिरे हुए यदि उसके लिए बचना आवश्यक हो जाता तो वह केवल अपने ज्वलंत यान विंग्स पर भरोसा कर सकता था। पहले मुझसे वादा करो, लिंग शान ने मोलभाव करना जारी रखा। मैं तुम्हें मुक्त नहीं कर सकता, जीमो ने धीरे से अपना सिर हिलाया जबकि लिंग शान की अभिव्यक्ति अपरिवर्तित रही, चुपचाप उसके जारी रहने का इंतज़ार कर रही थी। आखिरकार उसे वास्तव में यहाँ अपनी आज़ादी हासिल करने की उम्मीद नहीं थी। हालाँकि मैं आपके साथ बेहतर व्यवहार कर सकता हूँ, कम से कम अब आपका फ़ायदा नहीं उठाऊँगा।
याद रखें कि आपने अभी क्या वादा किया था, या अगर मुझे आपके साथ मरना भी पड़ा तो भी मुझे ऐसा अपमान दोबारा नहीं सहना पड़ेगा। अपना उद्देश्य पूरा करने के बाद लेंग शान ने फिर से देवेश की ओर इशारा किया। इस व्यक्ति की गुप्त कला एक शुद्ध यांग तकनीक है। लेंग शान ने पहले एक बार देवेश के साथ लड़ाई की थी, इसलिए स्वाभाविक रूप से वह उसकी युआन क्यूई की संपत्ति को जानती थी, और यह संपत्ति वास्तव में उन आत्मा को नियंत्रित करने वाले कीड़ों की दास्ता थी। इसलिए जब लेंग शान ने पहली बार देवेश को पहचाना तो उसे यकीन हो गया कि वह उन कीड़ों के प्रभाव में नहीं था, बल्कि वह दिखावा कर रहा था कि वह किसी तरह की योजना को हासिल करने के लिए ऐसा कर रहा था। लेंग शान को लगा कि अपनी मौजूदा ताकत के साथ देवेश जी मो को मारने में सक्षम नहीं होगा, खासकर यह देखते हुए कि वह दर्जनों राक्षसी जानवरों से घिरा हुआ था। जैसे ही उसने हमला करने का फैसला किया, वह मर जाएगा। अगर वह मर गया तो कुछ भी नहीं बदलेगा, लेकिन अगर उसने पहले इस साजिश का खुलासा किया तो उसे अपने लिए कुछ लाभ हासिल करने का मौका मिलेगा। इसलिए एक पल की झिझक के बाद लेंग शान ने जी मो को इसके बारे में बताने का फैसला किया। आगे क्या हुआ यह उसकी चिंता नहीं थी, उसे केवल अपनी स्थिति सुधारने की चिंता थी। जीमो की मुस्कान तुरंत कठोर हो गई, वह तेजी से घूमी और देवेश को घूरने लगी, उसकी आंखों में जानलेवा इरादा भर गया। जैसे ही उसने अपना सिर घुमाया, देवेश ने निर्णायक रूप से आत्मा को नियंत्रित करने वाले कीट को अपने शरीर से बाहर निकाल दिया और मुस्कुराते हुए उसे अपने हाथों में दबा लिया। मुझे पता है कि इस कीट के साथ आपकी दिव्य भावना का एक धागा जुड़ा हुआ है, इसलिए यदि आप ऐसा नहीं करते हैं, कष्ट सहना चाहते हैं, बेहतर होगा कि आप आज्ञाकारी बने, नहीं तो मैं इसे तुरंत राख में मिला दूंगा। जीमो की अभिव्यक्ति डूब गई, उसका सुंदर चेहरा पीला पड़ गया। देवेश ने बार बार व्यंग्य किया, उसका आचरण अब अविश्वसनीय रूप से शांत हो गया। लेंग शान पूरी स्थिति के प्रति उदासीन, भावहीन रहे। एक पल के बाद जीमो अचानक मुस्कुराया, आपको इसे तब जला देना चाहिए था जब मैं अभी भी तैयार नहीं था, ताकि आप जितना संभव हो सके उतना अधिक नुकसान उठा सकें। शायद अगर आप ऐसा करते तो बच सकते थे, लेकिन इसके बजाय आपने एक बड़ी गलती की और मुझे ब्लैकमेल करने की कोशिश की। ओह, कृपया समझाइए। देवेश ने अपनी शांत अभिव्यक्ति फिर से शुरू करने से पहले अपनी भौहें ऊपर उठाईं। जीमो ने ठंडे स्वर में उत्तर दिया, ऐसा लगता है कि आप जानते हैं कि मेरी दिव्य भावना का एक धागा उन कीड़ों से जुड़ा हुआ है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि मैं उस धागे को वापस ले सकता हूँ? जैसे ही वह बोल रही थी, जीमो के विचार कौंध गए, तुरंत आत्मा को नियंत्रित करने वाले कीट से जुड़े दिव्य ज्ञान के उस धागे को वापस अपने पास ले आए। हालांकि देवेश न केवल डरा हुआ दिखाई दिया, बल्कि हंसने लगा। उसकी आवाज बड़ी और बड़ी होती गई, अंतः गड़गड़ाहट की तरह बाहर निकली। उसकी उन्मत्त और अनैतिक हंसी को सुनकर जीमो को लगा कि कुछ बहुत गलत है। यह छोटा बच्चा बहुत शांत था, या शायद वह पहले से ही पागल हो गया था, लेकिन उसकी अहंकारी और तिरस्कारपूर्ण अभिव्यक्ति को देखते हुए उसने स्पष्ट रूप से पागलपन का कोई संकेत नहीं दिखाया। यदि यह कोई और होता तो जीमो अभी भी उन्हें अपनी सेवा करने के लिए मजबूर करने में रुचि रखती। दुर्भाग्य से चूंकि इस बच्चे की गुप्त कला ने यांग युआन क्यूई को विकसित किया था, उसके लिए उसे नियंत्रित करने का दस हजार में से एक भी मौका नहीं था। इसलिए जीमो का चेहरा जानलेवा इरादे से भर गया जब उसने अपने राक्षसी जानवरों को वध करने का आदेश देने के इरादे से अपना हाथ उठाया।
उसे उस पल देवेश ने हंसना बंद कर दिया और जीमो को घूरते हुए कहा, तुम मुझे मारना चाहते हो। आह, जीमो अचानक चिल्लाई और अपना सिर पकड़ लिया, जबकि उसका कोमल शरीर बुरी तरह कांपने लगा। इस अचानक परिवर्तन ने लेंग शान को चौंका दिया और वह पूरी तरह से जड़ हो गई। उसके चेहरे पर सदमे की एक झलक फैल गई जब उसने जीमो को पीड़ा में तड़पते हुए देखा। अंततः उसका ध्यान देवेश की ओर गया और उसे अभी भी पहले की तरह शांत और उदासीन देखा। पूरे दृश्य ने उसे ऐसा महसूस कराया जैसे वह सपना देख रही हो। क्या हुआ? उन दोनों के बीच अभी अभी आखिर क्या हुआ? लेंग शान ने उन दोनों को किसी भी तरह से लड़ते हुए नहीं देखा। इसके बजाय वह बस हंसा और जीमो अचानक दर्द में गिर गया। आह, जीमो के नाटकीय परिवर्तन ने उसके राक्षसी जानवरों के बीच प्रतिक्रिया पैदा कर दी। उनमें से कुछ ने तो अपने नुकीले दांत भी दिखा दिए और वे देवेश की ओर गुर्राने लगे, कदम दर कदम उसके पास आ रहे थे। अपने राक्षस जानवरों को वापस गिरने का आदेश दो, अन्यथा मैं तुम्हारी आत्मा को कुचल दूंगा और तुम्हें बेवकूफ बना दूंगा, देवेश ने धमकी दी। एक दर्द के तहत जो महसूस हुआ कि उसकी आत्मा को चीर दिया जा रहा था, जीमो ने अपने जानवरों को पीछे हटने का आदेश देने में संकोच नहीं किया। उसके सभी राक्षसी जानवरों ने जीमो पर नजर डाली और एक परिधि बनाने से पहले एक हजार मीटर तक फैलते हुए तितर-बितर होने से पहले अपनी शत्रुता वापस ले ली। विवेकी पसंद देवेश ने व्यंग्य करते हुए आगे बढ़कर जीमो के बाल पकड़ लिए और उसे ऊपर उठा दिया। इस तरह के हिंसक क्रूर रवैये ने लेंग शान को ठंडा कर दिया और वह अनजाने में कुछ कदम पीछे हट गई। वहीं रुको, उससे निपट लेने के बाद मैं तुमसे निपट लूंगा, देवेश ने उसे घूर कर देखा, जिससे लेंगशान ने उसके डर से भयभीत होकर तुरंत चलना बंद कर दिया। आधे साल से थोड़ा अधिक समय पहले जब उसने और उसके वरिष्ठ भाइयों ने इस हाई हेवन पवेलियन शिष्य को घेर लिया था, तो वह पृथक्करण और पुनर्मिलन सीमा तीसरे चरण में केवल एक कमजोर व्यक्ति था। उस समय वह केवल घबरा सकता था और पिटे हुए कुत्ते की तरह भाग सकता था। लेकिन अब जब वे इतने कम समय के बाद फिर से मिले थे, तो वह आसानी से तियान लैंग राजवंश की इस सांप महिला जीमो को हरा और पकड़ सकता था। लेंग शान अच्छी तरह से जानता था कि जीमो कितना घमंडी और घमंडी था। अपनी आत्मा को नियंत्रित करने वाले कीड़ों के साथ वह कई राक्षस जानवरों और कृषकों को गुलाम बना सकती थी। इस अलग थलग दुनिया के अंदर उसकी युद्ध शक्ति चरम सीमा से परे थी, तो ऐसा व्यक्ति आधे कप से भी कम चाय के समय के भीतर अब इस छोटे लड़के देवेश की पूरी दया पर कैसे निर्भर हो सकता है? यह सोचकर कि कैसे उसने कुछ मामूली लाभों के बदले में इस राक्षस को बेचने की कोशिश की थी, लेंगशान लगभग आतंक में गिर गई। स्थिति बहुत तेजी से बदल गई थी। जीमो की चीखें धीरे धीरे बंद हो गईं। सुगंधित पसीने से लथपथ उसके पूरी तरह से भीगे हुए कपड़े उसके शरीर से चिपके हुए थे, जिससे उसका सुंदर शरीर देवेश के सामने पूरी तरह से उजागर हो रहा था। धीरे धीरे अपना सिर देवेश की ओर घुमाते हुए जब उसने देवेश की ओर देखा तो उसके चेहरे पर एक जिद और नाराजगी भर गई। उसकी आंखों से एक स्पष्ट नफरत और हत्या का इरादा झलक रहा था।
ऐसा लगता है तुम्हें अब भी समझ नहीं आया कि तुम्हारा मालिक कौन है। देवेश ने उसके चेहरे पर थप्पड़ मारा और उसे वापस जमीन पर गिरा दिया। जीमो की चीख की आवाज फिर से फूट पड़ी और इस बार यह और भी अधिक दयनीय थी। दर्द से कराहती हुई जीमो जमीन पर लौटती रही, मानो वह दुनिया की सबसे असहनीय यातना का अनुभव कर रही हो। उसके रोने की आवाज लिंग शान के कानों में भर रही थी, जिससे वह अनजाने में कांपने लगी। नहीं, अब और नहीं, कृपया, मैं आपसे विनती करता हूं, रुकें। जीमो ने किसी तरह खुद को देवेश के सामने खींचने के लिए संघर्ष किया, आगे बढ़कर उसके टखने को पकड़ लिया। इतना कसकर पकड़ने से उसका हाथ सफेद हो गया। उसके बाल बिखरे हुए थे और उसका चेहरा पसीने से लथपथ था। उसने विनम्र अभिव्यक्ति दिखाने की सख्त कोशिश करते हुए उसकी ओर देखा। कांपते हुए उसने विनती की, मैं आपकी बात मानूंगी, आप जो चाहें मैं करूंगी, बस कृपया इसे बनाओ रुकना। देवेश नीचे बैठ गया और इत्मीनान से उसकी ओर देखने लगा और पूछा, क्या तुम सच में मेरी बात मानने को तैयार हो? जीमो ने तुरंत सिर हिलाया। अपनी आत्मा को प्रताड़ित करने के कारण उसे जो दर्द हो रहा था उससे ऐसा लग रहा था कि मौत जीवन से बेहतर है, लेकिन वह विरोध करने में असमर्थ थी। ऐसी यातना का विरोध करना किसी के लिए भी असंभव था। इसका उसकी इच्छा या दृढ़ संकल्प से कोई लेना देना नहीं था। बात बस इतनी थी कि देवेश बहुत क्रूर था। तुम कसम खाते हो कि बाद में मेरी अवज्ञा न करोगे? देवेश ने अपना हाथ बढ़ाया और उसकी ठुड्डी ऊपर उठाई। उसकी आंखें दुर्भावना से उसकी आंखों में घूर रही थीं। जीमो ने अपने आंसुओं से सने चेहरे पर सख्त मुस्कान बिखेरते हुए कहा, मैं आपकी अवज्ञा न करने की कसम खाता हूं। देवेश ने बुरी तरह से मुस्कुराते हुए अपनी एक उंगली बढ़ाई, धीरे से उसे जीमो के छोटे से लाल मुंह में डाला और उसकी मीठी जीभ को उकसाते हुए चारों ओर जांच की। जीमो ने उसे चौड़ी आंखों से देखा, लेकिन जरा सा भी असंतोष प्रकट करने की हिम्मत नहीं की। उसने तुरंत अपनी अभिव्यक्ति को ठीक किया और फिर आज्ञाकारी रूप से देवेश की उंगली को स्वीकार करने के लिए अपनी सांप जैसी जीभ का उपयोग किया। उसे जोश से चाटा और चूसा। उसका कौशल उत्कृष्ट था, अन्यथा उसके लिए यह असंभव होता कि वह लेंगशान को चिढ़ाते हुए खुद पर नियंत्रण खो दे। अपनी जीभ को उसकी उंगली के चारों ओर घुमाते हुए, कभी कसकर कभी ढीला, उसे उत्तेजना से भीगने में केवल एक पल लगा। उसकी सांसें उखड़ने लगीं क्योंकि उसने बिल्कुल सही समय पर मोहक कराह निकाली। लेंग शान ने तुरंत अपना सिर घुमाया और मन ही मन शाप दिया, बेशर्म। देवेश ने उसकी ओर देखा और व्यंग किया। जीमो के मुंह से अपनी उंगली वापस खींच ली और उसके गालों पर बेरहमी से चुटकी काटने से पहले उसे उसके कपड़ों पर पोंछ दिया, जिससे उसकी आंखों में फिर से आंसू आ गए और उसने उसे घूरते हुए एक अजीब नजर डाली। मुझे पता है कि आप केवल अभिनय कर रहे हैं, लेकिन आपकी अभिव्यक्ति अभी भी अच्छी है, देवेश ने उसका मजाक उड़ाना जारी रखा। जीमो ने बस हंसते हुए कहा, हम तियान लैंग राजवंश की महिलाएं बाकी सभी चीजों से ऊपर शक्ति की पूजा करती हैं। आप मजबूत हैं, इसलिए मेरा आपकी ओर आकर्षित होना सामान्य बात है। मेरे अलगाव और पुनर्मिलन के सातवें चरण की ताकत को शक्तिशाली माना जाता है, देवेश उपेक्षापूर्वक हंसा। जीमो का मुस्कुराता हुआ चेहरा हिल गया, लेकिन वह जल्दी ही संभल गई। तुम्हारा दायरा ही सब कुछ नहीं है और तुम अभी भी बहुत छोटी हो। पर्याप्त समय के साथ आप निश्चित रूप से किसी और से अधिक मजबूत होंगे। हाँ हाँ हाँ, आप अच्छी तरह से बोलते हैं।
मुझे यह पसंद है, देवेश ने खड़े खड़े हंसते हुए उसे आदेश दिया, उठो। हाँ, जीमो भी खड़ी हो गई और चुपचाप अपने कपड़े ठीक कर लिए। लेंग शान और जिनहाओ के सामने उसने एक स्वामी की तरह व्यवहार किया, लेकिन देवेश के सामने वह एक आज्ञाकारी नौकर बन गई और ऐसा करने की हिम्मत नहीं कर रही थी। इस तरह की यातना का स्वाद चखने के बाद जीमो ने इसे दोबारा अनुभव न करने का दृढ़ संकल्प किया। जीमो के साथ समाप्त होने पर देवेश ने अपना ध्यान लिंगशान की ओर लगाया और प्रसन्नतापूर्वक मुस्कुराया। लिंगशान की अभिव्यक्ति काफी अप्राकृतिक थी, शर्मिंदगी, क्रोध, अपमान और अनिच्छा का एक अजीब मिश्रण। देवेश के साथ उसकी पिछली शिकायतों का तो जिक्र ही नहीं, अभी अभी उसे धोखा देना उसे मौत की सजा देने के लिए काफी था। जिस व्यक्ति को उसने बेचने की पहल की थी, अब उसके पास यह निर्णय लेने की शक्ति थी कि वह जीवित रहेगी या मर जाएगी। जैसा कि कहा जाता है, नदी तीस साल पूर्व की ओर बहती है, फिर तीस साल पश्चिम की ओर बहती है, लेकिन तीस साल उंगली के एक साधारण झटके से बीत जाएंगे। प्यू प्यू जीवन में हमेशा उतार चढ़ाव आते रहे हैं और यह नश्वरता से भरा था। एलजेडएम, मुझे लगता है कि मैंने कहीं सुना है कि यह भी कहा जा रहा है कि युवा लोगों को मत चुनिए, क्योंकि इससे पहले कि आप यह जानें, उन्हें आपसे फायदा हो सकता है। जीमो ने देवेश की ओर देखा और फिर लिंग शान की ओर देखा, फिर धीरे से फुसफुसाया, क्या आप उसकी जान चाहते हैं? मैं आसानी से उसे मरने दे सकता हूं। जीमो एक चतुर महिला थी, स्वाभाविक रूप से वह देवेश की आंखों में जानलेवा इरादा देख सकती थी। लेंग शान की अभिव्यक्ति तुरंत डूब गई क्योंकि वह जल्दी से कुछ कदम पीछे हट गई, सावधानी से देवेश और जीमो को देख रही थी, उसका चेहरा संकल्प से भरा हुआ था। यदि देवेश वास्तव में उसे मरना चाहता था तो लेंग शान निश्चित रूप से एक हताश जवाबी हमला करेगा। लेकिन कुछ देर की चुप्पी के बाद देवेश ने अपना सिर हिला दिया। लेंग शान राहत की सांस लेने से खुद को नहीं रोक सके और असमंजस में देवेश की ओर देखते हुए पूछा, क्यों? क्यों क्या? देवेश ने अधीरता से कहा। आप मुझे जाने क्यों दे रहे हैं? लिंग शान अपने दिल में संदेह को दबा नहीं सकी। हमारे बुजुर्गों को शिकायतें हैं, हमारे बीच नाराजगी भी है, और मुझे विश्वास नहीं है कि आप इतने अच्छे इंसान हैं कि अब मुझे जाने देंगे क्योंकि मेरी जिंदगी आपकी मुट्ठी में है। दरअसल मैं बहुत दयालु आदमी हूं, क्या यही कारण काफी नहीं है? देवेश खिलखिलाकर हंसा। जीमो लगभग ढह गया, जबकि लेंगशान ने भी तिरस्कारपूर्वक उपहास करते हुए कहा, यदि आप वास्तव में इतने दयालु व्यक्ति हैं तो आपको उसे मेरे अंदर से आत्मा को नियंत्रित करने वाले इंसेक्ट को हटाने का आदेश देना चाहिए। आप कहते हैं कि अब आप मुझे नहीं मारेंगे, लेकिन फिर भी आपके पास मेरे जीवन या मृत्यु का फैसला करने की शक्ति है। क्या एक अच्छा आदमी ऐसा करेगा? तुम्हें मुझसे सवाल करने की क्या योग्यता है? देवेश ने व्यंग्य किया। क्या आप ghost king valley evil sect के शिष्य एक अच्छे इंसान हैं? लेंग शान ने उपहास करते हुए कहा, मैंने कभी नहीं कहा कि मैं ऐसा था। तुम्हारे पास एक तेज हाथीदांत जीभ है। देवेश ने जी मो की ओर देखने से पहले खांसते हुए उसे आदेश दिया, अपना कीड़ा उससे बाहर निकालो ताकि उसे पता चले कि एक वास्तविक अच्छा आदमी कैसा होता है। देवेश को अविश्वास से घूरते देख जी मो के शरीर में सिहरन दौड़ गई। उसने कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि यह बच्चा ऐसा निर्णय लेगा। क्या वह मूर्ख है? आत्मा को नियंत्रित करने वाले कीट के बिना वह इस महिला को नियंत्रित करने की योजना कैसे बनाता है?
यहाँ तक कि लेंग शान भी एक पल के लिए स्तब्ध रह गई जब उसने यह वाक्य सुना, लेकिन तुरंत बाद उसकी आंखों में खुशी की लहर उभर आई। मुझे खुद को दोहराने के लिए मत मजबूर करो, देवेश ने जी मो को ठंडी नजरों से देखा। जब वह लेंगशान की ओर बढ़ी तो वह केवल व्यंग्यात्मक ढंग से मुस्कुरा सकी, उसका दिल हार की भावना से भर गया। उनमें और लेंगशान में एक बड़ा अंतर था। हालांकि लेंगशान और इस युवा में अपनी शिकायतें थीं, अंत में वे दोनों महान हान राजवंश के कृषक थे, इसलिए इन परिस्थितियों में उन्हें वास्तव में एक साथ आना चाहिए। तुम भाग्यशाली हो, जीमो ने उससे फुसफुसाया। उसकी आवाज ईर्ष्या से भरी थी। उसने अपना हाथ बढ़ाया और उसे लिंगशान के पेट पर रख दिया और अपनी युवान क्यूई को धक्का देते हुए अपनी इच्छा शक्ति पर ध्यान केंद्रित किया। एक क्षण के बाद लिंगशान का रंग सफेद हो गया क्योंकि उसने उल्टी की आवाज निकाली और अपने मुंह से एक कीड़ा बाहर निकाला। जीमो ने जल्दी से अपना कीड़ा हटा दिया, जबकि लेंगशान अब और सहन नहीं कर सका। वह एक तरफ भाग गया और बिना रुके उल्टी कर रहा था। अपना मुंह पोंछने के बाद वह धीरे धीरे वापस चली गई। जब उसने देवेश की ओर देखा तो उसका चेहरा एक जटिल भाव से भर गया। अचानक अपनी आजादी पाने के बाद वह आश्चर्यचकित और भ्रमित दोनों थी। क्या तुमने जिन्हाओ को मार डाला? एक पल की चुप्पी के बाद लेंग शान ने पूछा। हाँ, देवेश ने सिर हिलाया। अगर तुम बदला लेना चाहते हो तो मैं तुम्हें एक मौका दे सकता हूँ। मैं उस कमीने के लिए प्रतिशोध नहीं लूंगा, लेंग शान ने धीरे से अपना सिर हिलाया। उसकी आंखों में अचानक एक बुरी चमक चमक उठी और उसने देवेश की ओर एक हथेली मारी और ठंडी मुस्कान के साथ बोली, लेकिन मुझे अभी भी विश्वास नहीं है कि तुम मुझे सच में आजाद करोगे। उसकी हथेली से एक भयावह चीखता हुआ चेहरा प्रकट हुआ जो सीधे देवेश के शरीर में समा गया। यह गोस्ट किंग वैली का परम गुप्त कौशल गोस्ट किंग सील था। जैसे ही जीमो ने लिंग शान की ओर कदम बढ़ाया, उसकी अभिव्यक्ति खराब हो गई, लेकिन देवेश ने उसे रोकने के लिए बस अपना हाथ उठाया। आप। लिंग शान जल्दी से पीछे हट गया और देवेश को सदमे में देखता रहा। जब किसी पर गोस्ट किंग सील का कब्जा हो जाता था तो उनके लिए अपने कार्यों को नियंत्रित करना आमतौर पर असंभव होता था। आत्मा के बचे हुए टुकड़े का आक्रोश पहले किसी व्यक्ति के विवेक को नष्ट कर देगा और फिर उनके शरीर पर कब्जा कर लेगा। लिंग शान ने उसकी स्थिति को स्पष्ट रूप से समझा। खतरों से भरी इस अलग थलग दुनिया के अंदर भले ही उसने अपनी आज़ादी वापस पा ली हो, उसके बचने की ज्यादा उम्मीद नहीं थी, और अगर उसका सामना तियान लैंग राजवंश के अन्य कृषकों से हुआ तो वह निश्चित रूप से या तो मार दी जाएगी या इससे भी बदतर फिर से गुलाम बना ली जाएगी। इस सब पर विचार करने के बाद उसने फैसला किया कि देवेश की चेतना को नष्ट करना और उसके शरीर पर नियंत्रण हासिल करना बेहतर होगा। देवेश को नियंत्रित करना जी मो को नियंत्रित करने के बराबर था, जिससे उसे जीवनयापन के लिए पर्याप्त पूंजी मिल जाएगी। लेकिन अब जब उस पर गोस्ट किंग सील का कोई असर नहीं हुआ तो उसे झटका कैसे नहीं लगता। तुम सचमुच एक अच्छी महिला नहीं हो, देवेश ने धीरे से सिर हिलाया। उसने पहले ही लिंगशान की अनिच्छा और महत्वाकांक्षाओं को समझ लिया था। अब तक की उसकी हरकतें उसे उसकी गोस्ट किंग सील का उपयोग करने के लिए उकसाने की एक चाल थी। तुमने मेरी गोस्ट किंग सील के साथ क्या किया? लेंगशान ने पूछा। आप इसे वापस चाहते हैं?
अच्छा, इसे लें, देवेश ने ठिठुरते हुए कहा। वह भयानक चेहरा अचानक उसके शरीर से निकलकर एक बार फिर लिंगशान में लौट आया। लिंगशान ने अब और रुकने की हिम्मत नहीं की, जल्दी से घूम गया और जंगल में भाग गया। चुपचाप बगल से यह सब होता देख जीमो अंतः पूछने से खुद को नहीं रोक सका, क्या आप सचमुच उसे जाने देंगे? अभी तुम्हें मालूम है उसने तुम्हें मारने की कोशिश की थी। जो लोग मेरे खिलाफ साजिश रचते हैं उन्हें हमेशा कीमत चुकानी पड़ती है। देवेश दुर्भावना से मुस्कुराया और जैसे ही उसकी आवाज धीमी हुई, लिंगशान बुरी तरह चिल्लाते हुए जमीन पर गिर पड़ा। इस परिचित आवाज को सुनकर जीमो कांपने से खुद को नहीं रोक सका। अभी अभी उसने इसी यातना का अनुभव किया था। असहनीय दर्द किसी को भी विरोध करने में पूरी तरह से असहाय होने पर मौत की भीख मांगने के लिए पर्याप्त था, लेकिन इस बार वह सिर्फ दर्शक बनकर रह गई थी। उसने यह कैसे किया? जीमो पूरी तरह से भ्रमित था। लिंग शान को जो यातना सहनी पड़ी वह जीमो द्वारा सहन की गई यातना से कहीं अधिक दयनीय थी। अगरबत्ती की पूरी छड़ी के बाद ही उसने चीखना बंद किया, लेकिन ऐसा केवल इसलिए हुआ क्योंकि लिंगशान पूरी तरह से बेहोश हो गया था। देवेश ने ठंडे स्वर में आदेश दिया, उसे यहां वापस लाओ। हाँ, जीमो तेजी से आगे बढ़ा, बेहोश लिंगशान को उठाया और उसे वापस ले गया। जैसे ही उसने लिंगशान के पसीने से भीगे हुए शरीर को देखा, जीमो सौहार्द की भावना को जन्म देने में मदद नहीं कर सकी। मैं ठीक होने जा रहा हूं, मुझे परेशान मत करो। देवेश किनारे चला गया, पालथी मारकर देखा और ध्यान करने लगा। आधे दिन के बाद लिंगशान धीरे धीरे जाग गई, लेकिन जैसे ही वह उठी उसने फिर से चिल्लाना शुरू कर दिया और कुछ ही देर बाद कोमा में चली गई। यह देखकर जीमो की पीठ में ठंडक दौड़ गई, जिससे वह और भी अधिक सावधानी से देवेश की सेवा करने के लिए प्रेरित हुई। वह अब जानती थी कि यह युवक कितना क्रूर था, एक महिला के प्रति भी। वह और लिंगशान दोनों प्रथम श्रेणी की सुंदरियां थीं, लेकिन जब उन्होंने उसका विरोध किया तो उसने उन्हें अमानवीय यातना देने में जरा भी संकोच नहीं किया। ऐसा व्यक्ति बहुत भयानक था। वह बस एक ठंडे खून वाला राक्षस था। एक दिन बाद लिंगशान फिर से जाग गया, लेकिन इस बार देवेश ने उसे और अधिक पीड़ा नहीं दी। आखिरकार वह अभी भी एक सच्ची तत्व सीमा कृषक थी जिसने अभी तक अपना ज्ञान सागर नहीं खोला था और वह अपनी आत्मा को विकसित करने में असमर्थ थी। यदि वह उस पर वैसे ही अत्याचार करता रहा जैसे उसने किया है तो वह सचमुच विकलांग हो जाएगी। लिंग शान ने दूर बैठे देवेश की ओर देखा, जो अभी भी भय से भरा हुआ था। जीमो द्वारा दिन का अधिकांश समय उसे मनाने में बिताने के बाद ही वह अंतः देवेश के पास गई। उसके होंठ अभी भी कांप रहे थे, उसके चेहरे से अभी भी खून बह रहा था। ऐसा लग रहा था जैसे कोई बहुत जोर से सांस लेने से भी डर रहा हो। हालांकि पहले वह जीमो के नियंत्रण में थी, अंतः उसके शरीर के अंदर एक कीट ही था जो उसे खतरा पहुंचा सकता था। पर अब उसकी आत्मा को नियंत्रित किया जा रहा था। इस उच्च स्वर्ग मंडप की शिष्या को केवल एक ही विचार की आवश्यकता थी कि उसे अंतिम पीड़ा सहने दें या यहां तक कि उसे मृत कर दें।
वह अभी अभी भेड़िए की मांद से भागी थी, लेकिन बाघ की मांद में गिर गई। लेंग शान निराशा की भावना महसूस करने से खुद को नहीं रोक सका। उफ, देवेश ने सांस छोड़ी, अपने सामने दो महिलाओं के बारे में पूरी तरह से जागरूक था, लेकिन ध्यान बनाए रखने का विकल्प चुन रहा था, उन पर ध्यान न देने का नाटक कर रहा था, यह देखने के लिए उत्सुक था कि वे क्या कार्रवाई करेंगे जबकि उसकी सुरक्षा पूरी तरह से शांत थी। थोड़ी देर के बाद वह परीक्षण के परिणामों से काफी संतुष्ट था, चाहे वह जी मो हो या लेंगशान, वे दोनों अब बहुत अच्छे व्यवहार वाले थे, थोड़ी सी भी आक्रामक कार्रवाई करने की हिम्मत नहीं कर रहे थे। अंत में अपनी आंखें खोलते हुए उसने सबसे पहले लिंगशान की ओर देखा, जिससे वह पीछे की ओर पीछे हट गई जब तक कि जीमो ने उसे पकड़ नहीं लिया। जल्दी माफी मांगो, जीमो ने धीरे से लिंगशान को आगे बढ़ाया, धीरे से उसे प्रोत्साहित किया। इस समय उसका अपना मूड कुछ जटिल था। लिंगशान के चेहरे पर अपमान की झलक दिखी और उसने धीरे से अपने होंठ काटे, डरते डरते देवेश की ओर देखने लगी और फिर जल्दी से उसकी नजरों से बच गई। अगर तुम फिर झिझकोगे तो मैं तुम्हारी कोई मदद नहीं करूंगा, जीमो उससे कुछ नाराज थी, लेकिन एक साथी महिला के रूप में वह कैसे खड़ी रह सकती थी और कुछ नहीं कर सकती थी। भले ही वे महिलाएं हों, उन्हें एक पुरुष की तरह व्यवहार करने और स्थिति के प्रति लचीला और अनुकूल होने की आवश्यकता थी। लेंग शान वास्तव में अनिच्छुक था, चुपचाप वहां खड़ा था। देवेश ने उसे घूरते हुए बस अपने चेहरे पर हल्की सी मुस्कान रखी। मैं गलत था। लंबे समय के बाद लेंग शान आखिरकार बोलने में कामयाब रही। उसके शब्द लगभग अश्रव्य थे, जबकि उसके दोनों हाथों ने उसकी पोशाक को पकड़ लिया था। वह पूरी तरह से शर्मिंदा थी। देवेश बस उसे देखता रहा, कुछ नहीं बोला। लेंग शान ने अपने दांत पीस लिए, जाहिर तौर पर बहुत पीड़ा सह रही थी। अंत में जीमो ने हल्के से आह भरी, वह अपनी गलती समझती है, अब से वह आपके खिलाफ कार्रवाई करने की हिम्मत नहीं करेगी। चलो अब रो मत। लेंग शान के लिए बोलते हुए जीमो आगे बढ़ी और धीरे से अपनी आंखें पोंछीं। छूना नहीं मुझे, लेंग शान ने घृणा से जीमो का हाथ छीन लिया। मैं इसे केवल एक बार ही पारित होने दूंगा, देवेश ने उदासीनता से कहा। यह सुनने के बाद लिंग शान मदद नहीं कर सकी, लेकिन राहत की सांस ली क्योंकि जब तक वह लाइन में रहेगी उसे दोबारा उस अमानवीय यातना का अनुभव नहीं करना पड़ेगा। आपने वह कैसे किया? पूछने का साहस जुटाने से पहले लिंग शान काफी देर तक झिझकते रहे। अब से ठीक पहले उसने देवेश पर अपनी गोस्ट किंग सील से हमला किया था, लेकिन कुछ ही देर बाद वह उसके पास वापस आ गई और साथ ही कुछ और भी जो उसकी अंतरात्मा में जड़ जमा चुका था। हालांकि क्योंकि उसने अभी तक अपनी दिव्य भावना विकसित नहीं की थी, लिंगशान को पता नहीं था कि यह क्या है, फिर भी वह जानती थी कि यह वह चीज थी जिस पर वह उसे नियंत्रित करने के लिए भरोसा कर रहा था। मैं भी इस बारे में बहुत उत्सुक हूँ, कृपया क्या तुम मुझे बता सकते हो? जीमो मनमोहक ढंग से मुस्कुराई, देवेश की ओर अपनी आंखें झपकाईं और एक वास्तव में आकर्षक तस्वीर बनाने के लिए थोड़ा सा मुंह बनाते हुए अपने होठों को सिकोड़ लिया। देवेश ने बेबाकी से जवाब दिया, यह आसान था, मैंने बस आपकी आत्मा पर एक ब्रांड लगा दिया। प्यूपिलेजरगन, यदि आप इस बारे में भ्रमित हैं तो हम इसे अभी सुलझा लेंगे। हर किसी के पास एक आत्मा है।
हर किसी के पास एक दिव्य इंद्रिय है, हर कोई, यह आपकी छठी इंद्रिय और आपकी आत्मा का विस्तार है। अधिकांश नियमित लोग ये दुर्गम और अलौकिक हैं, केवल वे साधक जो अमर स्वर्गारोहण सीमा तक पहुँच चुके हैं, वे अपना ज्ञान सागर खोल सकते हैं और अपनी आत्मा और दिव्य भावना को विकसित करना शुरू कर सकते हैं, उन्हें मज़बूत कर सकते हैं ताकि वे आत्मा से संबंधित मार्शल कौशल और तकनीकों का उपयोग कर सकें। यह सुनकर दोनों महिलाएँ हैरान रह गईं। यह कितना आसान था। हालाँकि उन्होंने अभी तक अपनी दिव्य इंद्रियाँ विकसित नहीं की थीं, फिर भी वे अच्छी तरह से जानते थे कि दूसरे की आत्मा पर मुहर लगाना कितना कठिन है। मान लीजिए कि उन्होंने इस तथ्य को पूरी तरह से नजरअंदाज कर दिया कि देवेश केवल पृथक्करण और पुनर्मिलन कृषक था, तो भले ही वह एक अमर असेंशन सीमा मास्टर था, फिर भी इसे पूरा करने के लिए भारी मात्रा में प्रयास करना होगा। इस बात का उल्लेख करने की आवश्यकता नहीं है कि यदि उसने थोड़ा सा भी गड़बड़ किया होता तो वह उनकी आत्माओं को बुरी तरह घायल कर सकता था, जिससे वे अनिवार्य रूप से मस्तिष्क मृत हो जाते। यह कहना निश्चित रूप से आसान था, लेकिन उसका लापरवाही से दिया गया उत्तर किस दुनिया में सरल था। दुर्भाग्य से जब उन्होंने उन दोनों के साथ जो कुछ हुआ था उस पर दोबारा सोचा, तो घटनाओं की पूरी श्रृंखला को वास्तव में सरल के रूप में वर्णित किया जा सकता है। लेंग शान के मामले में उसने अपनी गोस्ट किंग सील भेजी थी और फिर उसे वापस प्राप्त कर लिया। पूरे आदान प्रदान में केवल कुछ समय का समय लगा, लेकिन उस संक्षिप्त आदान प्रदान में यह तय करने का अधिकार कि वह जीवित थी या मर गई, तुरंत हाथ से बदल गया था। इसी तरह जीमो ने बस अपनी दिव्य भावना का एक धागा पुनः प्राप्त कर लिया था, जो उसकी आत्मा को नियंत्रित करने वाले कीट से जुड़ा हुआ था, और उसके बाद उसी भाग्य का सामना करना पड़ा। उस बिंदु पर उनके सामने इस लड़के ने जिन हाओ को मार डाला था, लेकिन उसने नहीं छोड़ने का फैसला किया था, इसलिए वह स्पष्ट रूप से शुरू से ही यह सब साजिश रच रहा था, बस जीमो द्वारा उसके द्वारा बताई गई स्क्रिप्ट का पालन करने का इंतजार कर रहा था। हास्यास्पद रूप से जीमो वास्तव में भाग गया था, पूरी तरह से उसके कृत्य के लिए गिर गया और बिल्कुल वैसा ही व्यवहार किया जैसा वह चाहता था, जिसने उसे उसका गुलाम बना दिया। यह याद करके कि यह सब कैसे हुआ, जीमो को लगा कि उसका दिल बैठ गया है और वह अंतहीन अफसोस से भर गया है। यहाँ तक कि उसकी आत्मा को नियंत्रित करने वाले कीड़ों को जलाने की उसकी धमकी भी निश्चित रूप से उसे दिव्य भावना के उस धागे को पुनः प्राप्त करने के लिए मजबूर करने की एक चाल थी। जाहिर है, उन्होंने पहले से ही ईश्वरीय संवेदना के उस धागे की ब्रांडिंग कर ली थी। देवेश को घूरते हुए जीमो ने एक गहरी आह भरी, क्या आप वास्तव में केवल अलगाव और पुनर्मिलन सीमा के सातवें चरण में हैं? उसके सवाल पर देवेश ने धीरे से सिर हिलाया। सिल्वन बकवास ट्रोल। जीमो ने उसका जवाब सुनने के बाद अपनी गौरवान्वित छाती थपथपाई और एक चुलबुली हँसी निकाली। अच्छा, एकमात्र पृथक्करण और पुनर्मिलन सातवें चरण का साधक यह सब कैसे पूरा कर सकता है? आप वास्तव में किस दायरे में पहुँच गए हैं? देवेश हंसा, उसकी आभा कांप उठी और एक अदृश्य दबाव उस पर फैलने लगा। उसके शरीर का युवान क्यूई बहुत सूज गया था, लेकिन जल्द ही वह शांत हो गया।
ब्रेक थ्रू जीमो और लिंगशान दोनों ने आश्चर्यचकित भाव से देवेश को देखा। अभी का दृश्य स्पष्ट रूप से एक छोटे दायरे की सफलता था। हालाँकि उसके द्वारा उत्सर्जित आभा का उतार चढ़ाव बहुत मज़बूत नहीं था। वे ट्रू एलिमेंट बाउंड्री कल्टीवेटर की सीमा तक भी नहीं पहुँच पाए। अब मैं पृथक्करण और पुनर्मिलन सीमा आठवें चरण में हूँ, देवेश दोनों महिलाओं को देखकर मूर्खतापूर्ण ढंग से मुस्कुराया। यह देखकर जीमो और लिंगशान दोनों की अभिव्यक्ति कठोर हो गई और उन्होंने अंदर ही अंदर शाप दिया तो वह वास्तव में सिर्फ़ एक पृथक्करण और पुनर्मिलन कृषक है। उसने पहले जो कहा वह वास्तव में सच था। इस कठोर वास्तविकता का सामना करते हुए जीमो और लिंग शान शर्मिंदगी से लाल हो गए। उन दोनों के बीच एक सच्चा तत्व चौथा चरण था जबकि दूसरा सच्चा तत्व छठा चरण तक पहुँच गया था और वे दोनों अपने संबंधित संप्रदायों में स्वर्ग की पसंदीदा बेटियाँ थीं। हालाँकि देवेश का सामना करते समय वे दोनों तुरंत हार गए थे और केवल नौकर बनकर रह गए थे, एक तथ्य जिसके बारे में उन्हें शर्म महसूस हुई। उन दोनों के चेहरों पर एक कुटिल मुस्कान उभर आई, लेकिन दोनों महिलाओं को कहने के लिए कोई शब्द नहीं मिल सके। आप दोनों स्वतंत्र रूप से कार्य कर सकते हैं, हालाँकि मैं नियंत्रित करता हूँ कि आप जीवित रहें या मर जाएँ, जब तक आप आज्ञाकारी रूप से मेरे आदेशों का पालन करते हैं और मेरे खिलाफ योजना बनाने की कोशिश नहीं करते हैं, मैं आपको बहुत अधिक शर्मिंदा नहीं करूँगा। तो अब से यदि आप किसी को या किसी राक्षसी जानवर को मारना चाहते हैं तो बेझिझक मारें। अगर मुझे तुम्हारी ज़रूरत होगी तो मैं तुम्हें बुला लूँगा। देवेश ने बोलना खत्म कर फिर से अपनी आँखें बंद कर लीं। लिंग शान और जीमो धीरे धीरे वापस चले और अंततः कुछ दर्जन मीटर दूर जाकर रुक गए। उनमें से कोई भी देवेश के बहुत करीब नहीं रहना चाहता था, कहीं ऐसा न हो कि वह उनके इरादों को गलत समझ ले। यह लड़का सचमुच असामान्य है, जीमो ने दूर स्थित देवेश को देखकर बुदबुदाया। हम लिंग शान ने मुँह बनाया और याद किया कि कैसे उसने खुद को उसके सामने विनम्र कर दिया था। वह अपमानित महसूस करने से खुद को नहीं रोक सकी और उसकी सुलगती नफरत फिर से भड़क उठी, देरसबेर, मैं उसे इसके लिए भुगतान कर दूँगी। जीमो ने उसकी ओर देखा और हंसते हुए कहा, केवल तभी जब तुमने पहले उसके नियंत्रण से भागने की क्षमता हो। आपको भी लेंग शान की खूबसूरत आँखों में जानलेवा इरादे भरे हुए थे और उसने जीमो की ओर घूर कर देखा, ऐसा मत सोचो कि मैं तुम्हारे द्वारा किए गए अपमान के बारे में भूल गई हूँ। जीमो ने चंचलता से मुस्कुराते हुए कहा, तुम इतने परेशान क्यों हो? ऐसा नहीं है कि मैंने आपको किसी भी तरह से ठेस पहुंचाई है, और इसके अलावा क्या आपको इसका आनंद भी नहीं आया? मुझे पता है कि जिस तरह से आपने मुझे जवाब दिया वह निश्चित रूप से वास्तविक था। तुम कुतिया। लेंग शान गुस्से में चिल्लाई और उसका चेहरा चमकीला लाल हो गया। अगर तुमने दोबारा इसका ज़िक्र करने की हिम्मत की तो मैं तुम्हें मार डालूँगा। जीमो ने उस पर तिरस्कारपूर्वक व्यंग्य किया, हम जिए या मरें यह अब हम पर निर्भर नहीं है, इसलिए बेहतर होगा कि आप मेरे प्रति अपनी नफरत को एक तरफ़ रख दें। सबसे महत्वपूर्ण बात जिसकी हमें चिंता करनी चाहिए वह यह है कि जीवित कैसे रहें। आपने हमारे प्रति उनका रवैया देखा है। वह जरा भी दया नहीं दिखाता है, इसलिए यदि हम वास्तव में उसे दुखी करेंगे तो वह निश्चित रूप से हमें मार डालेगा। हाँ, लेंग शान ने जी मो को ताना मारते हुए बुरी तरह मुस्कुराया, अब आप जानते हैं कि यह कैसा लगता है। तुम्हें एक और गुलाम बनने का स्वाद कैसा लगा? हाँ।
हम दोनों महिलाएं इस स्थिति में फंसी हुई हैं, आप इतनी कड़वी होने पर क्यों जोर दे रही हैं? हमें अब से एक दूसरे की मदद करनी चाहिए। जीमो ने भौहें चढ़ा दी। लिंग शान रुके और गहरी सांस ली। हालांकि उसे अभी भी बहुत नाराजगी थी, फिर भी उसे स्वीकार करना पड़ा कि जीमो ने जो कहा था वह सच था, इसलिए कुछ देर तक झिझकते हुए उसने आखिरकार पूछा, आप क्या करना चाहते हैं? उसे बहकाओ। जीमो का चेहरा उत्साह से चमक उठा। वह सोलह या सत्रह साल का लगता है, हमसे कुछ ही साल छोटा। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि वह कितना क्रूर व्यवहार करता है, अंततः वह अभी भी सिर्फ एक युवा व्यक्ति है जो अपने दिमाग से सोचता है, है ना? आप और मैं दोनों विश्व स्तरीय सुंदरियां हैं, तो हमारे लिए इस छोटी बच्ची को अपनी उंगलियों पर लपेटना कितना कठिन हो सकता है। मुझे लगता है कि आप बस उसके साथ बिस्तर पर जाना चाहते हैं। लिंग शान ने बेरहमी से चुटकी ली। तुम किस बारे में बात कर रहे हो? जीमो अपनी आंखें घुमाने से खुद को नहीं रोक सकी और अचानक चुलबुली हंसी हंसने लगी। मैंने उससे पहले जो कहा वह सच था। हालांकि हम तियान लैंग राजवंश की सभी महिलाएं शक्ति की पूजा करती हैं। हालांकि उसकी वर्तमान ताकत अधिक नहीं है, लेकिन फिर भी वह मुझ पर पूरी तरह से हावी होने में कामयाब रहा। यह कुछ ऐसा है जिसे मेरा वरिष्ठ भाई भी पूरा नहीं कर सका। यह आप ही करो, मैं अब खुद को अपमानित नहीं करूंगा। दूर जाने और ध्यान करने के लिए बैठने से पहले लिंगशान ने उसका उपहास किया। देवेश द्वारा प्रताड़ित किए जाने के दौरान दो बार कोमा में जाने के बाद उसे खुद को बहाल करने की सख्त जरूरत थी। जीमो ने बस उस पर व्यंग्य किया और मन ही मन सोचा, बस तब तक प्रतीक्षा करें जब तक मैं उस पर विजय प्राप्त न कर लूं, तब तुम्हें पता चल जाएगा कि कौन सही था। यह दुनिया हमेशा से ऐसी ही रही है। पुरुष दुनिया को जीतते हैं और महिलाएं पुरुषों को जीतती हैं। यह समय की शुरुआत से चला आ रहा एक सत्य था। देवेश पालथी मारकर बैठा था और उसने अपना ध्यान अपनी फसल और अनुभवों से निपटने पर केंद्रित किया, लेकिन उसने अभी भी चुपचाप जीमो और लेंग शान के कार्यों पर उस ब्रांड के माध्यम से कुछ निगरानी बनाए रखी जो उसने उनकी आत्माओं पर छोड़ा था। हालांकि वह सुन नहीं सका कि वे क्या चल रहे थे, फिर भी इस अजीब प्रतिक्रिया के माध्यम से वह स्पष्ट रूप से बता सकता था कि उनके इरादे क्या थे। फिलहाल उन दोनों का व्यवहार अच्छा था, या कम से कम उनमें से किसी के मन में अभी उसे मारने का कोई विचार नहीं था। उन पर नियंत्रण पाने में सक्षम होना देवेश के लिए भी काफी आश्चर्य की बात थी, मुख्यतः क्योंकि सारा श्रेय वास्तव में ओल्ड डेमन का था। देवेश की मूल योजना केवल जी मो को गंभीर रूप से घायल करने के लिए दो आत्मा को नियंत्रित करने वाले कीड़ों को जलाने की थी और फिर एक घातक झटका देने के अवसर की प्रतीक्षा करना था। लेकिन ओल्ड डेमन ने एक बेहतर विकल्प पेश किया। उन्होंने देवेश को जीमो के दिव्य ज्ञान के धागे को ब्रांड करने का एक विशेष तरीका दिखाया, ताकि एक बार जब वह इसे पुनः प्राप्त कर ले तो यह उसकी आत्मा पर एक निशान लगाने के बराबर होगा और उसे उसे गुलाम बनाने की अनुमति देगा। जब उन्होंने इस योजना को क्रियान्वित किया तो यह उनकी आशा से भी बेहतर काम कर रही थी। एक बार पहले ही सफल होने के बाद देवेश को तुरंत लिंग शान को भी इसमें शामिल करने का विचार आया। आखिरकार गोस्ट किंग सील एक गोस्ट किंग वैली शिष्य का सहजीवी मार्शल कौशल था, इसलिए इसका निश्चित रूप से इसके मालिकों की आत्मा से संबंध होगा। इस संबंध में ओल्ड डेमन निश्चित रूप से उनकी उम्मीदों पर खरा उतरा और तुरंत अपने गोस्ट किंग सील से जुड़े दिव्य संवेदना धागे में हेरफेर करने में सफल रहा।
इसके अलावा, यह सब पूरा करने के लिए ओल्ड डेमन द्वारा इस्तेमाल की जाने वाली विधियाँ बहुत उच्च स्तरीय थीं, इसलिए उसके नियंत्रण हटाए जाने का कोई डर नहीं था। आत्मा एक बहुत ही नाजुक चीज़ थी, और अब जब जीमो और लिंग शान की आत्माओं पर देवेश का निशान लगा दिया गया था, भले ही उनके संप्रदाय के विशेषज्ञों में से कोई उन्हें इसे हटाने में मदद करना चाहता हो, फिर भी उन्हें इस बात की चिंता होगी कि क्या ऐसा करने से नुकसान होगा उनकी चेतना। यह दुर्भाग्यपूर्ण है, वह आत्मा का अवशेष मेरी चोटों को ठीक करने में मदद कर सकता था, बूढ़े दानव ने अचानक शिकायत की। यह मेरे लिए और भी बुरा है, देवेश ने और भी उदास होकर कहा, अगर मुझे पता होता कि मैं इस तरह से काम कर सकता हूँ तो मैंने जिनहाओ को क्यों मारा होता, इसके बजाय मैं एक और गोस्ट किंग वैली शिष्य को गुलाम बना लेता, देवेश ने कटुतापूर्वक शिकायत की। बूढ़ा दानव बस मुस्कुराया। तुम्हें पहले से पता था, लेकिन कुछ बताया नहीं ना, देवेश ने गुस्से में सवाल किया। ओल्ड डेमन ने उपेक्षापूर्वक उत्तर दिया, इतना कमज़ोर दुश्मन और भी अधिक बेकार गुलाम बना सकता था। यदि यंग मास्टर ने यह नहीं पूछा होता कि क्या गोस्ट किंग सील में हेरफेर करना संभव है तो ओल्ड सर्वेंट ने वास्तव में इसके बारे में नहीं सोचा होता। भूल जाओ, किसी आदमी को गुलाम के रूप में स्वीकार करना वैसे भी थोड़ा कठिन है, देवेश ने नाराज़गी से कहा। एक पल के लिए जीमो और लेंग शान को गुप्त रूप से देखने के बाद देवेश जल्दी से अपने मामलों में डूब गया। एक गहरी सांस लेते हुए देवेश ने अपने विचारों पर ध्यान केंद्रित किया और उस द्वेषपूर्ण गोल्डन शैडो तेंदुए को बुलाया, जिसे उसने पहले अपने वश में कर लिया था। उसके माथे पर अपना हाथ रखते हुए देवेश को उस बीस्ट स्लेव सील की याद आई जो उसने उसकी आत्मा में लगाई थी। जब पाँचवें क्रम के इस राक्षस जानवर को अपनी आज़ादी मिल गई तो वह तुरंत जंगल में भाग गया। देवेश ने इसे मारने या इसका पीछा करने के बारे में भी नहीं सोचा। इसके बजाय उसने जी मो को आदेश दिया कि वह अपने राक्षस जानवरों को इस पर कब्जा करने के लिए बुलाए और फिर उसके अंदर अपनी आत्मा को नियंत्रित करने वाले कीट को फिर से लगाए। अपना आदेश जारी करने के बाद देवेश ने अब उसकी ओर कोई ध्यान नहीं दिया। उसने अपने बाएँ हाथ में व्हाइट टाइगर सील और अपने दाहिने हाथ में दिव्य बैल सील को बुलाया और उन्हें आगे बढ़ाने से पहले अपनी हथेलियों को एक साथ लाया। स्वर्ग को हिला देने वाले सफ़ेद बाघ और पृथ्वी को विभाजित करने वाले दिव्य बैल के प्रकट होते ही एक क्रूर जानवर की दहाड़ सुनाई दी। इस शोर से आकर्षित होकर जीमो और लिंग शान तुरंत यह देखने के लिए मुड़े कि क्या हुआ था और फिर अनजाने में उनके जबड़े झुक गए जब उन्होंने दो सजीव जानवर प्रेत देखे। उनमें से किसी ने भी इतना गहन युद्ध कौशल कभी नहीं देखा था। यह वास्तव में अपनी खुद की युवान क्यूई ले सकता है और दो रक्त लाल ईथर राक्षसी जानवरों का निर्माण कर सकता है। हालाँकि इन जानवरों द्वारा दिए गए युवान क्यूई के उतार चढ़ाव अविश्वसनीय रूप से समृद्ध और शुद्ध थे। उसने यह कैसे किया? क्या वह केवल पृथक्करण और पुनर्मिलन सीमा पर नहीं था? जब वे मंत्रमुग्ध आँखों से इस दृश्य को देख रहे थे, देवेश ने केवल एक आह भरी, फिर उसने हाथ बढ़ाया और अपनी उंगलियाँ चटकाईं, जिससे दोनों जानवर प्रेत तुरंत दूर हो गए। कई बार इसका उपयोग करने के बाद देवेश को इस बीस्ट सोल स्किल की एक कमजोरी का पता चला। वह यह थी कि चाहे वह कितनी भी कोशिश कर ले, वह एक समय में केवल एक व्हाइट टाइगर फैंटम और एक डिवाइन ऑक्स फैंटम को बुला सकता था। The beast soul skill दोनों बीस्ट फैंटम को बुलाता है, दिव्य बैल और सफ़ेद बाघ।
भले ही देवेश इन दोनों को एक साथ मिला दे, लेकिन वह एक और जानवर का प्रेत तैयार नहीं कर सका। यह केवल तभी था जब उसने बीस्ट स्लेव सील को कुचल दिया था कि वह जोड़ी को फिर से बुलाने में सक्षम होगा। यह उस चीज से संबंधित हो सकता है जो दोनों शक्तिशाली राक्षसी जानवरों ने उसके शरीर के अंदर छोड़ दी थी। यदि वह बीस्ट स्लेव सील की उपयोगिता को बढ़ाना चाहता है तो उसे अपने भीतर की दो पशु आत्माओं को पूरी तरह से वश में करना होगा। और इसलिए देवेश ने लगातार व्हाइट टाइगर सील और डिवाइन ऑक्स सील को सक्रिय किया, फिर उन्हें एक साथ मिला दिया, क्योंकि उन्होंने इस कौशल के छिपे रहस्यों का सावधानीपूर्वक पता लगाया।